नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel A to Z study में। और आज की इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा class 6 math की बुक Ganita Prakash का chapter number 2 lines and Angles. तो चलिए दोस्तों, समय बर्बाद नहीं करते हैं, सीधे हम लोग इस चैप्टर को पढ़ना शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर कर दो और नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो ताकि आपको भविष्य में भी ऐसे कमाल के वीडियोस मिलते रहें। पॉइंट, तो इसमें सबसे पहले हम लोग पॉइंट यानी कि बिंदु के बारे में सीखेंगे। तो भाई पॉइंट क्या होता है? पॉइंट हमारा बहुत ही आसान है, पॉइंट कुछ नहीं होता है। मान लो ये मेरा पेपर है, इस पे मैंने क्या करा, ऐसे एक डॉट बना दिया, तो ये क्या हो गया, ये मेरा पॉइंट हो गया, ठीक है ना। तो ये क्या है, ये मेरा पॉइंट यानी कि बिंदु हो गया, ठीक। अच्छा, पॉइंट के लिए आपको दो तीन चीज़ें ध्यान में रखनी है, जैसे कि पॉइंट की कोई भी लंबाई नहीं होती, इसकी कोई भी चौड़ाई नहीं होती, इसकी कोई भी गहराई नहीं होती। मतलब यह है कि पॉइंट मेरा सिर्फ एक बिंदु होता है, इसके कोई भी मेजरमेंट यानी इसके कोई भी माप आप नहीं होते हैं, ठीक है ना। सीधा सा कॉन्सेप्ट है, सीधा सा है, समझ में आ गया। चलो अब आते हैं हम लोग लाइन सेगमेंट पे। लेकिन लाइन सेगमेंट से पहले चलो लाइन सीख लेते हैं, क्योंकि लाइन अगर आपने सीख लिया ना तो लाइन सेगमेंट सीखना ज़्यादा आसान होता है। तो पहले सीख लेते हैं लाइन। तो लाइन का भाई मतलब क्या होता है हिंदी में, रेखा। रेखा यानी कि कोई भी मैंने इसकी लाइन ड्रॉ कर दी, ठीक है, ये क्या हो गई, ये मेरी लाइन हो गई। अच्छा, लाइन के लिए भी दो तीन पॉइंट आपको ध्यान देने हैं। पहली चीज़ तो ये कि भाई लाइन जो है इसको हम लोग जितना चाहें उतना बढ़ा सकते हैं, ठीक है ना, इसको हम जितना चाहें उतना बढ़ा सकते हैं। और लाइन को बढ़ाने का जो तरीका होता है वो ऐसे होता है कि आप जितना इसको इधर से बढ़ाओगे उतनी ही इधर से भी बढ़ेगी। मतलब जो लाइन है वो मेरी ऐसे करके इस तरीके से बड़ी होती जाती है, ऐसे दोनों तरफ से बड़ी होती जाती है, ठीक है ना। जो लाइन है अगर मैं इसको बढ़ाता हूँ तो ये दोनों तरफ से यानी कि इधर से भी बड़ी होगी और इधर से भी साथ में बड़ी होगी, जितना इधर बढ़ेगी उतना इधर भी बढ़ेगी, ठीक है। ये लाइन के बढ़ने का तरीका होता है, ठीक। तो ये क्या हो गई, ये मेरी लाइन हो गई। अच्छा, और लाइन को डिनोट करने के लिए अक्सर हम लोग ऐसे लेटर्स यानी कि एम एल इनका यूज़ करते हैं, ठीक। ये तो हो गई मेरी लाइन। अच्छा, क्या होगा अगर मैंने यही जो लाइन खींची है इस पे मैं क्या कर दूं, एक टुकड़ा निकाल दूं। टुकड़ा यानी कि मान लो भाई एक पॉइंट इधर लगा दो, एक पॉइंट इधर लगा दो। अब ये बताओ क्या ये बीच में टुकड़ा हो गया कि नहीं हो गया? क्या ये बीच में टुकड़ा इतना निकला है कि नहीं निकला है? निकला है ना। तो ये क्या हो गया, ये हो गया लाइन सेगमेंट, ठीक है। तो लाइन सेगमेंट क्या होता है, लाइन सेगमेंट और कुछ नहीं होता है, लाइन का ही हिस्सा होता है। क्या होता है, लाइन का ही हिस्सा होता है। लाइन सेगमेंट को आप एक दूसरे तरीके से भी सीख सकते हो। कैसे, जैसे कि भाई मान लो ये मेरा पेपर है और इस पेपर पे मैंने क्या कर दिया, इस पेपर पे मैंने ऐसे ये दो डॉट कर दिए ड्रॉ, ठीक है। अब जो सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है जो कि इन दोनों डॉटेड को कवर करेगी, ये क्या कहलाएगी, ये कहलाएगी लाइन सेगमेंट, ठीक। मतलब लाइन सेगमेंट को आप ऐसे भी समझ सकते हो कि लाइन सेगमेंट क्या होती है, किसी पेपर पे मेरे दो डॉट्स लगे हुए हैं, ठीक, और उन डॉट्स को मैंने किसी एक लाइन से क्या कर दिया, आपस में कनेक्ट कर दिया, तो वो बन जाएगा लाइन सेगमेंट। कोई पेपर है उस पर दो डॉट हैं, उनको मैंने लाइन से कवर कर दिया तो वो क्या हो गए, वो हो गए लाइन सेगमेंट, ठीक है। अच्छा, एक पॉइंट छोटा सा मैं भूल गया था, अभी बता देता हूँ कि किन्हीं भी दो डॉट से सिर्फ और सिर्फ एक ही लाइन निकल सकती है, जबकि अगर मैं पॉइंट की बात करता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे अगर यहाँ पे ऐसे पॉइंट लगा देता हूँ तो इस पॉइंट से पता है बहुत सारी लाइनें निकल सकती हैं। ऐसे निकाल लो, ऐसे निकाल लो, ऐसे निकाल लो, ऐसे निकाल लो, ऐसे ऐसे, मतलब जितनी चाहे ना उतनी। तो यहाँ से इन्फिनिट नंबर ऑफ यानी कि बहुत सारी अनंत नंबर ऑफ लाइंस निकल सकती हैं। ये एक पॉइंट ध्यान देना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है कि मेरा जो पॉइंट यानी कि जो मेरा डॉट होता है उससे हम जितनी चाहे उतनी लाइनें निकाल सकते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर मैं दो डॉट्स लगाता हूं और मैं पूछता हूं कि इन दोनों डॉट्स से जुड़ते हुए कौन सी लाइन जाएगी, तो आंसर आएगा सिर्फ और सिर्फ एक, ठीक, क्योंकि सिर्फ एक ही लाइन है जो कि दोनों डॉट्स को टच करते हुए सेम टाइम पे जा सकती है, ठीक। बाकी अगर आप मान लो ऐसे बना देते तो ये तो किसी में नहीं टच कर रही है, मान लो ऐसे बना देते तो ये एक में टच कर रही है, है कि नहीं। तो ये एक छोटा सा बिंदु ध्यान रखना। चलो अब हम लोग आते हैं रे के ऊपर। तो रे को समझने का सबसे अच्छा एग्जाम्पल होता है मेरा ये टॉर्च वाला, ठीक है। तो रे क्या होती है, देखो टॉर्च जलाते हो, है कि नहीं, तो लाइट जो है वो कैसे टॉर्च से स्टार्ट होती है और एक डायरेक्शन में जाती कि नहीं जाती है। तो मेरा रे क्या होता है, रे भी मेरा ऐसे ही होता है। रे क्या होता है, रे भी मेरा ऐसे ही होता है। रे मेरा एक पॉइंट से स्टार्ट होता है, ठीक, और किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जाता है। मान लो इस डायरेक्शन में जा रहा है, इसको हम लोग कहते हैं रे, ठीक है। रे का क्या होता है, इनिशियल यानी कि एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है, और उसी इनिशियल यानी कि स्टार्टिंग पॉइंट से किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मेरा जो ये रे है वो बढ़ता है, ठीक। मतलब जो रे है इसके बढ़ने की क्या होती है, एक डायरेक्शन होती है। लाइन में हमने क्या देखा कि भाई लाइन को आप बढ़ाते हो तो लाइन मेरा कैसे बढ़ता है, लाइन मेरा इधर इधर दोनों तरफ बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। लेकिन अगर आप रे को बढ़ाते हो तो ले में, रे मेरा कैसे बढ़ता है, सिर्फ एक ही डायरेक्शन में बढ़ता है। मतलब ये बढ़ेगा जरूर, लेकिन किधर, एक ही डायरेक्शन में बढ़ेगा और ऐसे ही बढ़ेगा। यहाँ पे तो ये यहीं पे रुका रहेगा, लेकिन जिस भी तरफ बढ़ा रहे हो उस तरफ बढ़ता रहेगा। तो ये मेरा क्या होता है, ये होता है मेरा रे, ठीक। तो रे क्या होता है भाई, रे कुछ नहीं होता है, इसका एक स्टार्टिंग यानी कि इसका एक इनिशियल पॉइंट होता है जहां से ये जो रे है ये किसी भी डायरेक्शन में आपका बढ़ जाता है, ठीक। तो ये हो गया रे। चलो अब हम लोग आ गए हैं फिगर इट आउट पे, यानी कि अब तक हम लोगों ने जितना जो सीखा है उसके अब हम लोग क्वेश्चंस पढ़ने वाले हैं।
तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? पहला क्वेश्चन कह रहा है Rihan marked a point on a piece of a paper. Rihan ने एक कागज के टुकड़े पर एक पॉइंट लगाया। How many lines can he draw that passes through the point? उस पॉइंट से वो कितनी लाइंस को ड्रॉ कर सकता है। तो भाई अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि अगर आप किसी एक पेपर पर ऐसा एक डॉट यानी कि पॉइंट ड्रॉ कर देते हो तो आप इस सिंगल पॉइंट से जितनी चाहे उतनी लाइंस निकाल सकते हो, यानी कि इनफाइनाइट नंबर ऑफ लाइंस यहाँ से आप निकाल सकते हो। तो इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आएगा इनफाइनाइट। ऐसे निशान बना दो या फिर इनफाइनाइट की स्पेलिंग भी लिख सकते हो, आपकी इच्छा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्या है? Sheetal marked two points on a piece of a paper. How many different lines can she draw that passes through both of the point? बहुत आसान है। क्या कह रहा है ये क्वेश्चन? कह रहा है कि भाई शीतल ने क्या करा, शीतल ने एक कागज के टुकड़े पर दो पॉइंट बनाए। अब आपको बताना है कि वो इन दोनों पॉइंट से पास होती कितनी लाइनें बना सकती है। तो जवाब होगा सिर्फ और सिर्फ एक, क्योंकि सिर्फ एक ही लाइन है जो कि इन दोनों से ही क्या होगी, पास होगी, मतलब इन दोनों को टच होके निकलेगी, और नहीं बना सकते। क्योंकि अगर आपने ऐसे बना दिया तो ये इससे छू रही है, इससे नहीं छू रही है। अगर आपने ऐसे बना दिया इससे छू रही है, इससे नहीं छू रही है। और अगर आपने मान लो सो-, सोचा कि चलो भाई उल्टा ऐसे बना देते हैं, तो ये तो वही लाइन हो गई, ऐसे जाए ऐसे जाए क्या फ़र्क पड़ता है, ये तो वही लाइन हो गई कि नहीं हो गई। तो आंसर क्या है? आंसर आया एक। ठीक है, मतलब यह है कि अगर कोई पेपर है, ब्लैंक पेपर है, उस पर आप दो डॉट्स बनाते हो तो उन दोनों डॉट्स को टच करते हुए कितनी लाइन्स पास होंगी, सिर्फ और सिर्फ एक लाइन ही पास होगी। ठीक, चलो क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं। क्या कह रहा है? Name the line segment in figure 2.4, यानी फिगर 2.4 में आपको लाइन सेगमेंट को क्या करना है, नाम देना होगा। Which of the five marked point on, uh, are on exactly one of line segment which are on two of line segments. बहुत आसान है। देखो पहले तो क्या करो, नीचे जो मेरा फिगर दे रखा है इसमें सभी लाइन सेगमेंट के नाम लिख लो। तो पहला एल एम ये हो गया, दूसरा एम पी ये हो गया, फिर पी क्यू ये हो गया, फिर क्यू आर ये हो गया। क्या और कोई लाइन सेगमेंट बन रही है इसमें? बताओ, क्या इसमें और कोई लाइन सेगमेंट बन रही है? सोचो, L M, M P, P Q और क्यू आर, क्या इसके अलावा इसमें और कोई लाइन सेगमेंट बन रही है? नहीं बन रही है। तो क्या हो गई, ये चार लाइन सेगमेंट हो गई। अच्छा, कौन कौन से पॉइंट्स हैं वो भी लिख लो। तो एल पॉइंट है, एम पॉइंट है, पी पॉइंट है, क्यू पॉइंट है और आर पॉइंट है। ठीक है, तो क्वेश्चन में क्या क्या करना था आपको, लाइन सेगमेंट्स के नाम देने थे जो कि हमने दे दिए हैं, और जो पांच, अ, पॉइंट्स हैं उनके नाम देने थे जो कि हमने दे दिए हैं। Which are on two Which are on two of the line segments. अच्छा, लाइन सेगमेंट्स पे कौन कौन से हैं? देखो दो लाइन सेगमेंट, सॉरी दो लाइन सेगमेंट पे कौन कौन से हैं। तो देखो पी जो है वो भी आ रहा है दो दो पे, क्यू भी आ रहा है दो दो पे, एम भी आ रहा है दो दो पे, बस। बाकी एल एक ही लाइन सेगमेंट पे है और आर भी एक ही लाइन सेगमेंट पे। तो ये हो गया इसका कंप्लीट आंसर। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। क्या कह रहा है? Name the ray shown in figure 2.5, is T the starting point of each of these ray. क्या कह रहा है कि भाई जो रेज आपको 2.5 में दिख रही हैं उनका नाम देना है और साथ में ये भी बताना है कि जो टी है क्या ये मेरे सारे रेज का स्टार्टिंग पॉइंट है। तो भाई ये रहा टी, और टी से स्टार्ट होके कौन सी रे जा रही है? ये ऐसे एक जा रही है ए, तो टी ए क्या हो गई? ये एक रे हो गई। ठीक है, साथ ही में देखो टी से स्टार्ट होके बी जा रही है तो टी बी एक ये एक रे हो गई, है कि नहीं। और देखो टी से स्टार्ट होके यहाँ पे अगर मैं एन तक भी रोक लूँ तब भी एक रे जा रही, तो टी एन ये भी एक रे हो गई। इसमें तो भाई सभी रेस के नाम देने थे जो कि मैंने दे दिए हैं। इसमें कहता है कि क्या टी को हम एज अ स्टार्टिंग पॉइंट ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं, टी को एज अ स्टार्टिंग पॉइंट बिल्कुल ले सकते हैं, कोई इसमें इशू नहीं है। ये इसके लिए भी है, इसके लिए भी है, इसके लिए भी है, ले सकते हैं। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं। क्या कह रहा है? Draw a rough figure and write label appropriately to illustrate each of the following. आपको एक रफ फिगर बनाना है और इनको क्या करना होगा, उन पे शो करना होगा। ठीक है, जैसे कि ए क्या कह रहा है, O P and O Q meet at O. बहुत आसान है, ओ पी ये हो गया ओ, ये हो गया पी। ठीक है, अब कह रहा है ओ क्यू, क्या बोला है? ओ क्यू, तो ओ इधर और क्यू इधर कर लेते हैं। क्या कह रहा है? मीट एट ओ, जो ओ पी और ओ क्यू है वो ओ पर क्या कर रहे हैं? मीट कर रहे हैं। लो बन गया, यही तो ये कह रहा था। क्या बोल रहा था? ओ पी बना दिया ओ पी, ओ क्यू बना दिया ओ क्यू, मिल रहा है ओ पे तो मिला दिया ओ पे, खत्म कहानी। और कुछ तो करना नहीं था, ये तो करना है कि नहीं करना है। ठीक, अच्छा देखो इसको ना एक और तरीके से बना सकते हो, आ, ऐसे बना लो इसको, एक लाइन ऐसे, एक लाइन ऐसे, बीच में इसको पॉइंट दे दो ओ, और इस पूरी एक लाइन को नाम दे दो आप पी, और इस पूरी लाइन को आप नाम दे दो क्यू। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे लाइन का निशान बना हुआ है। ठीक है, तो ऐसे बना सकते हो, कोई इशू नहीं है। चलो, X Y and P Q intersect at point M, बहुत आसान। क्या कह रहा है कि भाई जो एक्स वाई है, मान लो ये मैंने इसको नाम दे दिया एक्स और इसको मैंने नाम दे दिया वाई। ठीक है, ये पी क्यू को, यानी कि मैंने नाम दो, ये पी हो गया, ये क्यू हो गया, ये पी क्यू को एम पर इंटरसेक्ट करा है, लो खत्म कहानी।
यही तो करना था। लो भाई एक्स वाई जो है वो पी क्यू, सॉरी ये क्यू है, पी क्यू को एम पे इंटरसेक्ट कर रहा है, खत्म कहानी। यही तो बनाना था, बना खत्म कर दिया हमने। चलो क्या कह रहा है, line L contain point E and F but not D. बहुत आसान है, कह रहा है एक है लाइन एल, ये मैंने ड्रॉ कर लिया, इसका नाम दे दिया लाइन एल। लाइन एल पे दो पॉइंट हैं, कौन कौन से पॉइंट हैं? लाइन एल पर दो पॉइंट हैं, ई और एफ। तो ये लो ई हो गया, ये हो गया एफ, बट कह रहा है डी नहीं है, तो लो हमने डी अलग कर दिया, तो ये हो गया ई, ये हो गया एफ और ये हो गया डी। खत्म कहानी। यही तो बोला था, लाइन एल एल पे है ई और एफ हमने दिखा दिए, बट डी नहीं है, तो लो डी हमने अलग बना दिया, खत्म कहानी। डी वाला क्या कह रहा है, point P lies on A B, यानी कोई लाइन है ए बी, क्या है ये लाइन है ए बी, ए, अरे इसका तो कलर चेंज हुआ था, ए बी, ठीक है, ये हो गया ए, ये हो गया बी। इस पे क्या लाई कर रहा है, इस पे पॉइंट पी लाई कर रहा है, तो ये हो गया पॉइंट पी जो कि इसके ऊपर लाई कर रहा है। खत्म कहानी। लो यही तो करना था, लो बन के तैयार हो गया। ठीक है, चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। तो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है, इन फिगर 2.6 नेम, यानी फिगर 2.6 में हमको नाम देना है किनका, इनका। तो चलो भाई कर लिया जाए, बहुत ही आसान है। तो ए क्या कह रहा है, फाइव पॉइंट, यानी कि पाँच पॉइंट, यानी पाँच बिंदु को आपको नाम देना है। तो पहला बिंदु क्या हो गया डी, दूसरा बिंदु क्या हो गया ई, ये डी है, ठीक है, पी लग रहा है बट ये है डी। तीसरा क्या हो गया ओ, फिर क्या हो गया सी, फिर क्या हो गया बी। लो खत्म कहानी, बिंदुओं को नाम ही तो देना था, हमने दे दिया, खत्म कहानी। कौन सा पहाड़ चढ़ना है। आ लाइन, तो भाई आपको लाइन का नाम देना है। तो ये देखो यहाँ से ये क्या एक लाइन दिख रही है, दिख रही है ना, दिख रही है ना, तो बस दे दो डी बी, हो गया ये भी। फोर रेस यानी चार रेस निकलनी है, तो भाई चार रेस निकालना बहुत आसान है। एक तो ओ बी, एक रे ये हो गया ओ बी, ओ सी एक रे ये हो गया ओ सी, ओ ई एक रे ये हो गया ओ ई, और ओ डी लो एक रे हो गया ओ डी। खत्म कहानी। चार निकालनी थी, चार हमने निकाल दी, हो गया काम, है कि नहीं। चलो फाइव लाइन सेगमेंट्स यानी पांच लाइंस के टुकड़े। तो पहले तो मेरा ओ बी एक तो ये हो गया लाइन का टुकड़ा, ठीक है, फिर ओ सी एक ये हो गया लाइन का टुकड़ा, ओ ई एक ये हो गया लाइन का टुकड़ा, ओ डी एक ये हो गया लाइन का टुकड़ा, और डी ई एक ये टुकड़ा हो गया। पांच करने थे, लो पांच बन गए। अच्छा एक चीज़, एक चीज़, एक चीज़ अभी मुझे ध्यान आया, अभी आप लोगों ने देखा होगा कि यहाँ पे मैंने रेस भी सेम लिए और लाइन सेगमेंट भी सेम लिए। इसका मतलब क्या है, दोनों एक होते हैं? नहीं, देखो रेस थोड़े अलग होते हैं। रेस का क्या होता है भाई, रेस एक पॉइंट से स्टार्ट होता है, किसी डायरेक्शन में जाता है, जबकि लाइन सेगमेंट दो बिंदुओं के बीच की शॉर्टेस्ट क्या होती है, डिस्टेंस होती है। ठीक, तो अब मैं दोनों को क्या एक तरीके से ले सकता हूँ? बिल्कुल ले सकता हूँ, डिपेंड करता है कंडीशन के ऊपर। यहाँ पे मैं देख पा रहा था कि भाई ये जो मेरा फिगर है ये मुझको रे और लाइन सेगमेंट इस फिगर की मदद से मैं रे और लाइन सेगमेंट दोनों को ही ले पा रहा था तो मैंने ले लिया। लेकिन अगर कभी आपको अगर ऐसा फिगर मिल जाता है जिसमें आप एक ही चीज़ ले सकते हो, वैसे ऐसा होता नहीं है, बट अगर कभी आपको मिल जाता है कि जिसमें आप एक ही चीज़ ले सकते हो तो आपको एक ही चीज़ लेनी है, ठीक है ना। फिगर हमेशा ध्यान से देख लेना, क्या फिगर के अंदर आपको दोनों चीज़ यानी कि लाइन सेगमेंट और रे या फिर जो भी अलग कोई और चीज़ निकालनी है, क्या वो फिगर के अंदर अलाउड हो रहा है या नहीं हो रहा है। अब आते हैं लास्ट इसके क्वेश्चन नंबर 6 पे, फिर हम लोग एंगल्स को पढ़ लेंगे। तो क्वेश्चन 6 क्या कह रहा है, here is a ray O A, यहाँ पे एक रे है जिसका नाम है ओ ए, ठीक है। It starts at ओ, ये ओ पे शुरू हो रही है and passes through the point A, और ये ए से होते निकल रही है। It also passes through B, ये बी से भी होते निकल रही है। अब ए क्या, ए वाला क्वेश्चन क्या कह रहा है, can you also name it as O B Y, क्या आप इसको ओ बी कह सकते हो, क्या आप इस रे को ओ बी कह सकते हो? बिल्कुल कह सकता हूं मैं, बिल्कुल कह सकता हूं, बट अगर मैं इसको ओ बी लेता हूं तो यहां पे फिर ये रे मेरी कितनी होगी, इतनी ही होगी, ठीक है ना। इसको मैं ओ बी कह सकता हूं, लेकिन फिर मैं इतनी रे को ले रहा हूं, ए को नहीं ले रहा हूं, ठीक है ना। चलो, can we write O A as A O, क्या हम ओ ए को ए ओ लिख सकते हैं? नहीं ले सकते हैं। क्यों? क्योंकि देखो रे को पढ़ते वक्त मैंने आपको बताया था कि रे मेरा एक रे का क्या होता है, एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है। यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, ओ है। बट अगर मैं इसका उल्टा लेता हूँ, अगर मैं ऐसे लेता हूँ कि भाई ए को पहले ले लिया फिर ओ को बाद में ले लिया, तो इस कंडीशन में स्टार्टिंग पॉइंट इसका क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, और स्टार्टिंग पॉइंट मेरा कभी भी बढ़ता नहीं है, फिक्स रहता है। बट यहाँ पे तो मैं देख रहा हूँ कि भाई ये जो ए है ये आगे बढ़ रहा है, है कि नहीं। तो क्या ये स्टार्टिंग पॉइंट हो सकता है? नहीं हो सकता है। हो सकता है? नहीं हो सकता है। सिर्फ और सिर्फ ओ ही इसमें स्टार्टिंग पॉइंट हो सकता है, ठीक है, because वो क्या है, वो अपनी जगह पे फिक्स है। एक बार को मैं बी जरूर ले सकता हूँ, एक बार को अगर मैं कहूँ कि चलो भाई बी और ए ले लेते हैं एज अ रे, तो ये मैं जरूर ले सकता हूँ, लेकिन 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 मैं ए को कभी भी एज अ स्टार्टिंग पॉइंट नहीं ले सकता हूँ। क्यों? क्योंकि भाई ए मेरा एक डायरेक्शन में जा रहा है, वो फिक्स नहीं है, ठीक है, और जो स्टार्टिंग पॉइंट है मेरा रे का वो एक जगह पर रुका होता है, ये नहीं कि कहीं पर भाग रहा है, ठीक, इस चीज़ का ध्यान देना। तो मैं इसको एज ओ ए तो ले सकता हूँ बट ए ओ नहीं ले सकता हूँ, और यही इसका क्या है, यही इसका रीज़न हुआ, ठीक है। तो पहले तो इसमें हम लोग ये सीख लेंगे कि भाई एंगल होता क्या है। तो देखो एंगल मेरा बहुत ही आसान है, ऐसे समझ लो कि भाई कोई मेरा एक स्टार्टिंग पॉइंट है और इस स्टार्टिंग पॉइंट से दो या दो से ज़्यादा क्या निकल रही है, रेज निकल रही है। अभी के लिए दो ही मान लेते हैं, ठीक है। दो मेरी क्या निकल रही है, मान लो रेस निकल रही है, वैसे ये दो से ज़्यादा भी हो सकती हैं। इनके बीच में ये जो मेरा ऐसा कोण बनता है ना, इसी को हम लोग एंगल बोलते हैं। तो एंगल क्या है मेरा, एंगल कुछ नहीं है, सेम स्टार्टिंग पॉइंट से निकलने वाले जो रेज हैं उनके बीच का कोण है। बस इसमें थोड़ा सा फर्क होता है, जैसे कि जो मेरा स्टार्टिंग पॉइंट होता है ना, इसको अब हम लोग पॉइंट या डॉट नहीं बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे वर्टेक्स, ठीक। और जो रेस निकलती हैं इनको अब हम लोग रेस नहीं बोलते हैं, एंगल की कंडीशन में इनको हम लोग आर्म बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आर्म बोलते हैं, ठीक है। और आप कितने भी आर्म निकाल सकते हो एक वर्टेक्स से, ऐसे तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, मतलब कितने भी हो सकते हैं, ठीक। इनके बीच में जो ऐसे कोण बनेगा ये क्या बनेगा, ये बनेगा एंगल, ठीक है दोस्तों। तो समझ गए मेरा क्या होता है एंगल। एंगल मेरा और कुछ नहीं होता है भाई, मेरी इसमें वर्टेक्स होती है, उस वर्टेक्स से निकलने वाले मेरे क्या जो आर्म्स होते हैं उनके बीच का जो कोण है उसको हम लोग एंगल बोलते हैं, ठीक। अच्छा, एंगल को लिखने का एक तरीका होता है। तरीका क्या होता है कि भाई आप किसी भी एंगल का नाम लिख रहे हो, जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे अगर मैं एंगल का नाम लिखूँ तो क्या होगा, ये एंगल है मेरा डी बी ई, क्या होगा, डी बी ई। और इससे पहले मैं ऐसे थोड़ा सा तिरछा एल टाइप का बनाऊंगा, ठीक। ये निशान होता है एंगल का और ये होता है एंगल को लिखने का तरीका। पहले आप ऐसा तिरछा एल टाइप का बनाते हो और फिर जो तीनों पॉइंट्स मिलके जो कि एंगल बना रहे हैं उनको आप लिख सकते हो, जैसे जैसे डी बी ई, ठीक, ऐसे लिखते हैं हम लोग एंगल, ठीक है। चलो अब हम लोग आते हैं इसके फिगर इट आउट पे। तो क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है, can you find the angles in the given pictures, यानी दी हुई पिक्चर्स में क्या आप एंगल्स को ढूंढ सकते हो। Draw the rays forming any one of the angle and name the vertex of the angle. बहुत आसान है। क्या कह रहा है कि भाई आपको कोई भी एक, मतलब जो इतने सारे एंगल्स बन रहे हैं इसमें से कोई भी एक आपको एंगल बनाना है और इसके वर्टेक्स को नाम देना है, मतलब इसके सारे जो पॉइंट्स वॉइंट्स हैं उनको आपको प्रॉपर नाम देना होगा। जैसे कि पहले वाले में देखो ऑलरेडी दिया हुआ है, तो भाई पहले वाले के अंदर मेरे कौन कौन से एंगल्स हो जाएंगे, अब ठीक है, ठीक है, तो पहले वाले के अंदर कौन कौन से एंगल हो जाएंगे, देखो एक तो है मेरा ए डी बी, ठीक है, एक है मेरा बी डी सी, ठीक है। क्या मैं और इसमें एंगल निकाल सकता हूँ? बिल्कुल निकाल सकता हूँ। क्या मेरा ए डी सी, क्या ये एक एंगल नहीं बन रहा? बन रहा है ना। अगर मैं बीच की लाइन को थोड़ी देर के लिए भूल जाता हूँ तो क्या मेरा ए डी सी ये एक एंगल बन रहा है? बन रहा है ना, बिल्कुल बन रहा है। तो भाई यहाँ पे मेरे तीन तीन एंगल कौन कौन से होंगे, एक तो हो गया मेरा ए डी बी, दूसरा हो गया मेरा बी, ये डी और ये सी, और तीसरा हो गया मेरा ए डी सी, ये बड़ा वाला, ठीक है। अच्छा, इसकी वर्टेक्स क्या है भाई, इसकी वर्टेक्स तीनों में क्या है, डी है। वर्टेक्स क्या है, डी है। तो वर्टेक्स में आप क्या लिखोगे, वर्टेक्स डी। वर्टेक्स में क्या लिखोगे, वर्टेक्स इज डी, ऐसे लिख सकते हो आप, ऐसे लिख लेना, vertex V E R T E X is D, ठीक। सिर्फ इस वाले के लिए बता रहा हूँ। अब इसकी बारी, चलो तो सबसे पहले तो इसमें एंगल्स ढूंढ लेते हैं। देखो भाई एंगल तो इसमें बहुत सारे हैं, ठीक है। एक देखो ऐसा एंगल बन रहा है, और हर लाइन पे देखो, इस लाइन पे एक ऐसा एंगल, इस लाइन पे ये एक ऐसा एंगल, इस लाइन पे ये एक ऐसा एंगल, तो एंगल तो इसमें बहुत सारे बन रहे हैं, ठीक है। जो चाहे वो आप एंगल बना सकते हो, एंगल की कमी नहीं है इसमें। देखो यहाँ की जो लाइन है नहीं ऐसे, इसमें भी एंगल बन रहा है, इधर भी एंगल बन रहा है, इधर भी एंगल बन रहा है, इधर भी एंगल, मतलब एंगल तो हर तरफ बन रहा है। कोई भी ले लेते हैं अभी के लिए, एक काम करते हैं अभी के लिए ना ले लेते हैं, आम, इस वाले हिस्से को ले लेते हैं, ठीक है। तो एक एंगल ये हो जाएगा, एक एंगल ये हो जाएगा। नाम देते हैं इसको, नाम देता हूँ मैं, दूसरे कलर से कर लेते हैं, रेड से कर लेते हैं, ठीक है। इस वाले को नाम देता हूँ मैं ए, ठीक। इस वाले को नाम देते हैं यहाँ पे बी, ये बी है, और ये एक स्ट्रेट लाइन गई है, और इस वाले को नाम देता हूँ मैं सी, ठीक है। चलो अब ये तो नामकरण हो गया। अब जरा इनके एंगल्स लिख ली जाएँ तो पहला एंगल मेरा कौन सा हो जाएगा, ये ए बी, अरे यहाँ पे तो एक नाम देना भूल गए, यहाँ पे डी देते हैं, तो ए बी डी ये पहला एंगल हो गया, तो एंगल ए बी डी, ठीक है। दूसरा एंगल क्या हो जाएगा, डी बी सी, ये वाला, तो एंगल डी बी सी। और तीसरा एंगल मेरा ये वाला बन रहा है बड़ा वाला, क्या है, ए बी सी, तो एंगल ए बी सी। अच्छा ये जो वर्टेक्स होती है ना, ये, अ, बीच वाला पॉइंट, इसको हमेशा बीच में लिखा करो ऐसे, ठीक। चलो तो ये इसका आंसर हो गया। इसमें वर्टेक्स क्या है, वर्टेक्स मेरी क्या है, बी है, वर्टेक्स क्या है, बी है, ऐसे लिख दो, vertex is B, vertex is B, ये इज है, I S, ठीक है। चलो अब यहाँ पर आते हैं, तो भाई सेम चीज़ इस ये जो आपको लैडर दिख रही है इसमें भी बहुत सारे एंगल हैं, एक एंगल ऐसे भी है, एक एंगल देख सकते हो ऐसे भी बन रहा है, ये वाला एक ऐसे भी बन रहा है, ऐसे भी बन रहा है, ऐसे, मतलब एंगल्स तो बहुत सारे बन रहे हैं, कोई भी एक हमको लेना है, चलो ये वाला लेते हैं ऐसे, ठीक है। और अब चलो भाई नामकरण कर दिया जाए, तो इसको नाम देते हैं पी, इसको देता हूँ मैं क्यू, इसको देता हूँ मैं आर, तो क्या हो गया ये पी क्यू आर, क्या हो गया एंगल पी क्यू, क्यू है ये आर। क्या इसके अलावा, इसके अलावा और कोई एंगल यहाँ पे बन रहा है बताओ, क्या इसके अलावा यहाँ पे और कोई एंगल बन रहा है, नहीं बन रहा है ना, तो बस ये इसका आंसर हो गया। चलो इस वाले पे आते हैं। तो भाई देखो इसमें कौन कौन से एंगल बन रहे हैं, इसमें बहुत सारे एंगल बन रहे हैं। इसको चाहो तो आप ऐसे ले लो एंगल इधर, चाहो तो ऐसे ले लो एंगल इधर, चाहो तो ऐसे ले लो एंगल इधर, मतलब बहुत सारे एंगल है, लेकिन हमको क्या करना है, कोई भी एक लेना है। तो एक काम करते हैं ये वाला लेते हैं, ऐसे ऐसे लेते ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी भाई मेरा एक ही एंगल बन रहा है, चलो नाम देते हैं, तो एक इधर, एक इधर और एक इधर नाम देते हैं, इसको देते हैं नाम एस टी वी, चलो एस टी वी देता हूँ अपने मन से मैं, ठीक है। एस टी वी ने मैंने इसको नाम दे दिया। तो इस एंगल का नाम क्या हो गया, यहाँ से लेते हैं टी एस वी, क्या हो गया टी एस वी, ठीक, इसमें वर्टेक्स क्या है, इसमें वर्टेक्स है एस। ठीक है, चलो अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। तो क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, draw and label an angle with arm S T and S R. बहुत आसान है, क्या कह रहा है, आपको एक एंगल ड्रॉ करना है और उसके आर्म्स को क्या है, एस टी और एस आर नाम देना है। तो चलो भाई पहले तो एंगल बना लेते हैं। ये बन गया एंगल। आर्म्स का नाम क्या है, आर्म्स का नाम है एस टी और एस आर, एस टी और एस आर। देखो एस इसमें भी आ रहा है, एस इसमें भी आ रहा है, दोनों में एस एस आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो भाई एस दोनों में आ रहा है, कॉमन है, मतलब एस क्या हो सकता है, वर्टिस हो सकता है। एस मेरा क्या हुआ, एस मेरा वर्टिस होगा, तभी तो भाई यहाँ पे एस आर और एस टी आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इसको टी मान लो, इसको आर मान लो, खत्म कहानी। ये बन गया आपका एंगल टी एस आर, या फिर आ, ऐसा एंगल जिसके आर्म है एस टी और एस आर। ठीक है, ठीक है, चलो ये हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आते हैं। क्या कह रहे हैं, explain why angle A P C can not be label as P. क्या कह रहा है, डायग्राम अच्छा है, क्या कह रहा है भाई यहाँ पे ये जो मेरा एंगल है ए पी सी, इसको हम लोग एज पी लेबल क्यों नहीं कर सकते हैं। देखो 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 देखो, अगर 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 यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक ही एंगल होता, जैसे कि मैं फिगर में देख पा रहा हूँ, एक एंगल ये बन रहा है, एक एंगल ये बन रहा है और एक एंगल ये बन रहा है, है कि नहीं है? ये तीन एंगल बन रहा है कि नहीं बन रहा है? अगर यहाँ पे सिर्फ एक ही एंगल होता, मान लो ये डायग्राम बस इतना ही दिया होता, तो फिर तो मैं यहाँ पे पी को सिर्फ और सिर्फ एज ए एंगल ऐसे ले सकता था। बट जब मल्टीपल एंगल्स की बात आ जाती है तो हम नहीं ले सकते हैं। क्यों? क्योंकि मान लो मैंने ऐसे कह दिया एंगल पी, अब मैं कह रहा हूँ बता एंगल पी क्या, अब तुम कंफ्यूज हो जाओगे। कहाँ कंफ्यूज हो जाओगे कि इसके बारे में पूछा जा रहा है, इसके बारे में पूछा जा रहा है, या इस पूरे के बारे में पूछा जा रहा है, है कि नहीं? अगर मैं बोलता हूँ कि भाई चलो यहाँ पे सिर्फ एंगल पी निकाल दो, तो तुम कंफ्यूज जाओगे कि भाई इसकी बात हो रही है, इसकी बात हो रही है, इसकी बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, है? इसलिए जब मल्टीपल एंगल्स होते हैं ना किसी मेरे सेम वर्टेक्स से, तो हम कभी भी उस वर्टेक्स को एज एन एंगल नहीं लेते हैं। हाँ, अगर कभी ऐसे अकेला एंगल हो इस तरीके से, यहाँ पे लिखा हो एस, तो तुम ले सकते हो कि भाई एंगल एस बताओ कितना है, डायग्राम देके भाई व्यक्ति समझ जाए कि हाँ एक ही एंगल है, इसी की बात कर रहा है, निकाल के दे देगा। बट अगर मल्टीपल एंगल्स हैं तो तुम ऐसे नहीं ले सकते हो, क्योंकि अगर ले लिया तो फिर कंफ्यूज ही हो जाओगे कि किसकी बात हो रही है किसकी बात नहीं हो रही है। ठीक है, यही रीज़न होता है कि जब मल्टीपल एंगल्स होते हैं ऐसे मेरे सेम वर्टेक्स से, तो हम ऐसे वर्टेक्स को एज एन एंगल नहीं लेते हैं। ठीक, वैसे तो नॉर्मल में भी नहीं लिया जाता है, बट काम चलाने के लिए ले लेते हैं कभी कभार। चलो क्वेश्चन नंबर फोर पर आते हैं। क्वेश्चन फोर क्या कह रहा है, name the angle marked in the given figure. मतलब इस फिगर में जो मेरे एंगल्स हैं उनका नाम दो। बहुत आसान है। तो इसमें मुझे दो ही एंगल निकालने हैं, एक तो ये बड़ा वाला, ये देखो ऐसे, और एक ये वाला। चलो निकाल लेते हैं। तो पहले बड़ा वाला कर लेते हैं। तो ये क्या है, पी, तो एंगल पी, वर्टेक्स इसका टी, बीच में लिख दो टी, और आर इसका दूसरा पॉइंट, तो यहाँ लिख दो आर। अच्छा एक और चीज़, एक और चीज़, इस एंगल को अगर आप ऐसे ना लिख के ऐसे लिखो आर टी पी, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। इसको पहला पॉइंट, फिर इसको बीच वाला पॉइंट, फिर इसको लास्ट वाला पॉइंट भी ले सकते हो, कोई इशू नहीं है। एंगल्स को आप जैसे वैसे पलट के लिख सकते हो, ठीक। बस रे के केस में ये मत कर देना, क्योंकि अगर रे के केस में आपने पलट दिया तो गलत हो जाएगा, ठीक है। एंगल के केस में आप जैसे वैसे पलट के लिख सकते हो। तो भाई पहला एंगल क्या हो गया, एंगल हो गया पी, फिर हो गया टी और आर। दूसरा एंगल क्या है मेरा, तो ये है मेरा दूसरा एंगल, इसका नाम लिख लो। तो क्या है एंगल, आ, क्या हो गया क्यू, और ये हो गया टी, और ये हो गया आर। खत्म कहानी। बताओ कोई डिफिकल्टी थी? कोई डिफिकल्टी थी इन क्वेश्चंस को करने में? कोई डिफिकल्टी नहीं है, बस फिगर देखो, फटाक से नाम दे दो, खत्म। क्वेश्चन फाइव क्या कह रहा है, marked any three points on your paper, कोई भी तीन बिंदु आपके पेपर पे लगा दो, that are not on one line. अच्छा एक और चीज़ का ध्यान देना कि एक सी, सीधी रेखा में बस तीनों को लगा देना, मतलब ऐसे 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 मत कर दें कि भाई तीनों एक ही में आ जाए, नहीं। आपको क्या करना है, आपको तीन पॉइंट्स लगाने हैं और तीनों सेम लाइन में नहीं होने चाहिए, ठीक है। चलो लगा लेते हैं। तो एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, चलो लगा दिए। लेबल देम ए बी सी, इनको ए बी सी इनका नाम दे दो। तो चलो भाई दे देते हैं इनका ए बी सी नाम, थोड़ा छोटा कर लेता हूँ। तो ये हो गया ए, ये हो गया बी और ये हो गया सी, ठीक। कलर चेंज कर लेते हैं और अब देखते हैं ये क्या कह रहा है। Draw all possible lines going through pair of these points. क्या कह रहा है कि भाई दो बिंदुओं से होके जाने वाली जितनी रेखाएं बन पा रही हैं बना डालो। तो चलो भाई बनाना शुरू करते हैं। तो एक तो ये बन जाएगी, है, एक ये बन जाएगी, ठीक, और एक ये बन जाएगी। ये लाइन भी दो से जा रही है, ये लाइन भी, ये लाइन भी दो बिंदुओं से जा रही है और ये लाइन भी दो बिंदुओं से जा रही है। आगे पढ़ लेते क्या कह रहा है, नेम देम, इनको नाम दो। चलो भाई नाम कर दिया जाए इनका। और क्या बोला है, how many angles can you name using A B C. A B C का इस्तेमाल करके आप कितने एंगल्स का नाम दे सकते हो। Write them down and mark each of them with a curve as in figure 2.9। अच्छा अच्छा बहुत आसान है, चलो तो ये बहुत ही आसान हो गया। क्या कह रहा है कि भाई आ, कितनी लाइनें गई, तो यहाँ तीन लाइनें गई हैं, ठीक है। साथ ही इनमें कितने एंगल बन रहे हैं, तो एंगल तो एक दो तीन ये बन रहा है। अच्छा एक और चीज़, एंगल ना ऐसे बाहर के भी बनते हैं, एंगल जो होते हैं ऐसे बाहर के भी बनते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल हम लोग बाहर के यानी कि एक्सटर्नल एंगल्स को स्टडी नहीं कर रहे हैं। तो चलो फिलहाल के लिए बाहर वाले एंगल्स को छोड़ देते हैं, सिर्फ अंदर अंदर को लेते हैं, क्योंकि अगर बाहर वालों को एक्सटर्नल भी लेने बैठ जाओगे ना तो इसमें बहुत सारे हो जाएंगे। देखो कितने सारे हो गए, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो, बारह एंगल बन गए मेरे ऐसे, है कि नहीं। तो अभी हमको बाहर वाले एक्सटर्नल एंगल्स को नहीं लेना है, अभी फ़िलहाल इसी को लेते हैं। अरे ये तो फिगर चला गया, रुको मैं फटाफट बना देता हूँ। तो ये तीन पॉइंट थे और आ, लाइनें जानी थी, एक ये हो गई, एक, अरे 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 गड़बड़ हो गया। एक तो इसमें वापस करने का ऑप्शन भी नहीं होता, चलो ऐसे ही कर लो। और एक ये हो गया, ये वाला ना इधर डॉट से छूते हुए जा रहा है, ठीक, वो थोड़ी गड़बड़ हो गई मेरे से ही। रुको एक काम करते हैं, डॉट बना ही देता हूँ मैं, तो इसको ए, कर दो रेड, और ये हो गया, ये ऐसे, ठीक है। चलो ये तो ये तो और बेकार हो गया फिगर, इतना ख़राब फिगर हो गया तो चलो कोई बात नहीं। ए बी सी, तो चलो भाई पहले एंगल्स के नाम लिख लेते हैं। तो एंगल्स कौन कौन से बन रहे हैं, तो एक एंगल तो ये बन रहा है ऐसे, ये वाला है कि नहीं, तो सी ए बी क्या हो गया, सी ए बी, और एंगल एक तो ये बन रहा है ऐसे वाला ए बी सी, तो एंगल ए बी सी, और एक एंगल मेरा ऐसे बन रहा है ये वाला, तो एंगल बी और ये क्या है सी और ये ए, ठीक है। तो तीन एंगल बन रहे हैं कौन कौन से, पहला एंगल है सी ए बी, दूसरा है ए बी सी और तीसरा है बी ए सी, ठीक। चलो ये हो गया। आ, और भी इसमें कुछ करना था? अच्छा ये कहते हैं कितनी लाइनें निकलेंगी, तो तीन लाइन निकलेंगी, इसका आंसर ये हो जाएगा थ्री लाइंस। नेम देम, उनको नाम देना था, तो भाई आ, नाम उनका ये हो जाएगा ए बी, ठीक है, और बी सी और ए सी, ठीक। और क्या था, how many angles can you, अच्छा तीन एंगल्स भी निकल रहे हैं, ये भी लिख देना यहाँ पे। और क्या कुछ और भी करना है, राइट देम डाउन, हाँ कर दिया था वो भी। मार्क ईच विद कर्व्स, हाँ कर्व भी लगा दिए थे मैंने वैसे तो, चलो हो गया। नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्या कह रहा है, now mark any four points on your paper so that no three of them are on one line, label them A B C D, draw all possible lines goes through pair of these points, how many lines do you get, name them, how many angles can you name using A B C D, write them all down and mark each of them with a curve as, uh, as in figure 2.9। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव की तरह है। फाइव में क्या था, तीन पॉइंट्स थे, इसमें चार पॉइंट्स हैं। क्या कह रहे हैं कि भाई आपको चार पॉइंट किसी भी ब्लैंक पेपर पे बनाने हैं और ऐसे बनाने हैं कि कोई भी तीन पॉइंट मेरे सेम लाइन में ना आए, ठीक है। तो भाई चार कोई भी आप ले सकते हो, जैसे कि एक ये, रुको थोड़ा इसको बड़ा कर लेते हैं, एक इधर बना लो, एक इधर बना लो, एक इधर बना लो, एक इधर बना लो। तो इसमें आप देख सकते हो कोई भी तीन सेम लाइन पे नहीं है। अब आपको क्या करना है, अब आपको इसमें कुछ नहीं करना है, इन सभी को आपस में लाइन से जोड़ देना है और ध्यान रखना है कि भाई जो लाइन है वो दो पॉइंट से होते हुए जाए। तो एक लाइन ऐसे हो जाएगी, एक लाइन ये ऐसे हो जाएगी, एक लाइन ऐसे हो जाएगी, एक लाइन ये गड़बड़ हो गया, एक लाइन ये ऐसे हो जाएगी, ठीक है, ये हो गई। क्या और लाइन निकाल सकता हूँ मैं? बिल्कुल निकाल सकता हूँ। कहाँ से? तिरछी तिरछी, एक ही लाइन ऐसे और एक ही लाइन ऐसे, ठीक, और चार पॉइंट्स हैं, इनके नाम दे दो ए बी सी डी। ठीक है, अब आपको इन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन तो ये कह रहा है कितनी लाइनें निकल पाई। तो अभी कितनी लाइन निकली हैं, ये मेरा जो फिगर है इसमें बताओ कितनी लाइनें निकली हैं। तो काउंट कर लो, एक लाइन तो ये हो गई, दूसरी ये हो गई, तीसरी ये हो गई, चौथी ये हो गई, तो चार ये, एक ये पाँच और एक ये छः, तो टोटल कितनी लाइन निकल आई, छः लाइनें निकल आई। क्या है, चलो भाई इनका नाम भी देते हैं। तो पहली लाइन मेरी हो गई ए बी, ठीक है, फिर हो गई बी सी, ठीक है, फिर हो गई सी डी, सी डी, ठीक, फिर ये डी ए, उसके बाद में ये तिरछी एक ए सी और फिर एक ये तिरछी बी डी, ठीक। तो ये हो गई छह लाइनें और उनके नाम। अब मुझे क्या करना है, एंगल बनाना है। तो भाई एंगल कितने बन सकते हैं, बहुत से एंगल बन सकते हैं। एक एंगल तो ये बन जाएगा बड़ा सा, ठीक, एक एंगल ये छोटा सा बन जाएगा, एक एंगल ये छोटा सा बन जाएगा, तो एक एंगल तो ये हो गया बड़ा सा, ठीक, फिर एक एंगल ये हो गया और एक एंगल क्या हो गया, ये हो गया। ऐसे ही सेम चीज़ यहाँ पे भी तीन एंगल बन रहे हैं, इधर भी तीन एंगल बन रहे हैं, इधर भी तीन एंगल बन रहे हैं, दो छोटे एक बड़े, इस तरीके से, ठीक। चलो अब इनका नाम लिखना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखो कौन सा एंगल बनेगा। सबसे पहले ये ए वाले को कर लेते हैं। तो देखो पहला एक एंगल जो मेरा बन रहा है वो है D A B, angle D A B. अच्छा नेक्स्ट एंगल कौन सा बन रहा है, अब देखो एंगल डी ए सी, बस इतना, तो angle D A C. Next angle कौन सा बन रहा है, ये देखो एंगल सी ए बी, तो एंगल सी ए बी, इन सभी में वर्टिस मेरी क्या आ रही है, ए आ रही है, ठीक। तो ये तो एक एंगल हो गए। चलो अब बी के बना लेते हैं। तो बी में कौन कौन सा एंगल बन रहा है, पहला तो ए बी सी, ये बड़ा वाला, तो एंगल ए बी सी, और कौन सा एंगल बन रहा है, एंगल ए बी डी, तो एंगल ए बी डी। और कौन सा एंगल बन रहा है, एक बन रहा है ये वाला मेरा एंगल डी बी सी, तो एंगल डी बी सी, ठीक। तीन इधर तीन इधर, टोटल अभी छः एंगल हो चुके हैं और अभी तीन तीन इधर और निकलेंगे, मतलब छः इधर छः इधर, टोटल बारह एंगल निकलने वाले हैं। चलो इस वाले को भी निकाल लेते हैं। तो एक एंगल पहला तो बन रहा है ये बी सी डी, तो एंगल बी सी डी, और कौन सा एंगल बन रहा है, बी सी ए, तो एंगल बी सी ए, और कौन सा एंगल बन रहा है, एंगल ए सी डी, तो एंगल ए सी डी।
ठीक है, अब डी वाले पे आते हैं। तो डी वाले पे भी तीन एंगल बन रहे हैं, कौन कौन से? पहला तो ये बड़ा वाला हो गया एंगल ए डी सी, ठीक, फिर एक ये छोटा वाला हो गया angle A D B, angle A D B, और लास्ट मेरा कौन सा हो गया, लास्ट हो गया ये वाला angle, angle B D C. क्या एंगल बी डी और सी। ठीक है, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स का कंप्लीट आंसर। ठीक, और साथ ही में कर्व भी आपको बनाने थे, तो ये देखो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे आपके लिए कर्व बना दिया इस तरीके से। ठीक, ये भी बना लेना आप लोग। ठीक, चलो तो ये तो हो गया मेरा पूरा फिगर इट आउट। ठीक, चलो अब आगे है मेरा कंपेयरिंग एंगल्स, तो इसको भी पढ़ लेते हैं। तो कंपेयरिंग एंगल्स का मतलब क्या होता है? देखो कंपेयरिंग वर्ड का मतलब क्या होता है, तुलना करना। मतलब मेरे कोई भी दो चीज़ें हैं उनको आपस में हम क्या कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं, यानी कि उनकी हम तुलना कर रहे हैं। तो भाई एंगल्स के मामले में हम कैसे कंपेयर कर सकते हैं? एंगल्स के मामले में हम कंपैरिजन ऐसे कर सकते हैं, ये देखिए कि जो मेरे दो एंगल दे रखे हैं क्या वो एक से दिखने में है या फिर कोई एंगल बड़ा है छोटा है, इस तरीके से। या फिर तो हम उसको सुपर इम्पोज करके भी कंपेयर कर सकते हैं। अब सुपर इम्पोज करने का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये कि मान लो मेरे दो ऐसे एंगल बने थे, अब आप इमेजिन करो कि अगर मैं इस वाले एंगल को उठाता हूँ और इसके ऊपर यूँ रख देता हूँ, ठीक है, तो बताओ कौन सा बड़ा होगा, ये वाला बड़ा होगा कि ये वाला बड़ा होगा? ठीक, इसको कहते हैं सुपर इम्पोज करना। इस तरीके से देखो इन दो एंगल्स को लिया, एक दूसरे के ऊपर रख दिया और फिर हम इसको देख के डिसाइड करें कि कौन सा वाला बड़ा होगा। ठीक, और जैसे कि देखो इस वाले एंगल में ये दोनों एंगल लिए एक दूसरे के ऊपर रख दिए तो एकदम बराबर आ रहे थे, तो इनको हमने क्या कह दिया, इनको कह दिया इक्वल एंगल्स। जो एंगल सुपर इम्पोज करने पे क्या है, बराबर है, तो उनको हम कहते हैं इक्वल एंगल्स। ठीक, चलो अब मेरा फिर से यहाँ पे क्या है अगला figure it out. Question number one क्या कह रहा है, fold a rectangular sheet of paper, एक रेक्टेंगुलर शीट ऑफ पेपर है, इसको क्या किया, फोल्ड कर दिया। Then draw a line along the fold created, और जो फोल्ड क्रिएट किया है मतलब ऐसा जो फोल्ड यानी कि जो मोड़ क्रिएट करा है उसके साथ साथ लाइन बना दो। Name them, sorry name and compare the angles form between the fold. In folds पे जो मेरे एंगल्स बने हैं उनको नाम दो और उनको कंपेयर करो। And the sides of the paper make different angles by folding a rectangular sheet of paper and compare the angles which is the largest and the smallest angle you made. देखो बहुत आसान है, क्या कह रहे हैं, ऐसी एक रेक्टेंगुलर शीट ऑफ पेपर लो, इसको फोल्ड करो और फोल्ड करने के बाद में जो एंगल्स बन रहे हैं ना उनको बना लो। तो देखो एक एंगल इधर बनेगा, एक इधर बनेगा, एक इधर बनेगा, एक इधर बनेगा। ठीक है, अब ये कह रहे हैं इनका कंपैरिजन कर लो, तो चलो नाम देते हैं, तो इसको देते हैं ए, इसको देते हैं बी, इसको देते हैं सी। ठीक है, इसको नाम देते हैं यहाँ पे डी, ये हो गया ई और ये हो गया एफ।
है कि नहीं। तो अब देखो यहाँ पे ये एंगल मेरा ऐसे, ठीक है, ये वाला मेरा एंगल ऐसे, बताओ किसका मुंह ज्यादा खुला है, इसका मुंह ज्यादा खुला है कि इसका मुंह ज्यादा ज्यादा खुला है? मुंह का मतलब मैं इसकी बात कर रहा हूँ, इस बीच वाले की बात कर रहा हूँ। तो इसका मुंह ज्यादा खुला है कि नहीं? तो इन दोनों में ना ये वाला बड़ा हो गया, कौन सा वाला, ये वाला बड़ा हो गया। इसका नाम क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा ये, मतलब बी ई एफ। क्या हो जाएगा, एंगल बी ई एफ। यहाँ पे एंगल बी एफ बड़ा है, ऊपर देख लो इस वाले का मुंह ज्यादा खुला है कि इसका मुंह ज्यादा खुला है, तो इस वाले का मुंह ज्यादा खुला है, है कि नहीं भाई। देखो इसका इतना मुंह है, इसका मुंह इतना सही है, तो इसका मुंह किसका है, इसका मुंह ज्यादा खुला है, है कि नहीं। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, ए बी ई, तो एंगल ए बी ई, ठीक। तो ये दोनों क्या हो गए, ये दोनों हो गए लार्जेस्ट, और ये वाला जो था ये स्मॉलेस्ट हो गया और ये स्मॉलेस्ट हो गया। आ, कौन सा वाला, हाँ ये स्मॉलेस्ट हो गया, ये स्मॉलेस्ट, ये एंगल, ये एंगल स्मॉलेस्ट है। इनका नाम लिख लेना स्मॉलेस्ट में और इनका नाम लिख लेना लार्जेस्ट में, ठीक। आ, मुझे ये ध्यान नहीं यहाँ पे क्या था, एंगल ए बी सी शायद यही तो था, और ई डी ई एफ था, ठीक है, डी ई एफ था। तो छोटे वाले मेरे क्या हो जाएंगे, छोटे वाला एक तो ये हो जाएगा C B E, C B E, एक तो ये छोटा वाला हो गया, और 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 एक ये छोटा वाला हो गया। तो एंगल बी ऐसे ऐसे, तो ये हो गया एंगल बी, ये हो गया एंगल ई, और ये क्या आ जाएगा एंगल बी ई डी, ठीक, एंगल बी ई डी, खत्म कहानी। चलो ये तो हो गया question number one. Question number two पे आते हैं, क्या कह रहा है, in each case determine which angle is greater and why. आपको बताना है कि इसमें भाई कौन सा एंगल बड़ा है और क्यों। तो ए ओ बी और एक्स ओ वाई, तो ए ओ बी ये हो गया और एक्स ओ वाई ये हो गया, कौन सा बड़ा है भैया, ए ओ बी ही बड़ा हुआ। देखो ए ओ बी इतना बड़ा है, पूरा मुंह खुला हुआ है, और उसी के अंदर एक्स ओ वाई आ रहा है, किसी भी कंडीशन में ये तो हो ही नहीं सकता बड़ा, तो कौन सा हो गया, यही वाला बड़ा हो गया। नेक्स्ट क्या है, ए ओ बी और एक्स ओ बी, तो ए ओ बी और एक्स ओ बी, फिर से भैया ए ओ बी पूरा इतना बड़ा है और एक्स ओ बी मात्र इतना बड़ा है, तो यही फिर से बड़ा हो गया। सी वाले में क्या कह रहा है, एक्स ओ बी और एक्स ओ सी, तो एक्स ओ बी यानी ये वाला और एक्स ओ सॉरी, सॉरी क्या हो गया, एक्स ओ बी और एक्स ओ सी एक ही तो है। देखो एक्स ओ बी ये भी ये एंगल हुआ और एक्स ओ सी ये भी ये एंगल हुआ, सेम एंगल है, ठीक है। तो ये दोनों क्या हो गए, ये दोनों तो इक्वल हो गए, इसी एंगल की तो बात हो रही है। एक्स ओ बी ये हो गया, रुको बताता हूँ एक्स ओ बी क्या हुआ, इसको हटाओ इसको रखो, एक्स ओ बी इतना हो गया, ठीक, ये वाला कोण बन गया, और एक्स ओ सी इतना हो गया, फिर से यही वाला कोण बन गया, तो ये दोनों तो इक्वल हो गए ना, ये तो इक्वल हो गए। तो सी में ये दोनों इक्वल है, बी में ये वाला बड़ा है, ए में ये वाला बड़ा है।
चलो जी आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। इसके बाद में जो comparison, comparing angle without superimpose है, इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, मतलब नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। विच एंगल इज ग्रेटर, मतलब कौन सा एंगल बड़ा है, एक्स ओ वाई, तो एक्स ओ वाई ये वाला एंगल हो गया, या ए ओ बी, तो ए ओ बी कौन सा एंगल बड़ा है, इसका रीजन दो। तो देखो आ, पहले तो दोनों को सुपर इम्पोज करने की कोशिश करो, क्या ये बड़े हैं, मुझे पता नहीं क्यों इक्वल लग रहा है, मुझे पता नहीं क्यों ये वाला और ये वाला, सॉरी ये वाला और ये वाला बराबर लग रहा है, पता नहीं क्यों। नहीं बराबर नहीं, बराबर नहीं, बराबर नहीं है, बराबर नहीं है। देखो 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 देखो, एक्स ओ वाई यानी कि इस वाले में एक्स ओ ए आ रहा है जो कि बड़ा है, ए ओ वाई आ रहा है जो कि बड़ा है, जबकि ए ओ बी में क्या आ रहा है, ए ओ वाई आ रहा है जो कि मेरा क्या है सेम है, जबकि वाई ओ बी जो है ये छोटा है, तो यही वाला बड़ा हो गया। कौन सा बड़ा हो गया, यही वाला बड़ा हो गया, तो angle X O Y is greater, ठीक है, इज ग्रेटर. और रीज़न क्या है भाई, रीज़न यही है कि इसके अंदर यानी एक्स ओ वाई के अंदर जो दो एंगल आ रहे हैं एक्स ओ ए और ए ओ वाई, वो बड़े हैं, मतलब वो दिखने में बड़े हैं as compare to angle A O Y और वाई ओ बी जो कि मेरे ए ओ बी के अंदर आ रहा है, ठीक है। यही इसका क्या हो गया, रीज़न भी हो गया। स्पेशल टाइप्स ऑफ एंगल में हम लोग पहले स्ट्रेट एंगल के बारे में पढ़ने वाले हैं। स्ट्रेट एंगल को स्ट्रेट लाइन एंगल भी कहा जाता है। ऐसा क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये जो एंगल है ये एकदम स्ट्रेट लाइन यानी कि सीधी रेखा पर बनता है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मेरी स्ट्रेट लाइन दी हुई है, है कि नहीं, और इसके ऊपर एक ही मेरा एंगल यानी कि एक ही मेरा कोण बना हुआ है, और यही क्या है, यही है मेरा स्ट्रेट लाइन एंगल। जो स्ट्रेट लाइन एंगल यानी कि जो स्ट्रेट एंगल होता है ये मेरा 180 डिग्री का होता है। कितने का होता है, 180 डिग्री का होता है। अब यहाँ से एक और सवाल उठता है, क्या सवाल उठता है कि भाई ये 180 डिग्री क्या है? तो दोस्तों ये हम लोग प्रोटेक्टर, जिसको कि हम लोग हिंदी में चांदा भी कहते हैं, उसकी मदद से निकालते हैं, और ये निकालना भी मैं आपको जल्दी ही सिखा दूंगा, ठीक है, तो परेशान होने की आपको ज़रूरत नहीं है। चलो तो इसमें अभी हम लोग स्ट्रेट एंगल के बारे में पढ़ रहे हैं। जो स्ट्रेट एंगल है वो मेरा स्ट्रेट लाइन पर बनता है। अब ये स्ट्रेट लाइन कैसी भी हो सकती है, आप चाहो तो ऐसी लाइन खींच दो और यहाँ पे कह दो कि ये एंगल बन रहा है, तो ये क्या हुआ, स्ट्रेट लाइन एंगल हो गया। इसको आप ऐसे ही बना सकते हो, ये बन गया आपका स्ट्रेट लाइन एंगल, ठीक है। मतलब ये है कि भाई स्ट्रेट लाइन एंगल यानी कि जो स्ट्रेट एंगल है वो मेरा 180 डिग्री का होता है और सीधी रेखा पर बनता है। इसकी यही पहचान है कि ये हमेशा किस पे बनेगा, सीधी रेखा पर बनेगा, ठीक। नेक्स्ट है मेरा राइट एंगल। तो भाई राइट एंगल भी बहुत ईजी होता है। जो राइट एंगल है ये मेरा 90 डिग्री यानी कि 90 डिग्री की इसकी मेजरमेंट होती है, ठीक है। और ये दिखता कैसे है, ये ऐसा दिखता है इस तरीके से, ठीक। इसमें क्या होता है, ऐसा ही कोना टाइप का होता है, ये हमेशा 90 डिग्री का होता है, ठीक है। अब ये आपको कई तरीके से दिख सकता है, हो सकता है ये आपको ऐसे ट्रायंगुलर शेप में मिल जाए, ये राइट एंगल हो गया, ठीक। या फिर हो सकता है ये आपको ऐसे दिख जाए, एक सीधी लाइन होगी उस पर ऐसे परपेंडिकुलर टाइप की लाइन बनी होगी, तो ये भी 90 डिग्री का, ये भी 90 डिग्री का, ठीक है ना। तो ऐसे आपको दिख सकता है। मतलब ये कि राइट एंगल कितना होता है, 90 डिग्री का होता है, और वो हमेशा इस तरीके से बनता है एल शेप में। कैसे में? एल। एल आप सभी ने ए बी सी डी वाला एल बनाया कि नहीं बनाया? बड़ा वाला एल, ऐसे एल होता है कि नहीं होता है? तो मेरा राइट एंगल कैसा होता है, हमेशा ऐसी एल शेप में होता है, ठीक। ये इसकी पहचान होती है। नेक्स्ट है मेरा परपेंडिकुलर लाइंस। तो भाई परपेंडिकुलर लाइंस क्या होती हैं, ये भी बहुत ईजी है। देखो अभी हमने राइट एंगल के बारे में पढ़ा कि नहीं पढ़ा? पढ़ा ना, वही मेरा परपेंडिकुलर लाइन होता है। परपेंडिकुलर लाइन क्या होती है, दो ऐसी लाइनें जो कि राइट एंगल पे एक दूसरे से मिले। तो ये देखो, क्या ये राइट एंगल पे मिल रही कि नहीं मिल रही? मिल रही है ना। तो ये जो लाइन है ये वाली मेरी, मान लो मैं इसको नाम देता हूँ ए और इसको नाम देता हूँ बी। तो ये जो ए लाइन है ना, ये बी की क्या हुई, परपेंडिकुलर हुई, बस, और कोई चीज़ नहीं है। दो ऐसी लाइनें जो कि राइट एंगल यानी कि 90 डिग्री के एंगल पर एक दूसरे से मिले, वो मेरी परपेंडिकुलर लाइंस कहलाती हैं, बस खत्म कहानी, ठीक है। चलो अब आते हैं इसके फिगर इट आउट पे। तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, how many right angles do the windows of your classroom contains, do you see other right angles in your classroom. बहुत ही आसान क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि भाई आपकी जो क्लासरूम की जो खिड़की है उसमें कितने राइट एंगल हैं। तो देखो खिड़की मेरी कैसी होती है, इस शेप की होती है, ऐसे होती कि नहीं होती है, होती कि नहीं होती, होती है ना। तो इसमें कितने राइट एंगल हो गए, देखो एक तो ये एल शेप का ऐसे मिला तो एक राइट एंगल ये हो गया, एक ही ऐसे मिला तो एक राइट एंगल ये हो गया, वैसे ही एक राइट एंगल ये, एक राइट एंगल ये, तो टोटल कितने राइट एंगल हो गए, एक दो तीन चार, कितने हो गए, चार राइट एंगल, ठीक है। तो आपके जो स्कूल की खिड़की है उसमें कितने राइट एंगल्स होंगे, चार राइट एंगल्स होंगे, ठीक है ना। अच्छा, अब ये कह रहे हैं कि आपको क्लास में और कौन-कौन सी चीज़ें दिख रही हैं जिसमें आपको राइट एंगल दिख रहा है। तो भाई बहुत सारी चीज़ें दिख रही होंगी, ब्लैक बोर्ड, ब्लैक बोर्ड के किनारों में भी राइट एंगल होता है, है कि नहीं। आपकी जो टेबल है उनके किनारों में भी राइट एंगल होगा, जिस बेंच पे आप बैठे हो उसके किनारे में भी राइट एंगल होगा। तो राइट एंगल हमको बहुत जगहों पे देखने को मिलता है, ठीक है ना। चलो क्वेश्चन टू क्या कह रहा है, join A to other grid points in the figure by a straight line to get straight angle, what are all the different way of doing it. बहुत आसान है, क्या बोला है भाई, आपको ए को ग्रिड के बाकी हिस्सों से ऐसे जोड़ना होगा कि आपको एक स्ट्रेट एंगल मिल जाए। तो जोड़ लो, सीधी लाइन बना दो, ये लो स्ट्रेट एंगल, और इसको ऐसे कर दो, ये लो स्ट्रेट एंगल। है जी, बताओ कुछ कठिन था इसमें? कुछ भी कठिन नहीं है, बहुत ईजी है।
क्वेश्चन थ्री क्या कह रहा है, now join A to the other grid point in the figure by a straight line to get a right angle. What are all the different way of doing it. क्या कह रहा है कि भाई आपको ए को अब इस ग्रिड के दूसरे पॉइंट से जोड़ना होगा ऐसे कि राइट एंगल बन जाए। तो भाई राइट एंगल कैसे एल शेप का बनता है, तो बना दो, ये बन गया राइट एंगल। चाहो तो ऐसे बना दो, ये बन गया राइट एंगल, आपकी इच्छा। यहाँ पे भी ये बन गया राइट एंगल, चाहो तो ऐसे बना दो, ये बन गया राइट एंगल। ये ये जो चाहे ले लो, आपकी मर्जी है कि नहीं। ये इसमें क्या कह रहा है, अच्छा ये हिंट है, इसको रहने दो। नेक्स्ट क्या है मेरा क्वेश्चन नंबर फोर, क्या कह रहा है, get a slanting crease on a paper, now try to get another crease that is perpendicular to the slanting crease. A, how many right angles do you have now, justify why the angles are exact right angles. B क्या कह रहा है, describe how you folded the paper so that any other person who doesn't know the process can simply follow your description to get the right angles. बहुत आसान है, देखो क्या कह रहा है कि भाई आपको क्या करना है, आपको पेपर को इस तरीके से फोल्ड करना है कि उसमें फोल्ड करने पे जो निशान नहीं पड़ता है पेपर में, वो राइट एंगल का पड़ जाए, ठीक है ना। तो बहुत आसान है, मान लो ये मेरा पेपर है, ठीक है, मान लो ये मेरा पेपर है, अगर स्क्वायर शेप का है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर स्क्वायर शेप का नहीं है तो वो भी कोई बात नहीं, अभी बताता हूँ। ये स्क्वायर शेप का है तो आपको क्या करना है, पहले तो इसको ऐसे फोल्ड कर लेना है इस तरीके से, ठीक, फिर सीधा करके इसको ऐसे फोल्ड कर लो। लो, क्या ये लाइन इसके परपेंडिकुलर पड़ रही है? बिल्कुल पड़ रही है। तो क्या राइट एंगल बनेगा? बिल्कुल बनेगा। कितने बनेंगे? एक ये बन जाएगा, एक ये बन जाएगा, एक ये बन जाएगा, एक ये बन जाएगा। टोटल कितने? चार राइट एंगल्स बन जाएंगे, है कि नहीं। और अगर आपका रेक्टेंगुलर शेप का पेपर है इस तरीके से लंबा वाला, तो उसको भी आप फोल्ड कर सकते हो, ठीक है। रेक्टेंगुलर शेप वाले को भी फोल्ड कर सकते हो, इसको भी वैसे ही फोल्ड कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। बस ये है कि जो एंगल है वो थोड़ा गड़बड़ बन जाएगा ऐसे अगर करोगे तो। इसके लिए पहले क्या करना है, इसके लिए पहले तो आप इसको स्क्वायर शेप का कर लेना। तो उसके लिए आपको क्या करना है, मान लो रेक्टेंगल शेप का पेपर है, इसका कोई भी कॉर्नर पकड़ो और इसको तब तक इधर ऐसे मोड़ते रहो जब तक ये एकदम इससे मिल ना जाए। जैसे ही मिल जाए, यहाँ पे आप देखोगे थोड़ा एक्स्ट्रा पेपर होगा, ठीक, उस पेपर को फाड़ के निकाल दो, इसको सीधा करो और फिर इसको मोड़ लो, ये आपका राइट एंगल का आराम से बन जाएगा, ठीक है। चलो बी वाला भी यही सेम चीज़ पूछा है कि आपने कैसे पेपर को फोल्ड किया, तो ये मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है ना। तो ये लो ए और बी दोनों का आंसर हो गया। चलो नेक्स्ट है मेरा क्लासीफाइंग एंगल्स। क्या है अगला टॉपिक है मेरा क्लासीफाइंग एंगल्स। तो इसमें हम कुछ और एंगल्स के बारे में पढ़ने वाले हैं दोस्तों, ठीक है। तो चलो पढ़ लेते हैं। तो पहले जिस एंगल के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है मेरा अक्यूट एंगल और दूसरा है ऑब्ट्यूज एंगल, दोनों को साथ में पढ़ लेते हैं। देखो इन दोनों एंगल्स को समझने के लिए आपको राइट एंगल पता होना बहुत ज़रूरी है। और मैंने अभी आपको राइट एंगल बता दिया कि भाई राइट एंगल क्या होता है। वो एंगल होता है जो कि मेरा 90 डिग्री का होता है। कितना होता है? 90 डिग्री का होता है। ये होता है मेरा राइट एंगल, ठीक है। अच्छा, अब अगर कोई एंगल, कोई एंगल मेरा 90 से कम हो, ठीक है, 90 से कम, 90 से कम मतलब वो जो एंगल है ना वो इधर कहीं बनेगा, इधर कहीं, ऐसे भी हो सकता है, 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 ऐसे भी हो सकता है। मतलब 90 से अगर मेरा कोई भी एंगल कम है तो वो कहलाता है अक्यूट एंगल। अक्यूट एंगल क्या होता है? वो एंगल जो कि राइट एंगल यानी कि 90 डिग्री से कम हो, ठीक है। Angle, angle that is, that is less than, less than right angle, less than right angle, R I G H T, right angle, ठीक है। तो ये होता है मेरा क्या, ये होता है मेरा अक्यूट एंगल। तो अक्यूट एंगल मतलब कौन से एंगल्स? अक्यूट एंगल यानी कि वो एंगल्स जो कि मेरे 90 डिग्री से क्या होते हैं, कम होते हैं, ठीक है। ये मेरा क्या हो गया, ये हो गया मेरा राइट एंगल, और इससे कम यानी कि यहाँ पे आने वाला कोई भी जो मेरा एंगल होगा वो क्या कहलाएगा, वो मेरा अक्यूट एंगल कहलाएगा। अब वो कहीं पे भी हो सकता है, ठीक है, वो इतने में कहीं पे भी हो सकता है। ये मेरा क्या कहलाएगा, अक्यूट एंगल कहलाएगा, ठीक। चलो, तो ये तो आप लोग समझ गए कि अक्यूट एंगल क्या होता है, 90 डिग्री से कम। अब आते हैं ऑब्ट्यूज एंगल पे कि ऑब्ट्यूज एंगल क्या होता है। तो ऑब्ट्यूज एंगल वो एंगल होते हैं जो कि 90 डिग्री से ज़्यादा होते हैं और 180 से कम होते हैं। तो भाई आपको पता है 180 डिग्री का एंगल मेरा कैसे बनता है, स्ट्रेट लाइन पे ऐसे। 90 डिग्री का कैसे बनता है, ऐसे बनता है, ठीक है। अब मैं कह रहा हूँ वो एंगल जो कि आपका 90 से तो ज़्यादा हो, 90 से कम इधर आता है, है कि नहीं, जो कि, जो कि आपका क्या हो, 90 से तो ज़्यादा हो, लेकिन वो मेरा क्या हो, वो हो मेरा 180 से कम, यानी कि वो एंगल जो कि इधर आपके पड़ेंगे, ठीक है, ऐसे ऐसे ऑब्ट्यूस एंगल बनाओगे तो इस तरीके से बनेगा कुछ ऐसे करके। अब ये कैसे भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है, ठीक है, ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है। ध्यान रहे ये हमेशा 180 से कम होना चाहिए। अगर आपने ऐसे बना दिया गलती से, मान लो इस तरीके से ऐसे, ठीक है, तो क्या अब ये रहेगा ऑब्ट्यूस? नहीं, अब ये ऑब्ट्यूस नहीं रहा। क्यों? क्योंकि आपको पता है स्ट्रेट लाइन पे भैया क्या बनता है, स्ट्रेट लाइन यानी कि 180 का, 180 डिग्री का एंगल बनता है। लेकिन मैं देख पा रहा हूँ कि ये तो 180 से भी ज़्यादा हो गया, तो क्या ये ऑब्ट्यूस होगा? नहीं। तो ऑब्ट्यूस एंगल क्या होते हैं? ऑब्ट्यूस एंगल वो होते हैं जो कि मेरे 90 से तो ज़्यादा हो लेकिन 180 से क्या हो, कम हो, ठीक है, 90 से ज़्यादा और 180 से कम, more than 90, more than 90 degree और लेस देन 180, ठीक है, लेस देन 180, ठीक। चलो मैं तुम्हें इमेजेस की मदद से सिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मेरी इमेजेस हैं, इनकी मदद से हम लोग सीख लेते हैं। तो देखो पहला एंगल देखिए कैसा है, ये वाला, तो ये देखो, अगर ये 90 डिग्री का होता तो क्या ये ऐसे होता है कि नहीं है? लेकिन मेरा ऐसे मतलब ये क्या है, 90 से कम है, तो ये क्या होगा, ये हो गया अक्यूट। ठीक, सेम चीज इसमें देख लो, ये ऐसे, ये भी 90 से कम है, ये क्या हो गया, अक्यूट। अच्छा ये वाला देख लो, ये कैसे है मेरा, ये मेरा एकदम एल शेप का है, तो ये हो गया राइट एंगल। क्या हो गया, राइट एंगल। ठीक, ऐसे ये वाला देख लो, ये भी एल शेप का है, ये हो गया राइट एंगल। ठीक है, अच्छा ये वाला देखो, अब राइट एंगल होता तो ऐसे होता, ये ज़्यादा है, इधर का है मतलब ज़्यादा है, तो ये क्या हो गया, ये हो गया ऑब्ट्यूस। क्या हो गया, ये हो गया ऑब्ट्यूस। ठीक, ऐसे ये एल शेप का है, ये क्या हो गया, राइट एंगल। ये क्या है आपका, ये एल शेप से थोड़ा कम है। देखो अगर ध्यान देखो ना तो आपको पता चले कि एल शेप से थोड़ा सा ये कम है। ठीक है, तो ये हो गया अक्यूट, कम है तो अक्यूट। ठीक, ये देखो ये एकदम एल शेप का है, ये राइट हो गया, ये भी एकदम एल शेप का है, ये भी राइट हो गया, और ये भी एकदम एल शेप का है तो ये भी राइट हो गया, है कि नहीं। अब देखो ये मेरा 90 डिग्री होता है ऐसे होता है, 90 से कम, यानी कि ये क्या हो गया, ये हो गया मेरा अक्यूट। ठीक, सेम चीज़ के लिए भी ये भी 90 से कम है तो ये भी हो गया अक्यूट। इधर आते हैं अब, देखो ये 90 होता तो ऐसे होता, लेकिन ये क्या है इस तरीके से, मतलब ये 90 ज़्यादा, तो ये क्या हो गया ऑब्ट्यूस, है कि नहीं। सेम चीज़ यहाँ पे भी है, ये भी ऑब्ट्यूस है, ठीक, ये भी आपका ऑब्ट्यूस है। ये वाला क्या है देखो, ये देखो ध्यान से देखो, एल शेप बना रहा कि बनाया, एल शेप बना रहा तो ये हो गया राइट एंगल। क्या ये देखो मेरा अगर 90 होता तो ऐसे होता, ये ज़्यादा तो ये क्या हो गया ऑब्ट्यूस। ठीक, तो समझ गए, राइट एंगल वो होते हैं जो कि 90 डिग्री के हो, अक्यूट एंगल वो होते हैं जो कि 90 से कम हो, और ऑब्ट्यूस एंगल वो होते हैं जो कि 90 से ज़्यादा 180 से कम हो। ठीक, चलो अब इसके बाद में हमारा फिगर इट आउट। तो पहले क्या कह रहा है, identify acute right obtuse and straight angle in the previous figures. यानी कि पहले का जो फिगर है उसमें आपको अक्यूट राइट ऑब्ट्यूस और स्ट्रेट एंगल्स को क्या करना है, पता करना है। तो भाई इसमें अभी मैंने आपको बता दिया कौन सा क्या एंगल है, और स्ट्रेट तो इसमें है नहीं फिलहाल, ठीक है, स्ट्रेट नहीं है। चलो क्वेश्चन टू क्या कह रहा है, make a few acute and few obtuse angle, draw them in different orientation. बहुत आसान है, कह रहा है आपको कुछ ऑब्ट्यूज और कुछ अक्यूट एंगल बनाना है। चलो बना लेते हैं भाई। तो अक्यूट एंगल क्या है, 90 से कम, तो ये लो, ये बन गया आपका एक अक्यूट एंगल, ये बन गया आपका अक्यूट एंगल, ये बन गया आपका अक्यूट एंगल, ठीक है, ये बन गया आपका अक्यूट एंगल, ठीक है, एक और बना देता हूँ, चलो ये बन गया आपका अक्यूट एंगल, हो गया अक्यूट एंगल सबके सब। अब ऑब्ट्यूज बना लेते हैं जो कि 90 से ज़्यादा 180 से कम हो, तो ये बन गया ऑब्ट्यूज, ठीक है ना, और ये बन गया ऑब्ट्यूज, ये बन गया ऑब्ट्यूज, ये हो गया आपका ऑब्ट्यूस, ठीक। तो ये सारे क्या हो गए, ये सारे हो गए मेरे ऑब्ट्यूस एंगल, ठीक। चलो क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। क्या कह रहा है, do you know what the word acute and obtuse mean? Acute means sharp and obtuse means blunt. Why do you think these words have been chosen? क्या कह रहा है कि आपको पता है शब्द अक्यूट और ऑब्ट्यूस का मतलब क्या होता है? अक्यूट शब्द का मतलब होता है शार्प यानी कि तीखा, जबकि ऑब्ट्यूस मत-, शब्द का मतलब होता है ब्लंट। ब्लंट यानी कि जिसकी क्या हो, धार ना हो, ठीक है ना, जो कि मोटा हो। क्या लगता है कि इन शब्दों को क्यों चुना गया, मतलब ये जो शब्द हैं इनको क्यों चुना गया? तो देखो अक्यूट एंगल का जो, अ, एंगल होता है, जो वर्टेक्स होती है वो कैसी होती है, थोड़ी शार्प होती है, ठीक है। अक्यूट एंगल की वर्टेक्स देखो शार्प लग रही कि नहीं लग रही, इसलिए इसको अक्यूट बोलते हैं। और ऑब्ट्यूस की देखने में थोड़ी सी क्या लगती है, ब्लंट लगती है, तो इसलिए इसको ऑब्ट्यूस बोलते हैं, बस और कोई चीज़ नहीं है इसमें। क्वेश्चन फोर क्या कह रहा है, find out the number of acute angle in each of the following figures, uh, figures below. क्या कह रहा है कि भाई नीचे जो मेरे फिगर्स दे रखे हुए हैं उसमें आपको बताना है कि अक्यूट एंगल कौन कौन से, मतलब पता करना है। तो बहुत आसान है, देखो ये नब्बे से कम बन रहा है, बन रहा है कि नहीं बन रहा है, तो ये हो गया अक्यूट। वैसे ये भी नब्बे से कम है अक्यूट, ये भी नब्बे से कम है अक्यूट। सेम चीज़ यहाँ पे देखो, ये अक्यूट, ये अक्यूट, ये अक्यूट। इसके अलावा ये भी अक्यूट है, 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 है कि नहीं। सेम चीज़ यहाँ पे भी है, ये भी ऐसे अक्यूट अक्यूट अक्यूट, और ये अक्यूट अक्यूट अक्यूट, ये भी अक्यूट, ये भी अक्यूट, मतलब अंदर खूब सारे एंगल, सारे एंगल जो हैं वो सारे एक्यूट ही बन रहे हैं, ठीक है। चलो तो अब इसके बाद में प्रोटेक्टर का यूज़ करके हम लोग किस तरीके से जो मेरी वो होती है, क्या होती है, मेजरमेंट होती है, उसको कैसे निकालते हैं वो सीखेंगे।
ये एक प्रोटेक्टर है मेरा, आपको बहुत ही सस्ता मिल जाएगा, मुझे ये मात्र पाँच रुपये का पड़ा है, आपको भी अपने आसपास के स्टेशनरी से ये मिल जाएगा, ठीक। अच्छा चलिए अब मेजरमेंट निकाल लेते हैं। तो पहले तो हम लोग ये सीखेंगे कि मेजरमेंट नि-, निकाला कैसे जाता है, मतलब ये डिग्रीज को हम लोग कैसे मेजर करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो मेरे दो ये, अ, दे रखे हैं आर्म्स, मेरे एंगल के आर्म्स दे रखे हैं, इनमें से किसी एक को आपको इनिशियल लाइन के तौर पे चुनना होगा, इनिशियल लाइन या फिर बेस लाइन के तौर पे चुनना होगा। तो भाई हमारा इनिशियल, अ, लाइन या बेस लाइन क्या होता है, ये वो लाइन होती है जिस पे रख के हम प्रोटेक्टर से मेजर करते हैं, ठीक। तो चलो पहले मैं इसको चुन लेता हूँ। तो अब आपको कुछ नहीं करना है, आपको प्रोटेक्टर को लेना है और इस लाइन के सीध में रखना है। ऐसे रखना है कि ये वाला जो मेरा पॉइंट है, ये जो प्रोटेक्टर की आई है, मतलब ये जो प्रोटेक्टर की आंख है, इस पर आए, ठीक है। तो चलो रखते हैं। तो वो पहले तो आंख पे सेट कर लो ऐसे, और फिर देखो ये लाइन स्ट्रेट नहीं है ना, तो मुझे एकदम सीध में ऐसे सेट करना है, ठीक। देखो तो अब मैंने एंगल को, मतलब इस प्रोटेक्टर को कैसे सेट कर दिया है, इस तरीके से सेट कर दिया है कि ये वाली जो मेरी लाइन है ये इस वाली लाइन की क्या है, एकदम सीध में है, और इसका जो पॉइंट है ये मेरे किस में है, एकदम आई पर है, प्रोटेक्टर की आई पर है, ठीक। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस देखना है कि मेरा जीरो किस तरफ है, नीचे वाली पट्टी में कि ऊपर वाली पट्टी में। जि-, लाइन जिस, अ, तरफ होती ना, उसी तरफ देखते हैं कि भाई जीरो किधर है। तो लाइन मेरी इधर है कि नहीं है, इधर है, इधर देखो जीरो किधर था, ऊपर वाली पट्टी में है कि नीचे वाली पट्टी में है, नीचे वाली पट्टी में है ना। तो बस आपको जो नीचे वाले नंबर हैं ये देखने हैं। हमेशा याद रहे कि भाई जो मेरी लाइन होती है आपको देखना है वो किस साइड है और लाइन के तरफ का जो जीरो है वहाँ से नंबर्स को काउंट करना है। कई लोग क्या गलती करते हैं, कई लोग ऊपर वाले नंबर्स को देख लेते हैं तो वो देख लेंगे अरे भैया ये तो 130 और 140 के बीच में है तो ये मेरा हो गया 135 डिग्री का है, एकदम गलत, ये करोगे तो एकदम गलत हो जाएगा, ठीक है। तो चलो भाई मेजर कर लेते हैं। तो ये मेरा जीरो है और मेरी ये वाली लाइन किधर जा रही है, 40-50 के बीच में, यहाँ पे आ रही है बीचों बीच, ये मेरी क्या होती है 45 यानी 45 होती है। आप लोग चाहते हो जो छोटी छोटी लाइनें हैं इनको काउंट भी कर सकते हो। तो 40 हो गई, 41, 42, 43, 44, 45, ठीक है। तो ये कितने डिग्री का हो गया, ये हो गया मेरा 45 यानी कि 45 डिग्री का, ठीक। आप लोग चाहो तो मेजरमेंट इस लाइन से भी कर सकते थे, इसमें भी आपको कुछ नहीं करना है। इस लाइन को एकदम सीधे में रखो, इसके ये हो गया सीधा, पॉइंट को आई पे लाओ, ये ला दिया मैंने आई पे, ये थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए ये जो मेरी दूसरी लाइन है कहाँ जा रही है, पहले तो देख लो कि भाई मेरा जीरो किधर है, तो जीरो मेरा ऊपर वाली पट्टी में है, मतलब मुझे अब ऊपर के नंबर्स को देखना है। और यहाँ से देखो कहाँ जाए, तो ये 40 से 50 के बीच में, यानी कि ये हो गया मेरा 45 डिग्री का, ठीक है। तो आप चाहो तो इधर वाली लाइन से गिनो या इधर वाली लाइन से मेजर करो, फर्क कुछ नहीं पड़ेगा, आंसर मेरा वही रहेगा, ठीक। चलो अब बी वाला कर लेते हैं। ये मेरा बी वाला है, तो मैं इस लाइन पर रख के मेजर करूँगा। तो चलो भाई इसकी सीध में रख लेते हैं और इसके पॉइंट को एकदम इधर से मिलाओ, तो ये मेरा हो गया है। अच्छा, ये लाइन मेरी किधर है, इस साइड है, जीरो मेरा किधर है, नीचे वाली पट्टी में है, तो मुझे नीचे वाले नंबर्स देखने हैं। और बताइए ये जो लाइन है ये कौन से नंबर पे है, तो ये नीचे वाले 120 नंबर पे है, यानी कि ये जो मेरा एंगल है ये 120 यानी कि 120 डिग्री का हो गया, ठीक है। ये निशान मेरा डिग्री का होता है, ठीक।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे समझ में आ गया होगा कि भाई प्रोटेक्टर का यूज़ कैसे करना है। चलो अब हम लोग इस क्वेश्चन को कर लेते हैं। तो इसमें एक ही क्वेश्चन है, क्या कह रहा है, write the measure of following angle K A L. देखो इस क्वेश्चन के अंदर क्या दिया हुआ है, पहले तो ये कह रहा है कि भाई के ए एल की मेजरमेंट लिखो, बाद में इन्होंने खुद ही दे दी है क्या कि के एल की मेजरमेंट 30 डिग्री यानी कि 30 डिग्रीज है। अब आपको क्या करना है, आपको डब्ल्यू ए एल और टी ए के इनकी मेजरमेंट निकालनी है। तो देखो ये निकालना बहुत आसान है, ठीक है ना। तो के ए एल कितना है, 30 डिग्री का है। तो पहले तो देख लेते हैं के ए एल है कहाँ पे, तो के ए एल और ये कितना है, ये है मेरा 30 यानी कि 30 डिग्रीज का। अच्छा, अभी जब आप लोगों ने प्रोटेक्टर देखा होगा, प्रोटेक्टर जब मैं समझाता आपने देखा होगा, तो आपने एक चीज़ देखी होगी कि भाई इसमें जो नंबर्स लिखे होते हैं वो कैसे होते हैं, ऐसे जीरो डिग्री, दस डिग्री, बीस डिग्री, ऐसे होते हैं कि नहीं होते? होते हैं ना। और हर इन नंबर्स के बीच में कितने दस डिग्री का डिफरेंस होता है, होता है कि नहीं होता है? अच्छा, अब के ए एल में ज़रा देखो, क्या के ए एल में तीस डिग्रीज हैं? क्या के ए एल में तीस यानी कि थर्टी डिग्रीज हैं? एक बार चेक कर लेते हैं। तो देखो यहाँ से यहाँ दस डिग्री हो जाएगा, यहाँ से यहाँ दस डिग्री हो जाएगा, और यहाँ से यहाँ दस डिग्री यानी कि यहाँ दस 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 कितना हो गया, तीस डिग्री हो गया। हो गया कि नहीं हो गया? बस हमको ऐसे ही डब्ल्यू ए एल और टी ए के भी निकाल लेना है। तो चलो भाई, तो डब्ल्यू ए एल, तो ये है डब्ल्यू, ये है ए और ये रहा एल। चलो इनके बीच में निकाल लेते हैं। तो दस डिग्री ये हो गया, दस डिग्री ये हो गया, दस डिग्री ये हो गया, दस डिग्री ये हो गया और दस डिग्री ये हो गया। तो कितने हुए, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, तो ये हो गया फिफ्टी डिग्रीज। ठीक है, डब्ल्यू ए एल जो है ये वाला मेरा, ये कितना है, ये है पचास डिग्री का। ठीक, तो ये तो निकाल लिया डब्ल्यू एल। चलो अब टी ए के भी निकाल लेते हैं। तो टी ए के ये है टी, ये है ए और ये है के। चलो भाई निकाल लिया जाए। तो देखो पूरा गिनने की जरूरत नहीं, हमको पता है के ए एल यानी कि ये वाला हिस्सा तीस डिग्री का है, हमको पता है कि ये डब्ल्यू ए एल यानी कि ये वाला हिस्सा पचास डिग्री का है। मतलब मुझे ये तो पता है, इतना निकालना है सिर्फ, क्योंकि भाई मुझे इतना पता है, तो क्या इतना दोबारा निकालने की जरूरत है? बताओ, निकालने की जरूरत है? नहीं जरूरत है। अगर आप निकालते भी हो तब भी आंसर तो उतना ही आएगा, ये तीस आएगा, ये पचास आएगा। अब बचा बस ये हिस्सा, चलो इसको भी निकाल लेते हैं। इसको निकालेंगे तो ये मेरा पूरा टी ए के निकल आएगा। चलो निकाल लेते हैं। तो कितना होगा, एक ये, एक ये, एक ये और ये, दस बीस तीस चालीस, कितना हो गया, चालीस हो गया जी। तो टोटल कितना डिग्री हो गया, देखो तीस प्लस पचास होता है अस्सी, और अस्सी में आप चालीस और जोड़ दो तो कितना हो जाएगा, एक सौ बीस, एक सौ बीस यानी टी ए के निकल आया मेरा वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्रीज। ठीक है, इजी था कि नहीं था? देखो बहुत ही ऐसा कुछ नहीं, बस आपको डिग्री मेजर करना है। और बस एक चीज़ ध्यान देना कि मेरे जो नंबर्स, मतलब मेरे जो नंबर्स लिखे होते हैं डिग्री में, उनमें दस दस डिग्री का डिफरेंस होता है। उसी के हिसाब से मैंने निकाल लिया कि भाई यहाँ पे तीस होगा, यहाँ पे पचास होगा और यहाँ पे चालीस होगा। ठीक, और फिर सबको निकाल लिया। चलो, तो ये मेरा बड़ा सा प्रोटेक्टर है, ये आप देख सकते हो फोटो। और ये है मेरा नेक्स्ट फिगर इट आउट। क्या कह रहा है, find the degree measure of the following angle using protractor. Protractor का यूज करके आपको इनका डिग्री मेजर निकालना होगा। तो चलो भाई डिग्री मेजर निकाल लिया जाए। तो आपको पता है डिग्री मेजर निकालने के लिए हमें पहले तो क्या चुनना होता है, कोई भी हमारी बेस लाइन चुननी होती है। तो आप चाहो तो इसको चूज कर लो, इसको चूज कर लो, आपकी इच्छा। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने इसको आपके लिए सॉल्व करके रखा हुआ है। कहाँ है ये, ऊपर।
ये देखिए, तो मैंने इसको एज अ बेस लाइन लिया है। यहाँ पे मैंने प्रोटेक्टर रखा है, प्रोटेक्टर की आई पे जो ये आई नहीं होती है, इस पे ये वाला यानी कि ये वर्टेक्स है ये होना चाहिए, और जो ज़ीरो वाली लाइन जिस भी साइड आप रख रहे हो उसकी जो ज़ीरो वाली लाइन है उससे एकदम मिलती हुई आपने जो भी बेस लाइन ले रखी है वो होनी चाहिए ऐसे। तो ये देखो, क्या इसकी आई लाइन ज़ीरो पे है कि नहीं है ना, है ना? और इसकी आई क्या वर्टेक्स पे है? बताओ, प्रोटेक्टर की आई क्या वर्टेक्स पे है? है। बस अब आपका एकदम सही मेजरमेंट आएगा। अब चलो देख लेते हैं। अब क्योंकि जीरो मेरा ऊपर वाला है तो अब हम ऊपर वाली मेजरमेंट ही देखेंगे। तो कितना हुआ, ये देखो, ये हो गया 40 और ये 45, यहाँ पे 5 पे 45 हो जाएगा, और ये हो गया 46। ये 46 47 है अप्रॉक्स, ठीक है, ये आपका अप्रॉक्स 47 डिग्रीज हो गया, ठीक। ऐसे तो निकालते हैं, ऐसे निकालते कि नहीं निकालते हैं? चलो नेक्स्ट वाला निकाल लेते हैं। तो भाई इसमें भी दो लाइन है, किसी इन दोनों में से किसी को भी आप, आ, बेस लाइन के तौर पे ले सकते हो। मैंने ये वाला लिया है, आप चाहो तो ये भी ले सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, इसके वर्टेक्स को प्रोटेक्टर की आई पे रखा और इस वाली लाइन को मैंने इसके ज़ीरो से एकदम सीध में मिला दिया है। तो आप देख सकते हो मिला हुआ है, ठीक है। अब चलो इसका हम मेजरमेंट निकाल लेते हैं। अब क्योंकि ज़ीरो मेरा नीचे वाले नंबर्स पे है तो मैं नीचे वाले नंबर्स को लूँगा। तो देखो यहाँ तक तो बीस हो गया है कि नहीं है, और ये पच्चीस से थोड़ा आगे चौबीस पर है, ये पच्चीस से थोड़ा आगे चौबीस पे, तो ये वाला कितना हो गया, ये वाला हो गया चौबीस डिग्रीज का। कितना हो गया, चौबीस डिग्रीज का। देखो जब आप लोग पेपर पे, पेपर बुक जिस पे भी आप मेजर करोगे तो हो सकता है जो मेजरमेंट है ना वो थोड़ी डिफरेंट आए, ठीक है ना, हो सकता है वो इस वाले से जो मैं मेजरमेंट कर रहा हूँ थोड़ी डिफरेंट आए, तो परेशान मत होना, चेंजेस हो सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे मैंने क्या किया ना, यहाँ पे मैंने फोटो लगाई है, हो सकता है फोटो सही ना हो, ठीक है, हो सकता है ये जो प्रोटेक्टर की फोटो है ये सही ना हो, ठीक, तो परेशान मत होना अगर मेरी आपकी मेजरमेंट गलत आ रही है तो। चलो अब थर्ड वाले को निकाल लें हैं, तो थर्ड वाले को निकाल लेते हैं। तो थर्ड वाले के लिए भी हमको सेम चीज़ करनी है भाई, दोनों में से किसी एक लाइन को आपको बेस लाइन के तौर पे लेना है। तो मैंने ये लाइन ले ली, इसके वर्टेक्स को प्रोटेक्टर की आई पे रखा और इस वाली लाइन को जीरो से मिला दिया। अब क्योंकि जीरो नीचे वाला है तो हम नीचे वाली मेजरमेंट देंगे। तो ये कितने डिग्री का हो गया, देखो ये हो गया मेरा यहाँ पे 110 डिग्री का। कितना हो गया, 110 डिग्री का, और यही इसका आंसर है। कितना हो गया, 110 डिग्री। ठीक है दोस्तों, चलो तो ये तो हो गया मेरा इसका क्वेश्चन नंबर वन। अब क्वेश्चन नंबर टू कर लेते हैं, वो वही है लेकिन एक बार इसको यहाँ पे भी आके पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो ये था इसका क्वेश्चन नंबर कहाँ गया, वन। नेक्स्ट इसका क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, find the degree measure of the different angles in your classroom using a protractor. क्या कह रहा है कि आपके क्लासरूम के अंदर मौजूद जो अलग-अलग एंगल्स यानी कि जो अलग-अलग कोण हैं उनका, उनके आपको क्या निकालना है भाई, एंगल्स निकालने हैं प्रोटेक्टर का यूज़ करके। तो आप चाहो तो निकाल सकते हो अपने क्लासरूम का कोई भी टेबल वेबल या फिर कोई भी चेयर, कुछ भी ब्लैक बोर्ड दिख रहा है उसके आप एंगल्स चाहो तो निकाल सकते हो, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर थ्री, क्या कह रहा है, find the degree measure of for the angles given below, check if your paper protector can used for it. अच्छा देखो इसी चैप्टर में आगे ना, मतलब इससे पहले इन्होंने पेपर प्रोटेक्टर बनाना सिखाया था, ठीक। तो देखो वो बनाना बहुत आसान होता है, आपको क्या करना है, ऐसे चांदे जैसे शेप का एक पेपर काट लेना है, इसको पहले तो आधे में फोल्ड कर लो और जहाँ पे हो रहा है ना वो नब्बे डिग्री हो जाएगा, ठीक है। फिर इसको और आधे में फोल्ड कर लो, ऐसे करते करते आप कई सारे मेजरमेंट्स निकाल सकते हो। फिलहाल उसकी कोई ज़रूरत नहीं है तो उस पार्ट को हम पूरा इग्नोर कर देते हैं। चलो अब ये क्वेश्चन नंबर थ्री है, इनकी दोनों की मेजरमेंट निकाल ली जाए। तो भाई इसके लिए मैंने प्रोटेक्टर वाली फ़ोटो लगा रखी है इसमें, उसी में करते हैं, कहाँ गया, ये रहा, ठीक है। तो सेम चीज़ जो हमने क्वेश्चन वन में करी थी वही हमको क्वेश्चन थ्री में भी करनी है। हमको इन दोनों में से कोई भी एक लाइन पिक कर लेनी है, ठीक है, जिसको हम बेस लाइन के तौर पे यूज़ करेंगे। तो मैंने ये नीचे वाली ली है, ठीक है। और यहाँ पे भी आपको सेम चीज़ करनी है, जो प्रोटेक्टर की आई है उसको वर्टेक्स पे रखना है और जो भी आपने लाइन ली है उसको जीरो से मिला लेना है। तो इस लाइन को मैंने जीरो से मिला लिया। अच्छा इस इमेज में ध्यान से देखो तो आपको पता चलेगा कि ये जो प्रोटेक्टर है ना, ये एकदम जीरो से नहीं मिल रहा है। ये जो लाइन और प्रोटेक्टर है ये जीरो से नहीं मिल रहा है, देख रहे हो, देख रहे हो, थोड़ा सा अलग अलग लग रहा है, थोड़ा सा आगे लग रहा है, ठीक है। ऐसा इसलिए क्योंकि ये मैं इमेज लगा रहा था और जो लग रही थी ना वो उतनी ठीक से लग नहीं पा रही थी, ठीक, इसलिए ऐसा है। आप लोग एकदम प्रॉपरली सही से मिलाना जैसे मैंने आपको सिखाया है, ठीक। चलो तो अब मेजरमेंट ले लेते हैं। अब क्योंकि ये मेरा एक डिग्री इधर है तो इधर भी हम लोग एक डिग्री इधर ही ले लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये मेरा क्या है, चालीस, जीरो नीचे ना तो नीचे से मेजरमेंट लेंगे तो ये हो गया चालीस, और चालीस के आगे ये मेरा बयालीस पे आना चाहिए था, बट क्योंकि ये इधर से मेरी लाइन हिली हुई है इसलिए थोड़ा आगे चला गया है, तो ये मेरा फोर्टी टू डिग्रीज ही है। कितना है, फोर्टी टू डिग्रीज ही है। चलो अब इस सेकंड वाले की भी मेजरमेंट निकाल ली जाए। तो सेम चीज़ भाई आपको कोई भी लाइन पिक कर लेनी है, मैंने ये वाली करी है और यहाँ पर रख दिया है प्रोटेक्टर। तो वही सेम चीज़ करनी है, प्रोटेक्टर की जो आई है उसको वर्टेक्स के ऊपर रखो और जिस भी लाइन को आप ले रहे हो उसको ज़ीरो से मिला दो। तो ये ज़ीरो से मिल गई। अब मेजरमेंट निकाल लेते हैं। तो भाई ज़ीरो किधर है, ऊपर वाले पे है, तो हमें ऊपर वाले पट्टी से नंबर लेना होगा। तो आओ देख लेते हैं। तो ये कितना है, ये हो गया एक सौ दस और ये एक सौ कितना हो जाएगा, दस में पाँच, एक सौ पाँच, सॉरी एक सौ पंद्रह, और ये उससे थोड़ा आगे तो एक सौ सोलह, कितना हो गया एक सौ सोलह, कितना हो गया एक सौ सोलह डिग्री, ठीक है ना। चलो अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्या कह रहा है देख लेते हैं, उसको पढ़ लेते हैं, उसके बाद में हम इसको करेंगे। तो जो मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है कहाँ गया, ये वाला है, ठीक है। क्वेश्चन फोर क्या कह रहा है, how can you find the degree measure of the angle given below using a protractor. क्या कह रहा है कि भैया प्रोटेक्टर का यूज़ करके नीचे जो मेरा एंगल दिया हुआ है, इस नीचे जो भी मेरा एंगल दे रखा है, इसकी माप को यानी कि इसकी मेजरमेंट को कैसे निकालोगे, ठीक है। अच्छा देखो ये जो मेरा एंगल दे रखा है ये किधर लगा हुआ है, इधर की इधर, इधर लगा है ना, मतलब मुझे मेजरमेंट किधर की निकालनी, इधर की निकालनी है। अब यहाँ पे आपको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, क्यों हो सकती है अभी बताता हूँ। देखो नॉर्मली हमको क्या पता है कि भाई यहाँ पे अगर हम कहीं पे भी प्रोटेक्टर रखते हैं तो उसके हिसाब से हम निकाल सकते हैं, बट अब अगर आप यहाँ पे प्रोटेक्टर रखोगे ना तो आप एक चीज़ को देखोगे कि ये जो एंगल है ये मेरा प्रोटेक्टर से भी बाहर जा रहा है, क्योंकि प्रोटेक्टर रखोगे अगर मान लो यहाँ रख दिए तो ये ऐसा रहेगा, ठीक है, और इन केस मान लो इसको ऐसे रख दिए तो ये ऐसा रहेगा, बट दोनों ही केस में थोड़ा थोड़ा डिग्री बच रहा है कि नहीं बच रहा है, बच रहा है ना। तो ऐसी कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं, क्या कोई दूसरा प्रोटेक्टर लाना पड़ेगा? नहीं। तो क्या कर सकते हो, कुछ नहीं कर सकते। दोनों में से किसी एक लाइन को बेस लाइन मानो और उसको ना अपने मन से थोड़ा सा ऐसे एक्सटेंड कर दो, बढ़ा दो। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ अभी बताता हूँ। अच्छा, अब ज़रा थोड़ी देर के लिए इमेजिन करो कि ये वाली लाइन एग्जिस्ट नहीं करती है, या जो लाइन है ये एग्जिस्ट नहीं करती है, तो ये बताओ क्या ये स्ट्रेट एंगल बन गया, क्या ये स्ट्रेट एंगल बन गया? बन गया ना। और आपको पता है स्ट्रेट एंगल कितना होता है, 180 डिग्री का होता है। मतलब आपको इतने का मेजरमेंट मिल गया। बताओ क्या आपको इतने का मेजरमेंट मिल गया? मिल गया ना। अब मुझे बस कितने का, इतने का मेजरमेंट निकालना है, निकालना है कि नहीं निकालना है? तो अगर मैं इतने का मेजरमेंट निकाल लेता हूँ और बाद में इस वाले को इसमें ऐड कर देता हूँ तो क्या मुझे इस पूरे का मेजरमेंट पता चल जाएगा? बताओ। मैंने इतने का मेजरमेंट निकाल लिया, 180 डिग्री निकल गया, स्ट्रेट एंगल आ रहा है, मुझे पता चल गया, ठीक है, इतने का पता है। तो अगर इतने का निकाल के मैं इसको इससे ऐड कर देता हूँ तो क्या मुझे पूरे का मेजरमेंट मिल जाएगा? बताओ, मिल जाएगा ना? तो चलो बस यही करना है हमको, तो चलो भाई कर लिया जाए, ठीक है, चलो कर लेते हैं, बहुत ही ईजी है। तो ये लो, पहले तो मुझे पता है ये है मेरा 180, तो ये मैंने 180 निकाल लिया और अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसकी मेजरमेंट निकाल रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसको वही आई को, आ, मतलब प्रोटेक्टर की आई को वर्टेक्स पे रखा और इधर वाली लाइन को मैंने ज़ीरो से मिला दिया। आप चाहो तो इसको भी मिला सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। और अब हम मेजरमेंट देख लेते हैं। तो भाई इसको इस पर रख के मेजरमेंट देखो कितना आ रहा है, 80 पर आ रहा है। ये लाइन थोड़ी सी तिरछी हो गई है इसलिए आपको ये 80 से थोड़ा पहले नज़र आ रहा है, नहीं तो ये ना 80 पर ही आना चाहिए था, ठीक है। तो ये कितना आ रहा है, 80 पे आ रहा है, तो 180 ये हो गया और 80 ये हो गया, ऐड कर लेते तो 180 प्लस 80 कितना हो गया, 260। तो ये पूरा मेरा कितना निकला है, ये पूरा मेरा निकला है 260 डिग्री का, ठीक है। और यही इसका आंसर है। और कभी भी अगर आपको ऐसे बड़े वाले एंगल्स आए ना तो इनको आपको ऐसे ही सॉल्व करना है, ठीक है। अगर ये आपको 180 से ज़्यादा के दिखते हैं तो उनको आप ऐसे ही सॉल्व करो। पहले तो 180 कहीं से निक-, मतलब, अ, देख लो किधर का निकल रहा है, वो निकाल लो और फिर प्रोटेक्टर को रख के बाकी को मेजर करके ऐड कर दो दोनों को, खत्म कहानी। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। तो आ, कौन सा वाला हो गया था, ये वाला हो गया था, ठीक है। अब नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर 5, क्या कह रहा है, measure and write the degree measure of each of the following angle. हमको क्या करना है, इनको मेजर करना है और फिर लिखना है कि ये कितने डिग्रीज के हैं, ठीक है। तो चलो भाई फिर से चलते हैं इमेज पर।
तो ये मेरा फाइव का ए वाला। तो आपने अभी तक जो चीज़ करी है वही आपको यहाँ पे भी करनी है। प्रोटेक्टर को लेना है, उसको इनके वर्टेक्स पर, प्रोटेक्टर की जो आई है उसको इनके वर्टेक्स पर रखना है। इनमें से इन दोनों की कोई भी एक लाइन को आपको जीरो से एकदम क्या करना है, मिला के रख देना है और फिर मेजरमेंट निकाल लेनी है। तो ये चीज़ मैंने यहाँ पर भी करी है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो, इसको ऐसे रखा है, जीरो से मिला दिया है और क्योंकि जीरो ये है मेरा नीचे वाली पट्टी पे है तो हमें नीचे वाली पट्टी के नंबर देखने हैं, ऊपर वाली नहीं देखने हैं। तो भाई यहाँ कितना आ गया अस्सी, तो ये हो गया एटी डिग्रीज का। कितना हो गया एटी, यानी कि अस्सी डिग्रीज का। चलो बी पर आते हैं। सेम चीज़ हम यहाँ पे भी कर रहे हैं भाई। प्रोटेक्टर की आई को हमने रखा वर्टेक्स पर। अच्छा, प्रोटेक्टर की आई इसको कहते हैं, अगर थोड़ा आपको कन्फ्यूजन हो रहा समझने में तो बता देता हूँ, प्रोटेक्टर की जो आई है वो इस वाले पॉइंट को कहते हैं। चलो, तो प्रोटेक्टर की जो आई है उसको मैंने रखा वर्टेक्स पर। अब इसको आ, मतलब ज़ीरो से मिला लो और चलो भाई मेजरमेंट निकाल लेते हैं। तो ये ज़ीरो नीचे है तो नीचे वाली पट्टी के नंबर देखने हैं, तो ये आ रहा है एक सौ बीस। कितना आ रहा है एक सौ बीस, ठीक है। ऐसे इन सबको भी करना है। तो सेम चीज़ मैंने यहाँ पर भी करी है, इसको रख दिया है प्रोटेक्टर, मतलब वर्टेक्स को रख दिया है प्रोटेक्टर की आई पर, इसको मिला दिया है जीरो से। जीरो नीचे वाली पट्टी में है तो नीचे वाली पट्टी के नंबर देखने हैं, तो ये आ रहा है साठ डिग्री पर। कितना हो गया साठ डिग्री पर, ठीक है। चलो अब निकालते हैं डी वाला। सेम चीज़ में भी करनी है। ये देखो, अच्छा यहाँ पे देखो, ये जो लाइन है ना ये थोड़ी ऊपर है, ठीक है, ये थोड़ी ऊपर है क्योंकि इनमें सही से लग नहीं रही थी। तो यहाँ पे ये आपको एक सौ तीस डिग्री है, बट ये एक सौ तीस नहीं है, एक सौ तीस से थोड़ा कम है, एक सौ उनतीस लेना है इसको, ठीक है। आप लोग बुक पे या कॉपी पे मेजर करोगे हो सकता है थोड़ा डिफरेंट आए, बट अब इसमें एक सौ उनतीस लेना है फिलहाल के लिए, ठीक। तो सेम चीज़ हमको करनी है भाई, जो वर्टेक्स है हमारा एंगल का, उसको प्रोटेक्टर, प्रोटेक्टर की आई पर रखना है और फिर जो भी आपने बेस लाइन दी है उसको आप जीरो वाली लाइन से मिला दो, तो ये इससे मिल गई। अब जीरो क्योंकि ऊपर वाली पट्टी पे है तो मुझे ऊपर वाले नंबर लेने हैं, तो यहाँ पे आप देख लो कितना आ रहा है, एक सौ तीस से थोड़ा आगे, तो ये हो गया एक सौ उनतीस डिग्री, ठीक है। चलो ई पर आते हैं, सेम चीज़ यहाँ पर भी कर लो, ठीक। अच्छा यहाँ पे देखो, यहाँ पे ना प्रोटेक्टर की जो आई है वो थोड़ी आगे हो गई, ठीक। तो क्या यहाँ पे सही मेजरमेंट आएगी? नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि प्रोटेक्टर की जो आई है वो थोड़ा क्या हो गई है, आगे हो गई है, इसलिए मेजरमेंट गड़बड़ है। तो ये आपका एक दो डिग्री जो है थोड़ा शिफ्ट होगा ये, ठीक। चलो तो जीरो किधर है, ऊपर पट्टी पे ऊपर नंबर देखने, तो ये एक सौ बीस, एक सौ तीस पे आ रहा है, बट ये क्योंकि थोड़ा खिसका हुआ है तो इसको आप एडजस्ट करोगे तो मेरे हिसाब से ये आना चाहिए एक सौ अट्ठाईस के आसपास, ठीक है, एक सौ अट्ठाईस डिग्रीज के आसपास, तो ये एक सौ अट्ठाईस डिग्री हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं एफ वाला।
सेम चीज़ यहाँ पे भी करो, किसी भी एक लाइन को बेस लाइन मान के उसके ऊपर प्रोटेक्टर का जो जो जीरो वाला लाइन है उसको मिला लो और प्रोटेक्टर की आई को वर्टेक्स से मिला लो, तो ये हमारा काम हो गया। अब देखो जीरो के इधर नीचे वाली पट्टी पे है, तो मतलब मुझे नीचे वाले नंबर लेने हैं। तो ये कितना हो गया, ये हो गया साठ डिग्री। कितना हो गया, ये हो गया साठ यानी कि सिक्सटी डिग्री। ठीक है दोस्तों, चलो तो ये हो गया मेरा क्वेश्चन नंबर फाइव था सिक्स था कितना था, चलो जो भी था अभी देख लेते हैं। तो ये तो मेरा ये वाला क्वेश्चन हो गया, क्वेश्चन नंबर था ये फाइव। ठीक, नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्या कह रहा है, क्वेश्चन सिक्स कह रहा है find the degree measure of B X E, C X E, A X P and B X C. मुझे यहाँ चार एंगल्स दिए हुए हैं, इनकी मेजरमेंट निकालनी है। तो चलो भाई निकाल लेते हैं। एक काम करते हैं ना, पहले इस वाले का निकाल लेते हैं, ए एक्स बी। ठीक है, ए एक्स बी का निकाल लेते हैं क्योंकि ये निकालना ज़्यादा ईजी है। तो देखो भाई ये मेरा जीरो पे है, है कि नहीं। अब मुझे इसको निकालना है, निकाल लो, मेजरमेंट निकाल लो कितनी हुई। सॉरी पहले तो ये देख लो कि भाई जीरो किधर है, ऊपर के नीचे। तो जीरो है ऊपर लाइन पे, तो मुझे ऊपर लाइन के क्या लेने हैं, नंबर्स को लेना है। तो ये देख लो कितना सिक्सटी फाइव पे आ रहा है, तो ये हो गया सिक्सटी फाइव डिग्रीज। तो आपका ए एक्स बी का आंसर तो आ गया सिक्सटी फाइव डिग्रीज। ठीक है, चलो अब आगे निकाल लेते हैं बी एक्स सी, तो बहुत आसान है। तो ये कितना है, सिक्सटी फाइव पर था, ठीक, मतलब यहाँ पे यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। ठीक, तो पाँच और ये दस, ये दस और इधर पाँच और, तो दस दस बीस और पाँच पाँच तीस, कितना हो गया, थर्टी डिग्रीज निकल आया। बी एक्स सी आपका थर्टी डिग्रीज निकला। बी एक्स सी निकालना था कि नहीं निकालना था, हाँ निकालना था, ये रहा तीस डिग्री। ठीक, चलो अब निकाल लेते हैं सी एक्स ई। रुको, इसमें चार एंगल निकालने हैं, कौन कौन से हैं, बी एक्स ई, अच्छा ये भी निकालना है, ठीक है अभी निकालेगा, अभी निकालेगा। तो एक काम करते हैं सी एक्स ई निकाल लेते हैं, क्योंकि फिर इस पूरे को निकालना बहुत आसान हो जाएगा। तो सी एक्स ई यानी कि इस वाले को निकाल लेते हैं। तो आ, एक काम करो, इसको ना इधर से मेजरमेंट ले लो इसके लिए। तो यहाँ पे देख सकते हो जीरो के ऊपर है, जीरो नीचे वाली पट्टी पे, तो मुझे नीचे वाली पट्टी के नंबर्स लेने हैं, तो ले लो। तो ये कितने पे आ रहा है, ये आ रहा है मेरा एटी फाइव पर। कित, किस पे आ रहा है, ये आ रहा है एटी फाइव पर, ठीक है ना। तो देखो ये मेरा तीस था, ये था मेरा एटी फाइव, है कि नहीं है। अब मुझे क्या निकालना है, बी एक्स सी, यानी कि ये पूरा निकालना है। तो मुझे ये पता है, ये पता है, अगर मैं दोनों को ऐड कर देता हूँ क्या मुझे इस पूरे का टोटल पता चल जाएगा? मुझे ये वाला एंगल पता है, ये वाला एंगल पता है, अगर मैं दोनों को ऐड कर देता हूँ तो क्या मुझे टोटल एंगल पता चल जाएगा? पता चल जाएगा ना, चल जाएगा कि नहीं चल जाएगा? चल जाएगा, चलो निकाल लेते हैं। तो अस्सी और अस्सी में तीस जोड़ो तो हो जाता है एक सौ दस, पाँच जोड़ो हो जाता है एक सौ पंद्रह, कितना आ गया एक सौ पंद्रह। तो ये पूरा हो गया मेरा एक सौ पंद्रह डिग्री का।
कितना हो गया, 115 डिग्री का। तो ये रहे इन सभी के सॉल्यूशन। साथ में एक सॉल्यूशन आप इसका भी ऐसे करके यहाँ पे कहीं बाहर लेना 115 डिग्री से, ठीक। चलो तो ये तो हो गए इन सबके सॉल्यूशन। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 7 पर। तो क्वेश्चन नंबर 7 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 7 कह रहा है find the degree measure of P Q R. मुझे पी क्यू आर इसकी मेजरमेंट निकालनी है, P Q S, P Q S इस पूरे की यानी कि इस वाले की मेजरमेंट निकालनी है, और पी क्यू टी यानी कि मुझे इस पूरे की पी क्यू टी इस पूरे की मेजरमेंट निकालनी है, ठीक है। तो चलो भाई निकाल ली जाए। तो इसकी भी मैंने इमेज लगाई है, इसके लिए भी अलग से, कहाँ गई, ये रही, ठीक। क्वेश्चन नंबर 7 की क्या कह रहा है, फाइंड द डिग्री मेजर। अरे ये तो मैं आपको क्वेश्चन पढ़ा ही चुका हूँ, चलो सीधे निकालना स्टार्ट करते हैं। तो एक काम करते हैं, अम, रुको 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 रुको, मैंने, अम, पी क्यू टी, चलो ठीक है ठीक है, चलो तो पहले पी क्यू टी ही निकाल लेते हैं, ठीक है ना, पहले ना पी क्यू टी ही निकाल लेते हैं। तो इसके लिए मैंने ये वाली एज अ बेस लाइन ली है, यहाँ पे आप देख सकते हो जीरो पे लगा दिया है, और ये मैंने इसको, आ, मतलब इसका जो वर्टेक्स है उसको प्रोटेक्टर की आई पे लगा भी दिया है। चलो जीरो किधर है, नीचे वाली पट्टी पे, मतलब मुझे नंबर कौन से लेने हैं, नीचे वाले लेने हैं। तो यहाँ पे यानी कि इस पे क्या आ रहा है, इस पे आ रहा है 160 डिग्री। तो मेरा पी क्यू टी कितना हो गया, पी क्यू टी निकल आया मेरा 160 डिग्री। कितना आया है, 160, यानी 160 डिग्रीज निकल आया है मेरा, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट निकाल लेते हैं हमारा पी क्यू एस। क्या निकालना है, पी क्यू एस। अब क्योंकि मुझे इतना ही निकालना है तो मैंने इस लाइन या इस लाइन, इन दोनों में से कोई एक बेस लाइन ले लेनी है। मैंने ये ले ली है, इसके ऊपर मैंने प्रोटेक्टर की ज़ीरो लगा दी है, इस पर आई पे सेट भी कर दिया है। चलो अब मेजरमेंट निकाल लिया जाए। तो भाई जीरो किधर है, नीचे वाली पट्टी में है, मतलब मुझे नीचे वाली पट्टी के नंबर लेने हैं, तो चलो ले लेते हैं। तो ये कितना हो गया, ये हो गया 100 डिग्री का। कितना हो गया, ये हो गया 100 डिग्री का। तो मेरा पी क्यू एस निकल आया, और ये कितना निकल आया, ये निकल आया है दोस्तों 100 यानी कि 100 डिग्रीज का, ठीक है। नेक्स्ट है मेरा पी क्यू आर। चलो भाई पी क्यू आर भी निकाल लिया जाए। तो ये है मेरा पी क्यू आर। आपको इधर इसमें इसमें दोनों में से कोई भी एक बेस लाइन ले लेनी है, तो मैंने ये वाली ले ली है। इसके ऊपर मैंने प्रोटेक्टर को भी सेट कर दिया है। जीरो किधर है, नीचे वाली पट्टी पे, तो मुझे नीचे वाले नंबर्स लेने हैं, ठीक है ना। तो देख लो भाई यहाँ पे कितना आ रहा है, तो ये, अ, 40-50 के बीच में 45 पर आ रहा है। तो ये कितना हो गया, ये हो गया 45 डिग्रीज का। कितना हो गया, 45 डिग्रीज का, ठीक है दोस्तों। तो हमने तीनों एंगल्स निकाल लिए हैं। पी क्यू आर मेरा निकला है 45 डिग्रीज का, ठीक है। ये पी क्यू एस निकला है हमारा 100 डिग्रीज का, ठीक है, और पी क्यू टी निकला है मेरा 160 डिग्रीज का, ठीक है दोस्तों, ठीक है। चलो ये हो गया मेरा क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
तो ये मेरा क्वेश्चन नंबर 8 क्या कह रहा है, make the paper craft as per the given instructions. मतलब ये जो मेरे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं इसके हिसाब से आपको पेपर क्राफ्ट बनाना होगा। Then unfold the, uh, open paper fully, draw the lines on the creases made and measure the angle form. बहुत आसान है। क्या कह रहा है, पहले तो आप ऐसे पेपर क्राफ्ट को बनाओ, मतलब पहले पेपर को आधा मोड़ो, फिर इसको ऐसे मोड़ो, फिर इसको ऐसे मोड़ो, फिर इस तरीके से ऐसे फोल्ड करके आपको क्या करना है, ऐसे ये, अ, खरगोश टाइप का बना देना है। फिर आपको इस पेपर को कम्प्लीटली क्या करना है, ओपन कर लेना है, मतलब खोल लेना है, ठीक है। और खोलने के बाद में जहाँ जहाँ से भी पेपर मोड़ा होगा ना, वहाँ पे निशान लग गया होगा। आपको क्या करना है, उस पर लाइन ड्रॉ कर लेनी है और उस पर, मतलब जो भी एंगल्स आपका जैसे जो निकल रहा है लाइन्स ड्रॉ करने पे, वो आपको मेजर करके निकाल लेना है, ठीक। तो ये आप घर पे कर सकते हो, बहुत ईजी है। चलो क्वेश्चन नंबर 9 पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 क्या कह रहा है, measure all the 3 angles of the triangle shown in figure 2.1 A and write the measure down near the respective angles. Now add up the 3 angles, what do you get? Do you get the same, uh, do the same for the triangles in figure two point two one B and C. Try it for other triangles as well and then made a conjecture for what, uh, for what happens in general. We will come back to why this happens in our later year. देखो ये क्वेश्चन बहुत ही आसान सा है, ठीक है, और इसके लिए शायद, आ, मैंने इमेज लगाई थी जहाँ तक मुझको याद है, इसमें मुझे दिख नहीं रही है बट मुझे जहाँ तक याद है मैंने इसके लिए इमेज लगाई थी, बट चलो कोई बात नहीं, आई थिंक, अ, वो दूसरे फोल्डर में होगी। चलो तो मैं समझा देता हूँ इसके अंदर हो क्या रहा है। देखो ये क्या कह रहा है कि आपको जो क्वेश्चन नंबर 9 है इसमें जो मैं ट्रायंगल्स दिए हुए हैं इनके एंगल्स को मेजर करना है, ठीक है। तो प्रोटेक्टर का यूज़ करके आपको क्या करना है, पहले तो सारे एंगल्स को मेजर कर लेना है, ठीक। और मेजर करने के बाद में आपको तीनों एंगल्स को ऐड कर लेना है, ठीक है। क्या करो, तीनों एंगल्स को ऐड कर लो। तो जब आप ऐड करोगे ना तो आप बहुत ही इन-, ए, मतलब बहुत ही एक इंटरेस्टिंग सी चीज़ पाओगे, क्या कि तीनों एंगल्स को ऐड करने पे इसका जो मेजरमेंट आ रहा है वो आ रहा है 180 डिग्री, ठीक है। सेम चीज़ आप इसके लिए करोगे, इसका भी 180 आएगा, सेम चीज़ के लिए करोगे इसका भी 180 आएगा। अब ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो मेरे ट्रायंगल्स होते हैं इनके जो इंटरनल यानी कि इनके जो अंदर के एंगल्स यानी अंदर के जो कोण होते हैं ना, इनका सम हमेशा 180 डिग्रीज का होता है, ठीक है। और ये मेरी मैथ की क्या है, कह सकते हो ये मेरे मैथ का एक रूल है, ठीक। अगर इनके अंदर का जो एंगल्स हैं उनका सम 180 नहीं आ रहा है, सिर्फ ट्रायंगल्स के लिए कह रहा हूँ, अगर इसके अंदर के जो, अ, एंगल्स हैं उनका सम 180 नहीं आ रहा है, मतलब आपके ट्रायंगल में कहीं ना कहीं कुछ तो गड़बड़ है। वैसे ऐसा होता नहीं है, हमेशा 180 ही आता है, चाहे आप कैसा भी ट्रायंगल बना के उसकी मेजरमेंट का, मतलब उसके एंगल का मेजरमेंट निकाल के देख लो, हमेशा 180 ही आने वाला है, ठीक है दोस्तों, ठीक है। चलो तो ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर 9 भी। अब इसके आगे से ये जो है फिगर इट आउट, ये क्लॉक वाला ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, हालांकि ये बहुत ही ज़्यादा आसान है, ठीक है। चलो एक काम कर लेते हैं, अभी ही कर लेते हैं इसको। चलो figure it out, where are the angles. Question 1, angle in the clock. A, the hand of the clock make different angles at a different time. At 1 o'clock the angle between the hand, uh, the angle between the hands is a 30 degrees. Why? देखो यहाँ पे ये क्या कह रहे हैं, यहाँ पे ये कह रहे हैं कि भाई जो घड़ी होती है इसके जो, अ, हैंड्स होते हैं, हैंड्स यानी कि इसकी जो सुइयाँ होती हैं, इनके बीच का जो एंगल है वो अलग-अलग टाइम पे क्या होता है, अलग-अलग बनता है, ठीक है ना। अब ये कह रहे हैं कि 1 बजे क्या होता है कि इसके हाथों के बीच में बनने वाला जो एंगल होता है वो होता है 30 डिग्रीज का, ठीक। अच्छा, अब यहाँ पे ना मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि जो मेरी घड़ी है ये कैसे ऐसे घूमती कि नहीं घूमती है, मतलब इसका पूरा गोल चक्कर बनता है कि नहीं बनता है, बनता है ना। और अभी हमने देखा कि भाई प्रोटेक्टर कैसा होता है, ऐसे आधा, मतलब आधे गोले जैसा होता है, और कितना होता है 180 डिग्री का, मतलब 180 डिग्री इधर भी और 180 डिग्री इधर भी। मतलब अगर मैं पूरे गोले का एंगल निकालता हूँ तो क्या इन दोनों को जोड़ के 360 निकलेगा? बताओ, क्या पूरे गोले का जो टोटल एंगल है वो एक सौ, अ, सॉरी, 360 निकलेगा कि नहीं निकलेगा? निकलेगा ना। तो यहाँ से, यहाँ से हमको एक चीज़ पता चलती है, क्या पता चलती है कि अगर मेरा कोई एंगल ऐसे बन रहा हो पूरा गोले गोले टाइप का, तो ये कितना होता है 360 डिग्रीज का होता है। कितना होता है 360 डिग्रीज का होता है। अच्छा, क्या घड़ी के अंदर पूरे ऐसे गोले में एंगल बनता है? बनता है ना। मतलब घड़ी के अंदर टोटल एंगल कितना होता है एक सौ, सॉरी, 360 डिग्रीज का, ठीक। अच्छा, अब यहाँ से हम एक चीज़ निकाल सकते हैं, क्या निकाल सकते हैं कि एक घंटे में कितना एंगल बनता है। एक घंटे में कितना एंगल बनता है, बहुत ही आसान है। 360 को टोटल कितने घंटे होते हैं, 12 घंटे होते हैं, 12 से डिवाइड कर लो तो आपको पता है भैया ट्वेल्व थ्री जो होता है 36, कट गया, जीरो इधर बचा, जीरो को इधर भेज दो, तो ये आंसर आ गया 30। यानी कि एक घंटे में मेरे 30 डिग्री होते हैं। कितने होते हैं 30 डिग्री होते हैं। इसके इसके बीच में कितना है 30 डिग्री का है, ठीक है। अच्छा, अब मेरे पास में एक डेटा आ गया है कि भाई एक घंटे में कितना है, एक घंटे में कितना डिग्रीज है, 30 डिग्री है। तो क्या अब मैं इस एक घंटे वाले डेटा की मदद से किसी भी टाइम के एंगल को निकाल सकता हूँ? बताओ। मुझे पता है कि एक घंटे के अंदर मेरा कितना होता है, 30 डिग्री होता है। मेरा एक घंटे के अंदर, किसी भी एक घंटे के अंदर 30 डिग्री होता है। तो क्या अब मैं इस डेटा की मदद से क्या मैं और अलग-अलग टाइम के डिग्रीज को निकाल सकता हूँ? बिल्कुल निकाल सकता हूँ, और अब मैं वही करने वाला हूँ, ठीक है ना। अब मैं वही करने वाला हूँ किसमें, बी और सी में। क्या कह रहा है, what will be the angle at two o'clock and four o'clock six o'clock. कह रहा है 4 बजे, 2 बजे, 6 बजे कितना एंगल होगा।
तो चलो भाई बजा लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि भाई एक घंटे के अंदर तीस था, तो दो बजने में कितना, एक दो, दो घंटों का फर्क हो गया, तो ये कितना हो गया, तीस प्लस तीस होता है साठ। तो दो बजने में कितना हो गया, साठ। ठीक, अच्छा चार बजने में कितना होगा, तो ये देखो यहाँ से चार बजा है, कितने घंटों का फर्क है, एक दो तीन चार, चार घंटों का फर्क है। एक घंटे में आपका होता है तीस, तो चार घंटों में कितना हो गया, तीस इंटू चार कर लो, या फिर तीस को चार बार लिख के जोड़ लो, आपकी इच्छा। तो फोर जीरो जा जीरो और फोर थ्री जा ट्वेल्व, आंसर आ गया आपका एक सौ बीस डिग्रीज। तो चार घंटों के अंदर यानी फोर ओ क्लॉक में कितना होगा, एक सौ बीस डिग्री होगा। सिक्स ओ क्लॉक निकाल लो, पता है एक घंटे में होता है तीस डिग्री, छः घंटे का निकालना है तो मल्टीप्लाई कर दो, सिक्स जीरो ज़ा जीरो, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, आ गया आंसर एक सौ अस्सी डिग्री। तो सिक्स ओ क्लॉक में कितना होगा, एक सौ अस्सी यानी वन एटी डिग्रीज होगा। अब आप इस डेटा की मदद से जितने भी टाइम का एंगल चाहो निकाल सकते हो, आपकी इच्छा। क्या कह रहा है, explore other angle made by hand of the clock. घंट जो वो होती घड़ी, उसके जो सुइयाँ होती हैं उनके द्वारा बनाए जा रहे अलग अलग जो एंगल्स हैं उनको आप एक्सप्लोर करो, मतलब निकाल सकते हो खुद से, ऐसा कह रहा है। चलो क्वेश्चन टू पे आते हैं। क्या कह रहा है, the angle of the door, is it possible to express the amount of by which a door is open using an angle, what will be the vertex of the angle and what will be the arm of angle. देखो बहुत आसान है, क्या कह रहा है कि क्या, क्या ये जो मेरा दरवाज़ा खुला है इसको आप एज एन एंगल दिखा सकते हो? बिल्कुल दिखा सकते हैं। तो देखो दरवाज़ा जब बंद होगा तो यहाँ पे भी होगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक लाइन, इमेजिनरी लाइन मान लो कि भाई ये मेरी क्या है, कोई इमेजिनरी लाइन है, ठीक। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इसको एज अ वर्टेक्स मान लेना है। अब यहाँ पे बढ़िया मस्त रखो प्रोटेक्टर और देख लो इसके इसके बीच में कितने डिग्रीज का एंगल है, बस आपका आंसर आ गया, ठीक है। कुछ नहीं करना है, यही करना है। ये हो गया ये और ये हो गया इसका एंगल आर्म, ये हो गया वर्टेक्स और इसका यहाँ से एंगल निकालो प्रोटेक्टर रख के, बात खत्म। चलो नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर थ्री, इस पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है, Vidya is enjoying her time on the swing, she noticed that the greater the angle with which she start swinging the greater is the speed she achieves on her swing, but where is the angle, are you able to see any angle. बहुत आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक बच्ची है विद्या जो कि झूले पे, यानी कि जो स्विंग नहीं होता है झूलने वाला झूला, इस पे झूल रही है। उसने एक चीज़ गौर करी कि वो जितने ज़्यादा एंगल पे ऐसे आगे जाती है उसका जो झूला है वो उतना ही क्या जाता है पीछे ऐसे तेज़ी से जाता रहता है। मतलब क्या कह रहा है कि भाई जितना एंगल वो ऊपर जा पाएगी उसका झूला उतने मतलब उतनी तेज़ी से नीचे आएगा। अब इसमें ये कह रहा है कि भाई क्या आप बता सकते हो कि इसमें एंगल कहाँ पर है, इसमें एंगल कहाँ पर है, तो बिल्कुल बता सकते हैं। ये जो पेड़ की डंडी है ना, इसको ऐसे स्ट्रेट लाइन मान लो, ठीक है। तो ये एंगल बन रहा है, ये एंगल बन रहा है, ये इसकी होगी वर्टेक्स। चलो अब उठाओ चांदा और इसका मेजरमेंट और इसका मेजरमेंट यानी कि प्रोटेक्टर ले लो और इसका इसका दोनों का मेजरमेंट निकाल डालो। चलो जी आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्या कह रहा है, हेयर इज अ टॉय, यहाँ पे टॉय है विद अ स्लांटिंग स्लैब, इस वाले की बात कर रहा है, attached to, uh, to its side, the greater the angle or the slope of the slab, the faster the ball rolls. Can angle be used to describe the slope of the slab? What are the arms of each angles? Which arms is visible and which is not? बहुत आसान है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यहाँ पे देखो भैया एक स्लैब टाइप का है, ठीक है ना, ये मेरा एक ऐसे स्लैब टाइप का है जिसमें आप देख सकते हो ऐसे पट्टियाँ लगी हुई हैं। क्या लगी हुई? पट्टियाँ लगी हुई हैं। पहले तो एक काम करो, इन पट्टियों को जोड़ लो, ठीक। अब क्या कह रहे हैं कि इसके जो ढलान है ना, इसका एंगल निकालने को कह रहे हैं, तो भाई बहुत आसान है। तो यहाँ पे एक लाइन मान लो, यहाँ पे चांदा रख के इसका निकाल लो, ये एक लाइन मान लो, यहाँ चांदा रख के यानी प्रोटेक्टर रख के इसका निकाल लो, यहाँ पे एक लाइन मान लो और यहाँ पे प्रोटेक्टर रख के इसका एंगल निकाल लो, और यहाँ पे भी एक लाइन मान लो और इधर प्रोटेक्टर रख के इसका निकाल लो। तो ऐसे निकालोगे ना तो आपको इन सभी का क्या पता चल जाएगा, एंगल पता चल जाएगा। अच्छा चाहो तो इसको आप ऐसे भी निकाल सकते हो, इस तरीके से ऐसे निकाल लो, आपकी इच्छा, ठीक है। यहाँ प्रोटेक्टर रख के निकाल लो, ये निकाल लो, इसको भी ऐसे निकाल लो, इसको भी ऐसे निकाल लो, आपकी इच्छा, ठीक। ऐसे भी निकाल सकते हो, ऐसे भी निकाल सकते हो। वैसे काम करो ऐसे निकाल लो, ठीक है, ऐसे निकालो क्योंकि इससे ना आपको ढलान कितनी है उसका ज़्यादा बेटर अंदाज़ा लग पाएगा, ठीक है, साइड से ढलान कितनी है इसका अंदाज़ा लग पाएगा। चलो तो ये आपको करना है, आ, ये इसके आर्म्स हो जाएंगे, ये इसका वर्टेक्स हो जाएगा, खत्म। नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर फाइव, क्या कह रहा है, observe the image below where there is an insect and its rotated version. Can angles be used to describe the amount of rotation? How? What will be the arms of the angle and the and the vertex? देखो बहुत ज़्यादा आसान है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, नीचे मेरे कीड़ों की इमेज दी हुई है सीधे और रोटेटेड यानी कि घूमी हुई। क्या एंगल्स की मदद से आप बता सकते हो कि ये जो इमेज है ये कितनी ज़्यादा घुमाई गई है, और यहाँ पे आप एंगल के आर्म्स क्या लोगे और उसके वर्टेक्स को क्या लोगे। तो ये बहुत ही ज़्यादा आसान है, ठीक है। एक काम करो, मान लो कीड़े के नीचे यहाँ पे मेरी क्या है, एक ऐसी लाइन है, ठीक, और एक लाइन मेरी ऐसी आ रही है, है कि नहीं। तो कीड़ा मेरा क्या है, पहले तो ऐसे है, कितना है, नब्बे डिग्री पे, ठीक। अच्छा आप देख लो, अब कीड़ा क्या है, एकदम मुड़ गया, तो ये ऐसे था हमारे नब्बे डिग्री पे था, लेकिन अब ये एकदम फ्लैट हो गया है, एक सौ अस्सी डिग्री पे आ गया है, ठीक है। तो क्या हम यहाँ पर मैंने एंगल की मदद से बताया कि कितना डिग्री ये मुड़ा है, मुड़ा है ना, बता पाया कि नहीं बता पाया, बता पाया ना मैं। तो क्या मैं एंगल्स का यूज़ करके बता सकता हूँ कि कोई भी चीज़ कितनी मुड़ी है? बिल्कुल बता सकता हूँ, बिल्कुल बता सकता हूँ। कितनी मुड़ी है ये, नब्बे से एक सौ अस्सी हुई है, कितनी मुड़ी है? नब्बे से एक सौ अस्सी। और यहाँ पे देखो एंगल आर्म्स में ले पाया ऐसे, ये होगी इसकी वर्टेक्स, सेम चीज़ यहाँ पे भी ये हो गया एंगल्स आर्म, ये होगी इसकी वर्टेक्स, खत्म कहानी। चलो अगले कीड़े पर आते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये एकदम फ्लैट है, तो ये हो गया एक सौ अस्सी डिग्री पर, है कि नहीं? ये हो गया एक सौ अस्सी डिग्री पे, ये हो गया इसके आर्म्स और ये हो गया इसके वर्टेक्स। अच्छा यहाँ देखो अब ये क्या हो गया, एकदम सीधा खड़ा हो गया। तो पहले तो फ्लैट था बट ये अब क्या हो गया, एकदम सीधा खड़ा हो गया। तो अब भी इसमें कितना नब्बे डिग्री का रोटेशन हुआ है, नब्बे डिग्री का रोटेशन हुआ कि नहीं हुआ? भैया एक सौ अस्सी पे था, फिर ये नब्बे हो गया, तो यानी नाइन्टी डिग्री का रोटेशन हो गया, ठीक है, ऐसे खड़ा हो गया। और ये होगी इसके एंगल की आर्म, ये होगी इसकी वर्टेक्स। बताओ क्या इस क्वेश्चन में कोई डिफिकल्टी थी? कोई डिफिकल्टी नहीं है। अगर आपको एंगल्स की नॉलेज हो गई तो आप इस क्वेश्चन को बड़े आसान से कर सकते हो। देखो एंगल्स निकालना बहुत आसान होता है, बस प्रोटेक्टर का यूज़ करना आपको आना चाहिए, बाकी सब आप फटाफट कर डालोगे, ठीक है ना। अभी तक हमने क्या सीखा था कि मेरे जो एंगल्स होते हैं वो जब बने होते हैं मेरी किसी कॉपी या बुक पर, तो उसको हम लोग कैसे मेजर करते हैं, लेकिन अब हम लोग उनको बनाना भी सीखेंगे। तो चलिए दोस्तों हम लोग पहले ये क्वेश्चंस लगाना स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारे इस फिगर इट आउट में ये है, in figure 2.23 list all the angle possible. क्या कह रहा है कि ये जो मेरा फिगर है ये वाला, इसके अंदर जितने हो सकते हैं संभव आपको उतने एंगल इसमें बताने होंगे। Did you find them all, क्या आप इन सभी को ढूंढ पाए? Now guess the measure of all the angles. अब आपको जितने भी इसके एंगल्स हैं उनके माप को आपको क्या करना है, गेस करना है, यानी कि उनका कितना माप हो सकता है उसका आपको अंदाज़ा लगाना होगा। Then measure the angles with a protractor, और फिर आपको प्रोटेक्टर से इन एंगल्स को क्या करना है, मेजर करना है। Record all your numbers in our table, एक टेबल बना के उसमें आपके जो भी नंबर्स आए हैं उनको आप लिख लीजिए। See how close your guess are to the actual measure, और फिर ये देखो कि आपने जो अंदाज़ा लगाया था वो जो एक्चुअल मेजर यानी जो एक्चुअल माप निकली है उसके कितना करीब था। ठीक है दोस्तों, तो चलो पहले तो इसमें हम लोग ये ढूंढ लेते हैं कि इसके अंदर कितने सारे एंगल्स हैं। तो देखो पहले एक एंगल तो ये हो गया और ये हो गया, कितने हो गए, दो एंगल। फिर तीसरा एंगल एक ये हो गया और एक ये हो गया, तो ये हो गया चार एंगल, ये हो गया पाँच एंगल, ये हो गया छः एंगल। ठीक, चलो ऊपर के एंगल्स तो हो गए, अब नीचे आते हैं। तो ये हो गया सातवां एंगल, आठवां एंगल, नौवां एंगल, दसवां एंगल और ग्यारहवां एंगल और बारहवां एंगल। यानी कि यहाँ पे कितने हैं, यहाँ पे टोटल बारह यानी कि ट्वेल्व एंगल्स हैं। कितने एंगल्स हैं, ट्वेल्व एंगल्स हैं। ठीक, चलो अब इनकी मेजरमेंट निकाल लेते हैं। तो ये मेजरमेंट के लिए हमें यहाँ पे प्रोटेक्टर लगाना होगा, जो कि मैंने इस फोटो में लगा रखा है। ठीक है दोस्तों, चलिए तो मेजरमेंट निकालना स्टार्ट करते हैं। पहले हम लोग इन दोनों एंगल्स का निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले इधर वाले एंगल का निकाल लेते हैं। यहाँ पे जीरो किधर है, नीचे वाली पट्टी में है, तो इसका मेजरमेंट निकाल लो। तो कितना हुआ, ये जा रही लाइन इधर थोड़ा, ठीक है, ये जा रही है किधर, इधर हंड्रेड के थोड़ा इधर जा रही है। तो ये हो जाएगा मेरा तकरीबन एक सौ दो डिग्री है कि नहीं। देखो ये हो गया सौ, ये हो गया एक सौ एक और ये एक सौ दो पे निकली, तो ये कितना हो गया, इधर वाला ये वाला एंगल हो गया मेरा एक सौ कितना दो डिग्री। ठीक, चलो इधर वाला एंगल निकाल लेते हैं। तो आ, देखो इसको ना आप दो तरीके से निकाल सकते हो। पहली चीज़ तो ये है कि जो आपने ये मेजर किया ना उसी के हिसाब से इतना निकाल लो कितना हुआ, और इसको टोटल एक सौ अस्सी से माइनस कर लो। लेकिन मैं आपको एक छोटा तरीका बताता हूँ। छोटा तरीका ये है कि आप इस एंगल को और इस वाले एंगल को और इस वाले एंगल को एकदम अलग अलग लो, ठीक है। इसको आपने यहाँ से जीरो लेकर नीचे से मेजर किया है, इसको यहाँ का जीरो ऊपर वाला लेकर ऊपर से मेजर कर लो, ठीक है। तो आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ेगा। तो चलो भाई, तो ये जीरो किधर है, ऊपर है, ऊपरली पट्टी के नंबर देख लो। तो ये कितना हो गया, ये हो गया सत्तर और ये पचहत्तर, ये हो जाएगा आपका सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सेवन और ये सेवेंटी एट पे आ रहा है, कितना आ रहा है, सेवेंटी एट, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका सेवेंटी एट और ये वाला हो गया आपका एक सौ दो डिग्री, ठीक। ये हो गया सेवेंटी एट और ये हो गया एक सौ दो डिग्री, सेवेंटी एट और एक सौ दो डिग्री। चलो तो ये दोनों तो मैंने निकाल लिए, अब इन वालों को निकाल लेते हैं। ये दोनों तो निकाल लिए, अब इनकी बारी, ठीक। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी करते हैं, पहले इधर का एंगल निकाल लेते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे जीरो किधर है, नीचे साइड है, तो भाई नीचे साइड है तो देख लो कितना जा रहा है। तो ये मेरा अस्सी से एक आगे आ रहा है, है कि नहीं, एट्टी से एक आगे आ रहा है। तो एट्टी से एक आगे तो भाई इसको एट्टी वन हो गया, ये कितना हो गया एट्टी वन डिग्रीज। यहाँ से निकाल लो ये वाला एंगल अब, तो जीरो ऊपर वाली पट्टी में है, ऊपर वाले मुझे नंबर देखने हैं। तो ये देखो ये मेरा नब्बे है, ये मेरा नाइन्टी फाइव है और ये हंड्रेड से एक पहले आ रहा है। तो हंड्रेड से एक पहले कितना होता है, नाइन्टी नाइन होता है, कितना होता है, नाइन्टी नाइन होता है, है कि नहीं। हंड्रेड से भैया एक मेरी डंडी छोटी वाली ही पहले है, तो कितना हो गया नाइन्टी नाइन हो गया मेरा, है कि नहीं। ये छोटी वाली डंडियाँ भी गिना करो, तो ये हो गया नाइन्टी नाइन डिग्रीज और ये हो गया एट्टी वन डिग्रीज। अच्छा एक और चीज़ देखो, क्या यहाँ पे ये सारे एंगल स्ट्रेट लाइन यानी सीधी रेखा पे है कि नहीं है, सीधी रेखा पे है कि नहीं बताओ, क्या ये सारे एंगल्स सीधी रेखा पे हैं कि नहीं। तो क्या मैं इनको स्ट्रेट लाइन एंगल कह सकता हूँ? बिल्कुल कह सकता हूँ। ये पूरा कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्रीज का हो जाएगा। और अभी देखो जब हम लोग एंगल निकाल रहे थे तो हमने देखा था कि भाई यहाँ वाला जो था ये कितना था मेरा, ये था मेरा सेवेंटी एट डिग्रीज का, और यहाँ वाला मेरा कितना निकला था, यहाँ वाला निकला था मेरा एक सौ दो डिग्री का, हाँ एक सौ दो डिग्री का। अब अगर आप दोनों को ऐड करोगे तो आप एक कमाल की चीज़ पाओगे, क्या पाओगे कि दोनों को ऐड करने पे कितना आ रहा है, एक सौ अस्सी डिग्रीज आ रहा है। अच्छा सेम चीज़ इधर भी निकल रही है, सेम चीज़ इधर भी निकल रही है। ये वाला था मेरा एट्टी वन डिग्रीज का, ठीक, और ये वाला मेरा कितना था, ये वाला था मेरा नाइन्टी नाइन डिग्रीज का। अब निन्यानवे और एट्टी वन को ऐड करो, कितना आएगा, दोनों को ऐड करने पे आंसर मेरा आएगा एक सौ अस्सी डिग्रीज, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि भाई जो एंगल मेरे ऐसे स्ट्रेट लाइन पे बने होते हैं, स्ट्रेट लाइन पे आप चाहे जितने भी एंगल क्यों ना बना लो, इन सभी को अगर मैं ऐड करूंगा तो इनको ऐड करने पे इनका सम क्या निकलेगा, हमेशा एक सौ अस्सी डिग्रीज का निकलेगा। ध्यान देना ये सिर्फ और सिर्फ मेरे स्ट्रेट लाइन यानी कि सीधी लाइन पे बनने वाले एंगल्स के लिए ही ट्रू है, यानी कि सही है।
मतलब ये है कि अगर मैंने मान लो ऐसे कोई एंगल बना दिए, अब मैं कह रहा हूँ भैया इन सभी एंगल्स का सम क्या 180 निकलेगा, तो इनका 180 नहीं निकलने वाला। क्यों? क्योंकि क्या ये सारे के सारे मेरे स्ट्रेट लाइन पर हैं? नहीं है। अब जब मेरे सारे के सारे ऐसे स्ट्रेट लाइन पर ही होंगे तो आप चाहे जितने भी एंगल्स इसके ऊपर बना दो, इन सभी को जोड़ने पे इनका जो सम है वो क्या निकलेगा, हमेशा 180 डिग्रीज का ही निकलेगा। और ये मेरा एंगल्स का क्या होता है, एक रूल होता है, ठीक है ना। चलो तो मैंने इनकी मेजरमेंट निकाल ली है, इन दोनों की मेजरमेंट निकाल ली है। अब इस थर्ड वाले की मेजरमेंट निकाल लेते हैं। तो चलो भाई निकाल लीजिए, ठीक है। तो ये लगा हुआ है प्रोटेक्टर, पहले इधर वाला निकाल लेते हैं। तो जीरो मेरा किधर है, नीचे वाली पट्टी में है, तो नीचे वाली पट्टी के नंबर देखे जाएंगे। तो ये देखो ये 70 हो गया, ये 71, 72, 73, ये 3 और 4 पे आ रहा है ना, ये 3 और 4 पे आ रहा है, 73 पे एग्जैक्टली पड़ रहा है ये, ठीक है। तो ये हो गया 73 डिग्रीज का, ठीक। चलो इधर वाले को निकाल लेते हैं। तो भाई जीरो किधर है, जीरो है ऊपर वाली पट्टी पे, मतलब मुझे ऊपर वाली पट्टी के नंबर लेने हैं, है कि नहीं। तो ये मेरा क्या हो गया, ये हो गया 100 डिग्री, ये हो गया 105 डिग्री, ये 106 डिग्री, ये आ रहा है 107 डिग्री पर। कितना जा रहा है, 107, यानी 107 डिग्रीज पर जा रहा है, ठीक। अच्छा एक और चीज़, अब अगर आप इन दोनों को ऐड करोगे ना आपस में, तो आप देखो कि जो आंसर है वो आपका 180 डिग्री आ रहा है। ये ना एक तरीके से चेक करने का तरीका भी होता है। अगर आपने इन स्ट्रेट लाइन पे बन रहे एंगल्स को ऐड करा और वो 180 नहीं आ रहे हैं, मतलब आपने एंगल्स गलत निकाले हैं, ठीक है। ये एक चेक करने का भी तरीका होता है, तो आप चाहो तो इसको ऐसे चेक भी कर सकते हो। अच्छा, तो क्या मैंने नीचे के सारे एंगल्स निकाल लिए, छः के छः निकालिए ना। अब ऊपर के एंगल्स को निकालने की बारी आई, तो चलो भाई निकाल लेते हैं, ठीक है। तो पहले इन दोनों को निकाल लेते हैं, तो पहले उसमें इस वाले एंगल को निकाल लेते हैं। तो जीरो किधर है, ये रहा जीरो ऊपर वाली पट्टी में, ऊपर के नंबर देखने तो भाई देख लो। तो यहाँ पे कितना आ रहा है, ये देखो 80 से ये 70 हो गया, 75 हो गया, और ये 80 से कितना है, 2 पहले है, ठीक। तो ये हो गया 78 डिग्रीज, कितना हो गया, 78 डिग्रीज, ठीक। चलो भाई अब इस वाले एंगल को निकाल लेते हैं। तो जीरो मेरा ये रहा इधर। अच्छा ये देखो, ये जो प्रोटेक्टर की इमेज है ना, ये थोड़ी सी तिरछी है, ठीक है ना, इसलिए ये जो मेजरमेंट है ये ऐसा निकल रहा है, नहीं तो ये आपका थोड़ा डिफरेंट निकलता। चलिए अच्छा एक और चीज़, प्रोटेक्टर हमेशा सीधा होना चाहिए, इस चीज़ को आपको बहुत ही गौर से अप्लाई करना है। प्रोटेक्टर को हमेशा सीधा रखना। अगर प्रोटेक्टर को आपने आड़ा टेढ़ा कर दिया, जैसे कि इस इमेज में तिरछा हो गया है, तो आपकी मेजरमेंट भी तिरछी ही निकलेगी, ठीक। तो इसको हमेशा आप सीधा रखना। अब इसमें मैंने क्योंकि इमेज लगाई है तो इसमें थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है, ठीक है। चलो फिलहाल इधर का निकाल लेते हैं। तो ये मेरा जीरो है, जीरो नीचे वाली पट्टी पे, तो नीचे वाली पट्टी के नंबर देखने हैं। तो भाई नीचे देखो ये क्या है, ये है मेरा 100, ठीक। और ये क्या हो गया, 101, 102, किस पे आ रहा है ये, 102 पे आ रहा है। तो ये लो इसका भी निकल आया है कि नहीं, 102 और 78 इन दोनों का निकल आया। चलो अब हम लोग इन दोनों के निकाल लेते हैं, तो पहले इस वाले के निकाल लेते हैं। तो जीरो मेरा किधर है, ये है ऊपर वाली पट्टी में। तो निकाल लो कितना डिग्रीज हुआ, निकाल लो कितना डिग्रीज हुआ। देखो सेम चीज़ जो उसमें थी वही चीज़ में भी, इसमें भी थोड़ा प्रोटेक्टर क्या है हिला हुआ है, इसलिए आप देख रहे हो कि ये सौ से थोड़ा सा क्या है आगे आ गया है, बट ये आएगा एग्जैक्टली सौ पर। कितना आएगा, सौ पर आएगा ये। तो सौ डिग्री हो गया यहाँ से, ठीक है। और यहाँ देख लो तो जीरो किधर नीचे वाली पट्टी में है और नीचे वाली पट्टी पे क्या आ रहा है, अस्सी पे आ रहा है, तो ये हो गया अस्सी डिग्री इधर से, तो सौ डिग्री ये अस्सी डिग्री है, ठीक। चलो अभी जो लास्ट वाला है इसके पे आते हैं। तो भाई यहाँ पे प्रोटेक्टर आपका लगा हुआ है, पहले इधर का एंगल निकाल लेते हैं। तो जीरो ऊपर वाली पट्टी पे, तो ऊपर वाली पट्टी के नंबर दिखे जाएंगे। तो भाई देख लो, तो ये है मेरा सौ, ये हो गया मेरा एक सौ पाँच और ये एक सौ छः, एक सौ सात, कितना है एक सौ सात डिग्री। इधर निकाल लेते हैं, जीरो क्या है नीचे वाली पट्टी पे, तो उसके हिसाब से नंबर निकालो। तो ये है मेरा सेवेंटी वन, सेवेंटी टू और सेवेंटी थ्री, ठीक है। चलो तो ये हो गया इस सभी का आंसर। तो नेक्स्ट है इसमें मेरा क्वेश्चन नंबर टू, क्या कह रहा है, use a protractor to draw angles having the following degrees measures. देखिए अब ये कह रहे हैं कि प्रोटेक्टर का यूज़ करके आपको इन एंगल्स को ड्रॉ करना है। तो चलो दोस्तों सीधे चल के हम लोग इन एंगल्स को ड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग इन एंगल्स को बनाना शुरू करते हैं। तो पहले हम लोग एक सौ दस डिग्री का एंगल बनाएंगे। इसके लिए आपको प्रोटेक्टर लेना है और फिर एक स्ट्रेट लाइन खींच लेनी है, कहीं पे भी आप खींच सकते हो। ये हो गई स्ट्रेट लाइन। अब इस स्ट्रेट लाइन के किसी भी कोने पे आपको एक पॉइंट बना के इसको थोड़ा मोटा कर लेना है। चलो इस साइड कर लेते हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस प्रोटेक्टर को इस लाइन के ऊपर एकदम सीधा रखना है और ये जो आपने डॉट बनाया है ना, इसको प्रोटेक्टर की आई पे मैच कर दो ऐसे, ठीक है। हो गया ना, हल्का सा ऊपर, अब ठीक है, अब एकदम सही हो गया। अच्छा मुझे एक सौ दस डिग्री करना था, तो अब यहाँ से एक सौ दस डिग्री देख लेते हैं। तो ज़ीरो किस साइड है, ज़ीरो मेरा इस साइड है, मतलब मुझे नीचे वाले नंबर्स देखने हैं। चलो नीचे वाले में हम लोग एक सौ दस ढूंढ लेते हैं। तो भाई नीचे वाले में एक सौ दस ढूंढ लीजिए, कहाँ पे है, ये रहा, कहाँ पे है, ये रहा, ठीक है। यहाँ पे ऐसे डॉट बना लो। अब प्रोटेक्टर को हटाओ और इस डॉट से यहाँ के डॉट तक एक लाइन खींच लो, ठीक। और ये बन के तैयार हो गया आपका एक सौ दस डिग्री का एंगल, ठीक है। बहुत ज़्यादा इजी होता है। चलो अब बी वाला चालीस डिग्री हम लोग बना लेते हैं। तो इसके लिए भी हमें सेम चीज़ करनी है। लाइन खींच लीजिए आप पहले तो एक स्ट्रेट, ये हमारी लाइन हो गई। कोई भी साइड लीजिए, चलिए इस बार यहाँ पे डॉट कर लेते हैं, तो ये मेरा डॉट हो गया। अब हमको सेम चीज़ यहाँ पे भी करनी है। लाइन को नीचे वाले से मिलाओ और डॉट को इस पर रख दो, तो ये हो गया हमारा। और अब देखो ज़ीरो किधर है, इसको थोड़ा सा ऊपर कर लो, अब ठीक है। ज़ीरो किधर है, ज़ीरो है मेरा इधर ऊपर वाली पट्टी पे, मतलब मुझे ऊपर वाले नंबर्स देखने हैं। तो यहाँ पे चालीस डिग्री देख लो, तो वही चालीस किधर है, ये रहा चालीस। यहाँ पे ऐसे एक और डॉट बना लीजिए और आप इन दोनों ही डॉट्स को आप आपस में मिला दीजिए, ये और ये, ठीक है।
चलो तो ये मिल गया। ये देखो थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, ये इधर कहीं ना आना चाहिए था। चलिए फिलहाल ये 40 डिग्री है, तो यहाँ पे ये बन के तैयार हो गया हमारा 40 डिग्री। ठीक, चलो नेक्स्ट है हमारा 75 डिग्रीज, लिख देते हैं। ये है मेरा ए, ये है मेरा बी। अब बारी है 75 डिग्रीज यानी कि सी वाले की। तो इसके लिए भी हमें सेम चीज़ ही करनी है, आपको एक स्ट्रेट लाइन ले लेनी है। तो कहीं पे भी आप एक स्ट्रेट लाइन ले लीजिए, ये हो गया हमारा स्ट्रेट लाइन, डॉट बना लो, यहाँ पे ले लेते हैं। अब सेम चीज़ आपको करनी है, इसको नीचे वाली लाइन से मिलाओ और डॉट को प्रोटेक्टर की आई पे रखो इस तरीके से। अब देखो ज़ीरो किधर है, ज़ीरो है नीचे वाली पट्टी पे, मतलब मुझे नीचे वाले पर 75 देखना है। तो भाई 75 किधर होगा, 70 और 80 के बीच में होगा। तो 70 और 80 के बीच में 75 यहाँ ऐसे बीच में जाएगा। ठीक है, चलो बना लेते हैं। तो ये इस पर रख लो, ध्यान से इधर ज़्यादा मत लेके जाना क्योंकि ये मेरा फिगर है ना, तो यहाँ छोटी कर लो, ऐसे छोटी सी लाइन बना लो। हो गया 75 डिग्रीज। ठीक, चलो नेक्स्ट है मेरा डी 112 डिग्रीज का। तो चलिए इसको भी बना लेते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे ये मैंने लाइन खींच ली है, यहाँ पे डॉट भी ले लिया है। अब रखते हैं प्रोटेक्टर को, इसके नीचे वाली लाइन को इससे मिलाते हैं और ये जो डॉट है इसको आई पे रखते हैं। ठीक, अच्छा ज़ीरो देखो किधर है, ज़ीरो मेरा इधर ऊपर वाली पट्टी पे है, मतलब मुझे ऊपर वाले नंबर लेने हैं, तो मुझे ऊपर 112 लेना है। तो भाई 112 ले लो, ये हो गया 110, 111 और ये हो गया 112। ठीक है, ये हो गया 112। अब बस हमको लाइन खींच लेनी है। तो ये आपका बनके तैयार हो गया 112 डिग्रीज। कितना हो गया, 112 डिग्रीज। नेक्स्ट है मेरा ई वाला जो कि है 134 डिग्रीज। तो चलो भाई इसको भी बना लेते हैं। इसको बनाने के लिए भी हमको सेम चीज़ करनी है, पहले तो एक लाइन खींच लेनी है, तो ये बन गई हमारी लाइन। फिर इन दोनों में किसी भी एक साइड को चुन के उस पर डॉट बना देना है, ये बना दिया मैंने डॉट। अब इस लाइन को नीचे वाले से मिलाओ और डॉट को इसकी आई पे रख दो। ठीक है, अब देखो ज़ीरो किधर है, ज़ीरो इधर है ऊपर वाली पट्टी पे, मतलब मुझे अब ऊपर में क्या देखना है, 134 डिग्रीज देखना है। तो वही देख लेते हैं फटाफट। तो ऊपर देखो 130 कहाँ पे है, ये रुको ये हिल जा रहा है बार बार, अब सही है, अब ठीक है। तो ऊपर 130 कहाँ पे, ये रहा मेरा 130 और मैं 34 करना है, तो 31, 32, 33 और ये हो गया मेरा 34 डिग्रीज। ठीक है, चलो अब यहाँ से लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो इस पे इसको रखो, इससे मिलाओ, ठीक, और ये लाइन खींच दीजिए, ये लीजिए आपका 134 डिग्रीज का एंगल बनके रेडी हो गया, 134 डिग्रीज।
ठीक है, चलो तो ये हो गया मेरा क्वेश्चन नंबर टू। नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर थ्री, क्या कह रहा है? Draw an angle whose degree measure is the same as the angle given below. बहुत आसान है क्वेश्चन, ये कह रहा है कि आपको एक ऐसा एंगल ड्रॉ करना होगा जिसका जो डिग्री मेजर है, यानी जिसका ये, ये जो कोण है, ये आपके ये जो फोटो में दिया हुआ एंगल है इसके बराबर होना चाहिए। तो पहले तो हम मेजर करके निकाल लेते हैं कि ये कितने डिग्रीज का है, उसके बाद में उतने ही डिग्री का हम लोग एक एंगल बना लेंगे। तो चलो भाई पहले इसको मेजर कर लिया जाए। तो इसके इमेज ये रही, ठीक है। चलो तो ये इसमें प्रोटेक्टर लगा हुआ है भाई, ज़ीरो ये ऊपर वाली पट्टी पर है, तो आ, निकाल लो कितना, ये हो गया पंद्रह, ये हो गया सोलह, तो ये मेरा एक सौ सोलह डिग्रीज का आ रहा है। कितना आ रहा है? एक सौ सोलह, यानी वन हंड्रेड सिक्सटीन डिग्रीज का ये मेरा आ रहा है। अब हमको एक सौ सोलह डिग्री का ही एंगल बनाना है, तो चलिए एक सौ सोलह डिग्री का एंगल हम लोग बना लेते हैं। तो चलिए दोस्तों अब एक सौ सोलह डिग्री यानी वन हंड्रेड सिक्सटीन डिग्रीज का हम लोग एंगल बना लेते हैं, ठीक है। तो इसके लिए भी हमको वही करना है जो हमने क्वेश्चन टू में करा था। एक लाइन खींच लो, ठीक, दोनों में से कोई भी एक साइड चुन लो। चलो इसको चुन लेते हैं, यहाँ पे डॉट बना दीजिए। अब इस लाइन को आपको नीचे लाइन के सीध में रखना है इस तरीके से, और जो ये डॉट है इसको प्रोटेक्टर की आई पे रख देना है। अब देखो ज़ीरो किधर है, ज़ीरो मेरा इस साइड है नीचे। तो अब मुझे क्या करना है, यहाँ से एक सौ सोलह डिग्रीज लेना है। तो भाई एक सौ सोलह किधर पंद्रह के बाद में होगा, तो ये हो गया एक सौ दस, ये हो गया एक सौ पंद्रह और ये हो गया मेरा एक सौ सोलह, ठीक है, ये हो गया मेरा एक सौ सोलह। चलो अब अपने ये इसको हटा लो और सीधी लाइन खींच लो, यहाँ से, यहाँ से ऐसे खींच लो। तो ये बनके तैयार हो गया मेरा एक सौ सोलह डिग्री का एंगल, ठीक। चलो ये हो गया मेरा क्वेश्चन नंबर थ्री। तो ये तो हो गई मेरी ये वाली एक्सरसाइज कंप्लीट। अब इसके बाद में हम लोग types of angles and their measure को एक बार फिर से पढ़ने वाले हैं। तो देखो इससे पहले हम लोग ने अक्यूट एंगल, ऑब्ट्यूज एंगल और स्ट्रेट एंगल पढ़ लिए थे, साथ में राइट एंगल भी हम लोग ने पढ़ लिए थे। हमको पता है स्ट्रेट एंगल कौन सा होता है जो कि एक सौ अस्सी डिग्री का होता है, राइट एंगल कौन सा होता है जो कि नब्बे डिग्री का होता है, अक्यूट एंगल कौन सा होता है जो कि नब्बे डिग्री से कम होता है, और ऑब्ट्यूज एंगल क्या होता है जो कि मेरा नब्बे डिग्री से ज़्यादा लेकिन एक सौ अस्सी डिग्री से कम होता है, ठीक है। हम लोगों ने ये चीज़ें क्या है अभी आ, कुछ ही मतलब पार्ट टू या थ्री में किसी में हम लोगों ने पढ़ी थी, ठीक। इसी चीज़ को हम लोग इसमें फिर से पढ़ने वाले हैं। तो भाई पहले मेरा क्या है, पहले मेरा अक्यूट एंगल। तो अक्यूट एंगल कौन सा एंगल होता है? Angles that are smaller than the right angle that is less than ninety degrees and Are greater than zero degrees are called acute angle. क्या कह रहा है? अक्यूट एंगल्स वो एंगल्स होते हैं जो कि राइट एंगल यानी कि 90 डिग्री से कम हो लेकिन शून्य यानी कि 0 डिग्री से ज़्यादा हो, तो इनको हम लोग अक्यूट एंगल कहते हैं। मतलब मोटे मोटे तौर पे क्या भाई 90 डिग्री से कोई भी कम एंगल है, भले 89 ही क्यों ना हो, तो वो क्या होगा, वो होगा अक्यूट एंगल। ठीक, ये मेरे कुछ अक्यूट एंगल के एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं। ये 40 डिग्री का, ये 50 डिग्री का, ये 75 डिग्री का, ये सारे क्या हैं, ये सारे हैं अक्यूट एंगल। नेक्स्ट है मेरा ऑब्ट्यूस एंगल। तो भाई ऑब्ट्यूस एंगल भी मैंने आपको पढ़ा रखा है। ये क्या होते हैं, राइट एंगल यानी कि 90 डिग्री से ज़्यादा होते हैं, लेकिन स्ट्रेट एंगल यानी कि 180 डिग्री से कम होते हैं। अब अगर मैं इमेज की बात करूं तो ये भाई मेरा 90 डिग्री होता है और ये होता है मेरा क्या, 80 डिग्री। मतलब वो एंगल जो कि इस बीच में आते हैं वो मेरे क्या होते हैं, ऑब्ट्यूज होते हैं। वो क्या होते हैं, वो होते हैं ऑब्ट्यूज। ठीक है, Obtuse angles, angles that are greater than the right angle and less than the straight angle, that is greater than 90 degrees and less than 180 degrees are called obtuse angles. यही कह रहा है कि भाई ऑब्ट्यूज एंगल्स वो एंगल्स होते हैं जो कि राइट एंगल से तो बड़े हों लेकिन स्ट्रेट एंगल से छोटे, मतलब कि 90 से तो ज़्यादा हों लेकिन एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी डिग्री से कम, ये मेरे ऑब्ट्यूज एंगल्स होते हैं। और ये मेरे कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं, जैसे कि 110 डिग्री, ये 90 से 180 के बीच में आता है, ये मेरा ऑब्ट्यूज। 130 डिग्री, ये भी 90 से क्या है, ज़्यादा है लेकिन 180 से कम, तो ये भी हो गया ऑब्ट्यूज। ठीक है दोस्तों, चलो नेक्स्ट है मेरा रिफ्लेक्स एंगल। अब रिफ्लेक्स एंगल क्या होता है, देखो रिफ्लेक्स एंगल ये मेरे वो एंगल्स होते हैं जो कि 180 डिग्री से ज़्यादा हों। ठीक है ना, अभी तक हम लोगों ने क्या क्या पढ़ लिया है, हम लोगों ने भैया पढ़ लिया है हमारा straight angle, right angle, acute और ऑब्ट्यूस। अब हम लोग रिफ्लेक्स पढ़ रहे हैं। रिफ्लेक्स क्या होता है, जो कि मेरे स्ट्रेट एंगल यानी कि 180 डिग्री से ज़्यादा हो। अब वो कैसे हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। देखो क्या मेरा स्ट्रेट एंगल ये होता है, होता है कि नहीं होता है। अब अगर मैं इसको ज़्यादा करूँगा तो मुझे इधर या इधर कहीं से इसको बढ़ाना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा कि नहीं बढ़ाना पड़ेगा। जैसे कि अगर मैं ऐसा एंगल बनाता हूँ ये वाला, तो आपको पता है भाई यहाँ से लेके यहाँ तक तो कितना हो गया, 180 डिग्री का हो गया, है कि नहीं। यहाँ से लेके यहाँ तक कितना हो गया, 180 डिग्री सबका हो गया। लेकिन अब मैंने क्या कर दिया, इसको 180 डिग्री से बढ़ा दिया है, तो ये मेरा क्या हो गया, रिफ्लेक्स एंगल। कौन सा हो गया, रिफ्लेक्स एंगल। तो रिफ्लेक्स एंगल मेरे क्या होते हैं, जो कि 180 डिग्री से ज़्यादा और 360 डिग्री से कम। अब 360 डिग्री क्या होता है, देखो अगर मैं कोई एंगल ऐसे बनाता हूँ गोले में, जो एंगल यहाँ से शुरू होकर यहीं पे ख़त्म हो गया, तो इसको पता है हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं कंप्लीट एंगल। क्या बोलते हैं? कंप्लीट एंगल। और ये होता है 360 डिग्री का। कितना होता है? ये होता है मेरा 360 डिग्री का। इसको हम लोग बोलते हैं कंप्लीट एंगल। और वो एंगल्स जो कि आपके 180 से तो ज़्यादा हों लेकिन कंप्लीट एंगल यानी कि 360 से कम हो, वो मेरे क्या होते हैं? वो होते हैं मेरे रिफ्लेक्स एंगल। कौन से एंगल होते हैं? वो होते हैं मेरे रिफ्लेक्स एंगल। समझे कि नहीं समझे? समझे? जैसे कि ये देखो दो एग्जाम्पल्स, यहाँ पे देखो, अगर मैं ऐसे लाइन खींच देता तो ये हो जाता है स्ट्रेट। क्या ये मेरा स्ट्रेट से ज़्यादा है? बिल्कुल ज़्यादा है, तो ये हो गया रिफ्लेक्स। यहाँ देख लो, अगर मैं ऐसे लाइन खींच देता हूँ तो ये मेरा क्या हो जाता है, ऐसे स्ट्रेट हो जाता है, लेकिन क्या ये स्ट्रेट से ज़्यादा है, है ना, तो ये हो गया रिफ्लेक्स एंगल। तो समझ गए रिफ्लेक्स एंगल क्या होते हैं? रिफ्लेक्स एंगल वो होते हैं जो कि मेरे 180 से तो ज़्यादा हों लेकिन 360 से कम। 360 का मतलब ऐसे एंगल से जो ऐसे सर्कल बनाए, ठीक। चलो तो ये तो हो गया रिफ्लेक्स एंगल। अब हम लोग इसका फिगर इट आउट पढ़ लेते हैं। क्या कह रहा है इसका question number one, in each of the below grids join A to the other grid point in the figure by a straight line to get A an acute angle. देखो ये क्वेश्चन मेरा बहुत ही ज़्यादा इजी है, ठीक है ना। ऐसा क्वेश्चन हम लोग पहले भी कर चुके हैं, ठीक। तो इसमें यही कह रहा है आपको क्या करना है, आपको जो ये ग्रिड दे रखी है उसमें आपको ए पॉइंट, ए पॉइंट आप किसी को भी ले सकते हो, इसको ले लो, इसको ले लो, आपकी इच्छा, ठीक है। आपको ए पॉइंट को ऐसे ज्वाइन करना है कि क्या बन जाए, अक्यूट एंगल बन जाए, ठीक। आपको पता है अक्यूट एंगल क्या होता है, 90 डिग्री से कम। 90 डिग्री के एंगल कौन होते हैं, जो कि ऐसे एल शेप बनाते हैं। मतलब आपको कोई एक ऐसा एंगल, अ, इसमें बनाना है जो कि क्या हो, इसके इसके बीच में हो। तो ये लो जी, ये इसके बीच में ऐसे इन्होंने एक बना दिया है और ये बन गया अक्यूट एंगल, ठीक है। चलो सेम चीज़ मुझे इसमें भी करनी है, मुझे इसमें भी क्या बनाना है, अक्यूट एंगल बनाना है। तो चलो एक काम करते हैं, इस लाइन को ना ऐसे जोड़ देते हैं और ये मेरा 90 डिग्री से कम अक्यूट एंगल बन गया, ठीक है। क्योंकि अगर इसका एल शेप होता तो ऐसे बनता कि नहीं बनता, बनता, और ये बन गया अक्यूट एंगल, है कि नहीं। चलो बी एन ऑब्ट्यूस एंगल। अब मुझे ऑब्ट्यूस एंगल बनाना है, तो भाई आपको पता है ऑब्ट्यूस एंगल क्या होता है, 90 से ज़्यादा 180 से कम। 90 मेरा क्या होगा, एल शेप ये वाला, और 180 क्या होगा, ये ऐसे स्ट्रेट लाइन ये वाली, मतलब इसके बीच में कोई मेरा एंगल बनना चाहिए। तो चलो ये बना लेते हैं और ये बन गया मेरा क्या, ऑब्ट्यूस एंगल, ठीक। सेम चीज़ मुझे इसमें भी करनी है भाई, 90 से ज़्यादा 90 मेरा एल शेप ऐसे बनता है और 180 यानी कि स्ट्रेट लाइन ऐसे बनता है। तो इसमें आप ऐसे एक एंगल बना लो और ये बन के तैयार हो गया मेरा क्या, ऑब्ट्यूस एंगल, ठीक है ना। चलो अब आते हैं रिफ्लेक्स एंगल पे। तो रिफ्लेक्स एंगल आपका क्या होता है, 180 डिग्री से ज़्यादा, 180 डिग्री यानी कि स्ट्रेट लाइन ये वाली। अब इससे ज़्यादा यानी कि इसके नीचे कहीं पे भी कोई भी लाइन निकाल दो। तो चलो एक ये बना दिया हमने, ठीक। सेम चीज़ इसमें भाई 180 ये हो गया मेरा, और एक इसमें हमने ये निकाल दिया, ठीक है, ये दोनों क्या है, ये दोनों है रिफ्लेक्स एंगल, जो मेरे 180 से ज़्यादा और 360 यानी कि पूरे गोले से कम है। चलो नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर टू, क्या कह रहा है, use a protractor to find the measure of each angle. Protractor का यूज करके आपको हर एंगल का मेजर यानी कि माप निकालना होगा। Then classify each angle as acute, obtuse, right और रिफ्लेक्स। फिर आपको बताना होगा हर एक एंगल कि भाई कौन सा अक्यूट है, कौन सा ऑब्ट्यूस है, कौन सा राइट है, कौन सा रिफ्लेक्स है। तो देखो एक चीज़ मैं आपको भी बता देता हूँ कि इस फिगर में राइट एंगल तो नहीं है, ठीक है। राइट एंगल कैसे होता है, ऐसे एल शेप का, वो आप देख के ही बता दो कि हाँ भैया राइट एंगल है। क्या आपका इसमें कोई एल शेप दिख भी रहा है? ये दिख रहा है, लेकिन ये क्या है, थोड़ा तिरछा है। ये देखो ये मेरा क्या है, थोड़ा तिरछा, ये नब्बे से ज़्यादा है, सीधी सी बात, नब्बे मेरा यहाँ कहीं ऐसे निकलता है, बट ये ज़्यादा है, मतलब राइट एंगल तो इसमें नहीं है, बाकी सब है। तो चलो निकालना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मुझको पी टी आर निकालना है, तो पी ये है, टी ये है, आर ये है। पी टी आर मुझे ये वाला एंगल निकालना है, पी टी क्यू मुझे पी टी क्यू यानी ये वाला एंगल निकालना है, पी टी डब्ल्यू यानी कि ये वाला एंगल निकालना है, और डब्ल्यू टी पी यानी कि मुझे ये वाला, ये बाहर से भी एंगल निकालना है। तो चलो भाई निकालना स्टार्ट करते हैं। तो इसमें भी प्रोटेक्टर लगाना पड़ेगा और इसकी प्रोटेक्टर लगी इमेज ये रही आपकी, ठीक है ना। तो चलो सबसे पहले हम लोग निकाल लेते हैं इसमें, आम, कौन सा निकाल लें, चलो ये निकाल लेते हैं सबसे बड़ा वाला हमारा पी टी डब्ल्यू सी वाला निकाल लेते हैं। तो भाई पी टी डब्ल्यू, ये डब्ल्यू पर मैंने ऐसे इस प्रोटेक्टर को सेट कर दिया है, जीरो है नीचे वाली पट्टी पर, आप देख सकते हो प्रोटेक्टर की जो आई है वो इसके वर्टेक्स पर सेट है, सब कुछ सही से लगा हुआ है। अब चलो निकाल लेते हैं। तो ये आपका कितना निकला है, ये हो गया आपका सौ, जीरो किधर है नीचे वाली पट्टी पे, मतलब मुझे नीचे वाली पट्टी के नंबर लेने हैं, तो ये हो गया सौ डिग्रीज। और ये आपका एक सौ पाँच से थोड़ा पहले है, यानी कि ये आ रहा है मेरा एक सौ चार पर, कितना आ रहा है एक सौ चार डिग्रीज पर, ठीक है। तो पी टी डब्ल्यू क्या हो गया, पी टी डब्ल्यू हो गया मेरा एक सौ चार डिग्रीज। अच्छा एक चीज़ मैंने आपको पहले भी बताई है, फिर से बता रहा हूँ कि यहाँ पे मैं इमेज पर एक दूसरे प्रोटेक्टर की इमेज लगा के मेजरमेंट निकाल रहा हूँ, तो थोड़ी आगे पीछे ऊपर नीचे मेजरमेंट एक्चुअल से हो सकती है, ठीक। अगर आप बुक या कॉपी में प्रोटेक्टर से मेजरमेंट निकालते हो और वो थोड़ी डिफरेंट निकलती है तो परेशान मत होना, ज़रूरी नहीं कि वो गलत हो। ये क्या है भाई, इमेज की वजह से मेरी मेजरमेंट भी गलत हो सकती है, ठीक है ना। तो थोड़ा ध्यान से आप लोग बुक कॉपी पर मेजरमेंट निकालिएगा। चलिए फिलहाल मेरा पी टी डब्ल्यू कितना, कितना निकला है, ये निकला है एक सौ चार डिग्री। चलो अब हम लोग हमारे नेक्स्ट को निकाल लेते हैं, जो कि है मेरा पी टी क्यू यानी ये वाला एंगल, ठीक है। तो इसको टी क्यू पे मैंने ऐसे सेट कर दिया है बढ़िया से, और इधर आप देख सकते हो ये मेरा कितना है, जीरो किधर नीचे वाली पट्टी पे, मतलब नीचे वाली पट्टी के नंबर लूंगा, तो ये आ रहा है कितना साठ डिग्री पर। कितना आ रहा है, ये आ रहा है साठ डिग्री, यानी कि ये हो गया मेरा सिक्सटी डिग्री। कितना डिग्रीज हो गया, ये हो गया मेरा सिक्सटी डिग्रीज, यानी कि पी टी क्यू हो गया मेरा सिक्सटी डिग्रीज का।
ठीक, चलो ये है मेरी नेक्स्ट प्रोटेक्टर वाली इमेज और इसमें हम लोग निकाल रहे हैं पी टी आर पहला वाला। तो भाई इसको टी और आर पे इस तरीके से सेट कर दिया है, जीरो डिग्री वाली लाइन इस पर सेट है, ये प्रोटेक्टर की आई वर्टेक्स के ऊपर इधर सेट है। आप चलो मेजरमेंट निकाल लेते हैं। तो ये आपका कितना निकल आया, नीचे वाली पट्टी पे जीरो है तो उसके ही नंबर देखेंगे तो ये आपका आ रहा है तीस डिग्री पर। कितना हो गया, तीस डिग्री पर। ठीक है, तो ये है तीस डिग्री। ठीक, ये आपका था कितना, आ, ये वाला बीच वाला कितना था, देखो एक सेकंड एक सेकंड, ये था 104 डिग्री का बड़ा वाला, ये था मेरा 104 डिग्री का। ठीक है, इसके बाद में ये जो मेरा था ये था मेरा 60 डिग्रीज का। ठीक, ये थोड़ा आ, हिल गया है मतलब आगे पीछे उसकी वजह से, और ये था मेरा 30 डिग्रीज का। ठीक, चलो अब हमको सबसे बड़ा वाला यानी कि जो रिफ्लेक्स वाला एंगल है ना, डब्ल्यू टी पी यानी ये वाला, इसको निकालना है। किसको निकालना है, इसको निकालना है। अब देखो इसको ना निकालने का एक बहुत ही इजी तरीका है, उसमें आपको प्रोटेक्टर की यूज़ करने की भी ज़रूरत नहीं है। हमको पता है कि यहाँ पे एंगल कहीं ना कहीं इस पूरे गोले का निकाला जा रहा है, पूरा गोला होता है 360 डिग्री का। क्या मैं इतने डिग्रीज निकाल चुका हूँ, क्या मैं इतने डिग्रीज निकाल चुका हूँ, निकाल चुका हूँ ना। तो अगर मैं 360 में से इतना हटा देता हूँ तो बताओ क्या इतना हिस्सा बचेगा, बताओ क्या इतना हिस्सा बचेगा? अगर मैं इतना हिस्सा हटा देता हूँ तो क्या इतना हिस्सा बचेगा, नहीं बचेगा, बचेगा ना। तो यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे मैं एक काम कर सकता हूँ। वो काम ये है कि आपने ये जो इतना निकाला है ना, इस पूरे का टोटल करो और 360 डिग्री से माइनस कर दो, पता चल जाएगा बिना प्रोटेक्टर लगाए कि ये कितना है। और नहीं तो चाहो तो आप प्रोटेक्टर की मदद से भी इसको सॉल्व कर सकते हो। उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस इस लाइन को क्या कर लेना है, ऐसे कंप्लीट कर लेना है। ठीक, तो इतना तो हो जाएगा 180 डिग्री का। ठीक है, उसके बाद 180 के यहाँ पे रख के, ठीक, यहाँ पे ऐसे रख के प्रोटेक्टर को निकाल लो कि ये कितना डिग्री का हो गया, और जितना भी आंसर आए ना उसको आप 180 से ऐड कर देना, आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। एक तरीका तो ये हो गया। ठीक, मतलब मैंने आपको दो तरीके बता दिए हैं, एक तो माइनस वाला है, इस पूरे को जोड़ो और 360 से माइनस कर दो, पता चल जाएगा ये कितना है। दूसरा तरीका क्या है कि भाई यहाँ पे ऐसे स्ट्रेट लाइन खींच लो, ठीक, इतना हो गया 180 डिग्री। अब प्रोटेक्टर को आपको क्या करना है, उल्टा सेट करना है, यहाँ पे निकाल लो इतने के मेजरमेंट, और इतना का मेजरमेंट जितना भी आ रहा है 180 में उसको ऐड कर दो, आपका ये पूरा निकल आएगा। तो मैंने दो तरीके आपको बता दिए हैं, जो भी तरीका आपको पसंद आ रहा है इन दोनों में से उसका यूज़ करके आप इसको सॉल्व कर सकते हो। ठीक है ना। चलिए अब हम लोग इसके आगे बढ़ते हैं।
चलो अच्छा एक काम करता हूँ मैं ना आपको वो करके भी बता ही देता हूँ कितना आने वाला है। आ, चलो तो बता भी देता हूँ मैं आपको कितना आ, आने वाला है वो। तो 104 का तो ये था आपका, ठीक है, साठ का ये था आपका और 30 का ये था आपका। तीनों को ऐड कर दीजिए तो ये हो गया मेरा चार, छः, तीन, नौ और ये वन, यानी 194 तो ये हो गया। टोटल 360 डिग्री का है, इसमें से 194 को माइनस कर लेते हैं, ठीक है। तो ये मेरा जीरो है, कैरी लेगा, ये हो गया पाँच, ये हो गया दस, दस में से चार घटाओगे बचेगा छः, पाँच में से नौ जाएगा नहीं, फिर से हासिल लेगा, ये हो जाएगा दो, ये हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह में से नौ घटाओगे बचेगा छः और दो में से घटाओगे बचेगा एक, यानी कि ये मेरा कितना, ये मेरा 166 डिग्रीज निकलने वाला है इसके हिसाब से। हो सकता है आप जब कॉपी पे निकालो तो आपका कुछ और निकले, 160 डिग्री भी निकल सकता है, कुछ भी निकल सकता है, ठीक है ना। तो भाई कॉपी पर थोड़ा ध्यान से निकालिएगा आप, कॉपी बुक पर थोड़ा ध्यान से निकालिएगा आप। चलिए तो इसके बाद में अब हम लोग नेक्स्ट जो एक्स की एक्सरसाइज है, फिगर इट आउट है, उसको करने वाले हैं। तो चलो भाई कर लेते हैं। तो इसका क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है, draw angles with the following degree measure, यानी कि मुझे इन जो डिग्री मेजर्स दे रखे हैं इनका एंगल बनाना है। तो चलो दोस्तों फिर से हम लोग हमारे उस पर मतलब कॉपी पर वापस चलते हैं और इनको भी ड्रॉ कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों इन एंगल्स को भी ड्रॉ कर लेते हैं। तो जो पहला एंगल मुझको ड्रॉ करना है वो है 140 डिग्रीज़ का, ठीक है। इसको हम लोग अभी तक जैसे ड्रॉ करते आए हैं वैसे ही ड्रॉ करेंगे। प्रोटेक्टर ले लिया, लाइन खींच ली स्ट्रेट। अब इस लाइन के दोनों में से किसी भी साइड को आपको लेना है, तो चलो इस साइड को लेते हैं। ये हो गया यहाँ पे डॉट, ठीक है। चलो अब यहाँ पे मुझे रखना है प्रोटेक्टर को और इसकी आई को, तो ये सीधे हमने इसको कर लिया अच्छे से सेट, ठीक। चलो अब ज़ीरो देखो किधर है, ज़ीरो मेरा नीचे वाली पट्टी पे है, मतलब मुझे नीचे के नंबर देखने हैं। तो भाई इसमें 140 डिग्री ढूंढ लीजिए। तो कहाँ पे 140, नीचे की पट्टी में है 140 डिग्री यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे डॉट बना लो। अब इसको हटाओ और दोनों लाइनों को, मतलब दोनों डॉट्स को आपस में कनेक्ट कर दो, थोड़ा सा पीछे, अब ठीक है। और ये बनके तैयार है हमारा 140 डिग्री का एंगल, ठीक। चलो अब बी वाला कर लेते हैं। तो बी कितना है, बी है मेरा 82 डिग्रीज का। तो चलो भाई 82 डिग्रीज बना लिया जाए। तो इसके लिए भी हमको सेम चीज़ करनी है। पहले तो लाइन ड्रॉ कर लेनी है, तो ये हमारी लाइन बन के तैयार हो गई है। दोनों में से कोई भी साइड ले लो, चलो इस बार ये वाली साइड लेते हैं, ठीक। यहाँ पे डॉट बन गया है। अब प्रोटेक्टर को इसके ऊपर सेट कर दीजिए आप। तो ये हमारा प्रोटेक्टर भी इसके ऊपर क्या हो चुका है, सेट हो चुका है ठीक से, ठीक है। तो अब देखो ज़ीरो किधर है, ऊपर वाली पट्टी पे, मतलब मुझे ऊपर वाले नंबर्स देखने हैं। तो भाई ऊपर वाली पट्टी से आप लोग अब देख लीजिए कितना, 82 डिग्रीज। तो 82 डिग्रीज देख लेते हैं भाई। तो 80 डिग्री कहाँ पे है, ये है 80 डिग्री, ये हो गया 81 और ये हो गया 82, ठीक है, ये हो गया 82। चलो तो अब हम लाइन खींच लेते हैं। यहाँ पे थोड़ा बना हुआ है तो थोड़ा छोड़ के यहाँ से लाइन खींच लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और ये बन के तैयार हो चुका है आपका 82 डिग्रीज। कितना हो गया? 82 डिग्रीज। ठीक, चलो अब नेक्स्ट कर लेते हैं सी वाला। सी वाला कितना है मेरा? 195 डिग्रीज। देखो अब ये कितना है? 195 डिग्रीज, जो कि मेरा 180 डिग्री से ज़्यादा होता है। प्रोटेक्टर के अंदर मेरे कितने नंबर हैं? प्रोटेक्टर के अंदर मेरा 180 डिग्री तक ही नंबर है। ठीक है, मतलब मैं प्रोटेक्टर से डायरेक्टली तो 195 नहीं बना सकता हूँ। तो अब क्या इसको छोड़ देंगे? नहीं, इसको भी हम बनाएंगे। तो इसको कैसे बनाएंगे? इसको भी हम बनाएंगे जिस तरीके से हम नॉर्मली बनाते आए हैं वैसे ही बनाएंगे, लेकिन इसके बनाने के तरीके में ना थोड़ा सा डिफरेंस होता है। पहले तो क्या कर लो, पहले एक सीधी लाइन बना लो। ठीक है, पहले सीधी लाइन या छोटी लाइन जैसे चाहे आप बना लो। ठीक, ये वाली लाइन में काम करना है, इसको ना पेंसिल से बना लेना पेन की जगह पे, क्योंकि इसमें आपको थोड़ा मिटाना पड़ सकता है। ठीक है, चलो तो सीधी लाइन ये आपकी बन के तैयार हो गई। ठीक है ना, अब आपको क्या करना है, अब आपको प्रोटेक्टर लेना है और अब इस प्रोटेक्टर को उल्टा रखना है। ठीक है, अब उल्टा रखने को मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि देखो अगर मैं इस लाइन को ऐसे पूरा कर देता हूँ तो यहाँ पे ये 180 डिग्री का स्ट्रेट एंगल बन जाएगा, बन जाएगा ना, मतलब ये सीधा मेरा कैसे बनेगा 180 डिग्री का। मुझे 195 का बनाना है। अब अगर आप 180 का आपने बना दिया है तो कितना डिग्री बचेगा, 195 में से 180 माइनस कर तो बच्चा कितना, 15 डिग्री। मतलब अगर मैं ऐसे इस लाइन को सीधा कर देता हूँ तो 180 डिग्री तो बन के तैयार हो जाएगा। मुझे और कितना 15 डिग्री का और बनाना है। तो अब यहाँ से मान लो कि मैंने ऐसे अभी इमेजिन कर लो कि यहाँ से मैंने क्या कर दिया, सीधी लाइन खींच ली तो 180 तो बन गया, बस 15 डिग्री अब इसमें और बना लो। तो चलो भाई 15 डिग्री बना लेते हैं, 15 डिग्री बना लेते हैं। ठीक है, तो मेरी सीधी लाइन कैसे ऐसी तो होके जाएगी कि नहीं जाएगी। अभी इमेजिन कर लो कि मैंने ऐसी सीधी लाइन खींच ली है और मैं ये वाली साइड ले रहा हूँ। कौन सी साइड ले रहा हूँ, ये वाली साइड ले रहा हूँ। ठीक, तो यहाँ पे लाइन तो नहीं, लेकिन अभी आपको इमेजिन कर लेना यहाँ पे। चलो अब यहाँ से 15 डिग्री देख लो, तो 10 ये हो गया, 20 ये हो गया, बीच में ये हो गया कितना 15। अब यहाँ से यहाँ तक की आपको क्या करनी है, एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। तो इस पर रख के इसको हल्का सा ऊपर कर लेते हैं। अब ठीक है, इस पर रख के ये गड़बड़ हो गया, अब ठीक है, तो इस पर रख के यहाँ से ये रुक जाओ, ये हिल जा रहा है बार बार। अब ठीक है, इस पर रख के यहाँ तक की आप लाइन बना लीजिए और ये बन के तैयार हो गया है आपका 195 डिग्रीज। कितना बन के तैयार है, 195 डिग्रीज। ठीक है, तो 180 से जो भी मेरे एंगल्स होते हैं ना उसको ऐसे ही बनाया जाता है, क्योंकि देखो ये जो मेरा प्रोटेक्टर है इसमें 180 तक के ही नंबर है, ज़्यादा नंबर को हम लोग डायरेक्टली नहीं बना सकते। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको एक सीधी लाइन खींच लेनी है। पेंसिल से बनाओगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा क्योंकि बाद में आपको मिटाना भी पड़ेगा।
तो सीधी लाइन खींच लो, उसके बाद में फिर देखो कितना और डिग्री आपको बनाना है। जैसे कि अगर मान लो ये कोई बड़ा एंगल होता, ठीक है, ये ऐसा 195 ना हो कि मान लो 200 होता, तो उस कंडीशन में मैं क्या करता, उस कंडीशन में मैं 200 माइनस वन कर लेता, तो मुझे पता चल जाता कि हाँ भैया 180 डिग्री तो बन रहा है, साथ में 20 डिग्री मुझे क्या करना है और बनाना है, ठीक है। तो उस कंडीशन में ऐसे मान लेता कि चलो ये 180 तो ये हो गया, और उसके बाद में बस मैं फिर यहाँ पे ऐसे प्रोटेक्टर रख लेता, ठीक। और फिर इसी साइड में मैं थोड़ी देर के लिए क्या करता, इमेजिन कर लेता कि ये जो लाइन है इसको मैंने इस साइड भी एक्सटेंड कर लिया है, और इधर के नंबर लेता और यहाँ से 120 पे लाके मैं क्या करता, एंगल बना देता ऐसे, और मेरा 200 डिग्री का बनके तैयार हो जाता है, ठीक। देखो ये वाले ना थोड़े कठिन होते हैं, बट ये उतने भी ज़्यादा कठिन नहीं होते, थोड़ा ध्यान से बनाओगे बन जाएगा। चलो डी पे आते हैं, ठीक है। चलो जब ये मैं डी दोनों करा दूंगा, इसके बाद में ना मैं आपको एक और एंगल अपनी तरफ से करा के दिखा दूंगा, कोई एक 270 या 280 डिग्री का बना के दिखा दूंगा, जिससे आपको ये चीज़ और अच्छे समझ में आ जाएगी। चलो फिलहाल यहाँ पे मेरा 70 डिग्रीज का बनाना, चलो भाई बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमको क्या करना है, पहले तो भाई स्ट्रेट लाइन खींच लो, ये हो गई मेरी स्ट्रेट लाइन, ठीक। फिर दोनों में से कोई एक साइड ले लो, चलो ये ले लेते हैं। अब यहाँ पे दोबारा से आप ऐसे प्रोटेक्टर रखिए, इसकी सीध में इसको ऐसे लगा दीजिए अब आप, ठीक है। अब ज़ीरो किधर है, इधर है ना, ज़ीरो किधर है, ज़ीरो है मेरा इधर। चलो अब यहाँ से 70 डिग्री ले लो, तो ज़ीरो नीचे वाली पट्टी पे 70 ये हो गया, ठीक। चलो अब दोनों को मिला दो, तो यहाँ से ऐसे मिला लीजिए और ये आपका 70 डिग्रीज का एंगल बन के तैयार हो गया। चलो लास्ट पे आते हैं, जो कि मेरा है ई, कितना, 35 डिग्रीज, 35 डिग्रीज। तो सेम चीज़ मुझे इधर भी करनी जो अभी तक मैं करता आया हूँ। स्ट्रेट लाइन खींच लीजिए अब आप, दोनों में से कोई भी एक साइड पिक कर दो, चलो ये वाला पिक कर लेते हैं, ठीक है। अब प्रोटेक्टर को लो, इसके ऊपर रखो, एकदम सीध में ऐसे लगा दो बढ़िया से, ठीक। ये बन के ये हमारा लग गया है। अब मुझे 35 लेना, अच्छा जीरो देखो किधर है, ऊपर वाली पट्टी पे, मतलब मुझे ऊपर वाली पट्टी के नंबर लेने हैं। तो भाई 30 इधर है, 40 इधर है, और ये बीच में हो गया 35, ठीक। चलो अब इसको हटाओ और दोनों को मिला दो, दोनों को ऐसे मिला दो, तो ये बन के तैयार हो गया मेरा 35 यानी कि 35 डिग्रीज, और ये मेरा क्वेश्चन हो गया कंप्लीट, ठीक है। चलो अब ऐसे ही आपको समझाने के लिए मैं अपनी तरफ से एक एंगल बना के दिखा देता हूँ, और इस बार ना हम लोग थोड़ा बड़ा एंगल लेते हैं। तो एक काम करते हैं, हम लोग ले लेते हैं, आ, कितना ले ले, चलो एक काम करते हैं 260 डिग्री का लेते हैं, कितना? 260 डिग्री का। अच्छा पहले देख लेते हैं नीचे की तरफ कितना बनाना है। तो भाई सीधी लाइन 180 का बनने वाला है। सीधी लाइन कितना बनेगा? 180 का बनेगा। मुझे 260 का बनाना है, मतलब माइनस करके निकाल लेते हैं कि नीचे कितने डिग्रीज का एंगल बनेगा। तो जीरो में से जीरो ये, ये आपका एक हो गया, ये हो गया 16, इधर बचा 8 और एक में से एक कुछ नहीं, मतलब आपको 80 डिग्री नीचे का बनाना है। यानी कि पहले तो ये मेरी स्ट्रेट लाइन आ जाएगी ऐसे, पहले तो क्या आ जाएगी मेरी एक स्ट्रेट लाइन आ जाएगी इस तरीके से, ठीक है। अब इसके बाद में आप किसी भी साइड में डॉट ले लो, इधर ले लो, इधर ले लो, आपकी इच्छा। चलो इधर ले लेते हैं। और इमेजिन कर लो कि ये लाइन मैंने ऐसे आगे बढ़ा दी और ये मेरा क्या बन गया, ये बन गया मेरा स्ट्रेट एंगल, यानी कि 180 डिग्री का। 180 का बन रखा है, मतलब मुझे 80 डिग्री का और बनाना है। तो चलो भाई बना लेते हैं। तो इसकी सीध में आप ऐसे इसको सेट कर लो, ये हो गया सेट। अब क्या करो, यहाँ से नंबर लेना स्टार्ट करो 80 डिग्री तक का। तो 80 डिग्री किधर है मेरा, इधर है, किधर है मेरा, इधर है, ठीक। तो बस अब आपको इस नंबर की सीध में, मतलब 80 डिग्री के सीध में इसको ऐसे खींच देना है और ये बन के आपका तैयार हो गया दो सौ अस्सी, सॉरी दो सौ साठ डिग्री। कितना हो गया, 260 डिग्री, ठीक है। ऐसे बनाते हैं जो 180 से ज़्यादा का होता है उसको। चलो दोस्तों, तो ये तो मेरा क्वेश्चन खत्म हो गया। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन लगा लेते हैं। नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर 2, क्या कह रहा है, estimate the size of each angle and then measure it with the protractor. क्या कह रहा है कि भाई नीचे जो मेरे एंगल्स दिए हुए हैं, पहले आपको क्या करना है, पहले तो आपको इन सभी के साइज को एस्टिमेट करना है, ठीक है। इन सभी का कितना डिग्री मेजर होगा उसको आपको एस्टिमेट यानी कि अंदाज़ा मारना कि भाई इतना इतना हो सकता है। फिर प्रोटेक्टर का यूज़ करके आपको इनकी मेजरमेंट निकालनी है, ठीक है ना दोस्तों। तो पहले तो अंदाज़ा मार लो। तो ये कितना दिख रहा है, ये भाई 45 से ज़्यादा थोड़ा 50 के आसपास दिख रहा है, ठीक। ये देखो, ये आपका ऑब्ट्यूस एंगल है, 90 से ज़्यादा जा रहा है, ठीक है। तो पहले तो आपको क्या करना है, अंदाज़ा मार लेना है। उसके बाद में आप चलिए हम लोग इनका मेजरमेंट निकाल लेते हैं। तो चलो भाई मेजरमेंट निकाल लिया जाए इसका। तो ये रहे इसके मेजरमेंट। तो चलो, तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से प्रोटेक्टर को सेट कर दिया है, ये आप लोग देख सकते हो। नीचे लाइन पे मैंने लगा दिया है, 0 डिग्री पर है और ये जो वर्टेक्स है ये प्रोटेक्टर की आई पर सेट है, ठीक। चलो अब पट्टी में 0 किधर है, ऊपर वाली पट्टी पे, तो ऊपर वाली पट्टी के नंबर देखने हैं। तो ये लाइन कहाँ जा रही है, देखो ये मेरे 40 और 50 के बीच में इधर जा रही है, ठीक। तो ये जो होती है मेरी लंबी वाली लाइनें, ये कितने की बराबर होती है, 5 के बराबर होती है। तो ये हो गया 45 डिग्री। कितना हो गया, 45, यानी 45 डिग्री, ठीक।
चलो नेक्स्ट निकाल लेते हैं। तो भाई नेक्स्ट में मैंने यहाँ पे इसको ऐसे सेट कर दिया है। जीरो मेरा किधर है, ऊपर वाली पट्टी पर है। और यहाँ पे आप देख सकते हो जो मेरा एंगल का वर्टेक्स और जो प्रोटेक्टर की आई है वो एकदम एक दूसरे के ऊपर सेट है। अब चलो भाई एंगल निकाल लिया जाए। तो ऊपर वाला मेरे को नंबर देखना है क्योंकि जीरो ऊपर वाली पट्टी पर है, तो ये मेरा किधर है, ये देखो इधर है। 160 और 170 के एकदम बीच में, यानी कि ये हो गया 165। कितना हो गया, 165 डिग्रीज का ये हो गया। चलिए सी वाला निकाल लेते हैं। तो भाई सी वाले में कोई भी दोनों लाइन चुन लेनी है, मतलब दोनों से कोई भी एक लाइन पिक कर लेनी है। तो मैंने नीचे वाली कर दी है। इसके वर्टेक्स पे प्रोटेक्टर की आई को मैंने सेट कर दिया है, बट आप देख सकते हो कि भाई इमेज में ये जो है ये थोड़ा इधर है, ठीक है ना। ये प्रोटेक्टर मेरा थोड़ा इधर है, इस वजह से मेजरमेंट जो है थोड़ी गड़बड़ आई है, नहीं तो ये मेरी कितनी, ये मेरी कितनी आनी चाहिए, ये मेरी 120 आनी चाहिए, ठीक है ना। अच्छा देखो जीरो के इधर है ऊपर वाली पट्टी पर, मतलब मुझे ऊपर वाली पट्टी लेनी है तो ये मैंने ले लिया है। और ये आ रहा है 120, क्योंकि ये आ, जो प्रोटेक्टर की आई है ये वर्टेक्स से थोड़ी सी आगे हो गई है, इसलिए मेजरमेंट भी आपको थोड़ी सी आ, पीछे की दिख रही है, ठीक। नहीं तो ये आपकी निकलेगी 180 ही, सॉरी 120 ही एग्जैक्ट। चलो डी वाला कर लेते हैं। तो डी वाले में भी आपको सेम चीज़ करनी है, दोनों में से कोई भी एक लाइन पिक कर लेनी है। उसके ऊपर सही से आपको जीरो डिग्री वाली लाइन पर जो भी आपने लाइन पिक करी है उसको सेट करना है, और जो एंगल का वर्टेक्स है उसको आपको प्रोटेक्टर की आई के ऊपर लगा देना है इस तरीके से, और फिर मेजरमेंट निकाल लो। तो कितना निकल रहा है, ये आपका थर्टी फाइव डिग्रीज का निकल रहा है। बट क्योंकि ये आप देख सकते हो भाई प्रोटेक्टर की आई थोड़ी सी आगे शिफ्ट है, इसलिए ये भी थोड़ा सा आगे शिफ्ट हो गया है, नहीं तो ये आपका एग्जैक्टली कितना थर्टी फाइव ही निकलेगा। कितना निकलेगा, थर्टी फाइव, पैंतीस डिग्री निकलेगा, ठीक है ना। चलो अब ई वाला कर लेते हैं। तो ये रहा इसका ई वाला, यहाँ पे मैंने इसको सेट कर दिया है, ठीक है। और ज़ीरो मेरा ऊपर वाली पट्टी पे, यहाँ पे हालांकि कट गया बट वो है ऊपर वाली ही पट्टी पर, तो मुझे ऊपर वाली पट्टी के नंबर से लेने हैं, तो चलो भाई ले लेते हैं। तो ये मेरा नब्बे से सौ के बीच में आ रहा है, ठीक, नब्बे से सौ के बीच में आ रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे भी ठीक से ये फोटो जो इमेज है ये इसके ऊपर सेट नहीं है, इसलिए थोड़ा हिल गया, नहीं तो ये भी आपका नाइन्टी फाइव ही आएगा। कितना आएगा, नाइन्टी फाइव आएगा। चलो अब आते हैं लास्ट यानी कि मेरे एफ वाले पर। तो देखो एफ वाले को करने के ना दो तरीके। पहला तरीका तो यही है कि आपको इन दोनों में से कोई भी एक लाइन को पिक कर लेना है, उसको उसके आगे क्या करना है, ऐसे एक्सटेंड कर लेना है, और ये हो जाएगी एक सौ अस्सी डिग्री की लाइन, ठीक है। अब आपको उल्टा यहाँ पे प्रोटेक्टर रखना है और मेजर कर लेना कि ये एंगल कितना है, और जो भी आया आंसर इसको एक सौ अस्सी से ऐड कर दो, ठीक। या फिर एक दूसरी चीज़ आप कर सकते हो, और यहाँ पर आपको ज़्यादा इसमें जो डिग्रीज हैं उनको निकालना भी नहीं पड़ेगा। देखो आपको पता है कि भाई ये पूरा क्या बन रहा है, एक तरीके से सर्कल बन रहा है, बस थोड़ी सी जगह खाली है। पूरे सर्कल, सर्कल पे अगर कोई एंगल बनता है इसको क्या बोलते हैं, कंप्लीट एंगल बोलते हैं। कितना होता है, तीन सौ साठ डिग्रीज का होता है, है कि नहीं। मतलब अगर ये पूरा सर्कल होता है क्या तीन सौ साठ बनता, क्या ये तीन सौ साठ बनता, बनता कि नहीं बनता। अच्छा अब ये तीन सौ साठ नहीं बन पाया, क्यों, क्योंकि थोड़ी सी जगह इसकी खाली है। तो अब एक काम करते हैं, पूरा एंगल निकालने की बजाय ये जो छूटी हुई जगह है ना, इसी का डिग्री मेजर निकाल लेते हैं और जितना डिग्री मेजर निकलेगा उसको 160 से माइनस कर देंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, ये वाला एरिया मेरा गायब हो जाएगा। तो जब ये वाला एरिया मेरा निकल जाएगा तो बचेगा तो ये वाला एरिया, और मुझे इसी की मेजरमेंट निकालनी है, चलो निकाल लेते हैं। तो भाई ये देखो, जो एरिया इसमें नहीं आया है उसकी मेजरमेंट कितनी है, 10 डिग्री की है, है कि नहीं। मतलब अगर मैं 360 में से 10 डिग्री निकाल देता हूँ तो क्या इतना एरिया निकल जाएगा? निकल जाएगा ना, घटा लो कितना हो जाएगा, 350 डिग्री। यानी कि बिना ज़्यादा कुछ किए मुझे पता चलेगा कि ये पूरा कितना है, 350 डिग्रीज का है, है कि नहीं है। तो ये हो गया इसका आंसर, ठीक है दोस्तों। चलो अब इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, जो कि मेरा है क्वेश्चन नंबर 3। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 3, ये कह रहा है, अच्छा एक और चीज़, जो क्वेश्चन 2 था उसमें ये भी कह रहे हैं कि भाई बताओ कौन सा एंगल आपका अक्यूट हुआ, कौन सा राइट हुआ, कौन सा ऑब्ट्यूज हुआ, कौन सा रिफ्लेक्स हुआ। फिर से राइट एंगल 90 डिग्री का कोई एंगल तो है नहीं, तो इसको हटा दो आप, ठीक। रिफ्लेक्स एंगल मेरा एक ही था, ये वाला, ठीक है ना। और आ, ये कितना था, ये 95 है ना, तो ये आपका ऑब्ट्यूज हो गया, ये 45 था, ये आपका अक्यूट हो गया, ये आपका 90 से कम, ये भी अक्यूट, ये ऑब्ट्यूज 90 से ज़्यादा, और ये वाला आ, ये भी 90 से ज़्यादा ही है, तो ये भी क्या हो गया, ऑब्ट्यूज। तो ऑब्ट्यूज ऑब्ट्यूज अक्यूट लिख देता हूँ, ये अक्यूट है, ये ऑब्ट्यूज है, ये ऑब्ट्यूज है, और ये अक्यूट है, ये ऑब्ट्यूज है, और ये एक लौता रिफ्लेक्स है, ठीक है ना। चलो क्वेश्चन नंबर 3 पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 क्या कह रहा है, make any figure with 3 acute angle, 1 right angle and 2 obtuse angle. बहुत आसान क्वेश्चन है। कह रहा है कि आपको एक ऐसा फिगर बनाना है जिसमें 3 अक्यूट एंगल हो, ठीक है, एक राइट एंगल हो, ठीक है, और 2 ऑब्ट्यूज एंगल हो। चलो बना लेते हैं। तो 3 अक्यूट एंगल पहले तो बना लेते हैं। तो अक्यूट एंगल मेरा क्या होता है, जो कि 90 से कम हो, ऐसे, एक तो ये हो गया, ठीक है, एक ये हो गया, ठीक है, और एक ये सही से इसको जोड़ लो ऐसे, और एक क्या हो गया, ये हो गया, ठीक। अच्छा एक बेहतरीन चीज इसमें बन गई, ये देखो ये राइट एंगल बन गया ऐसे, ये तो मेरे अक्यूट बन गए 3, और ये एक राइट भी बन गया, राइट भी बनाना था ना, ये मेरा एक राइट भी बन गया, ये भी हो गया। चलो अब 2 ऑब्ट्यूज बनाने हैं, तो भाई एक ये ऐसे कर दो, ये एक ऑब्ट्यूज हो गया, ठीक है, और एक इसमें ऐसे कर दो, तो ये लो, ये भी एक ऑब्ट्यूज बन गया। तो ये मेरा फिगर बन के तैयार है। आप लोग चाहो तो किसी और तरीके से भी बना सकते हो, जरूरी नहीं है ऐसी फिगर बनाओ, ठीक। चलो क्वेश्चन 4 पे आते हैं। क्या बोला है, draw the letter M such that the angle on the sides are 40 degree each and the angle in the middle is 60 degree. बहुत आसान क्वेश्चन है। क्या कह रहे हैं कि भाई आपको एम शेप को ऐसे बनाना है कि ये जो दो एंगल हैं ये 40-40 के बने, कितने, 40-40, 40 का ये, 40 का ये, और ये बन जाए आपका 60 डिग्री का। कितना बन जाए? ये बन जाए आपका 60 डिग्री का, ठीक है। तो इसको ना बनाना बहुत आसान है, बहुत ही ज़्यादा आसान है। सबसे पहले आपको क्या करना है, ऐसे स्ट्रेट लाइन खींच लेनी है, ठीक है। फिर यहाँ पे प्रोटेक्टर रखना है और 40 डिग्री का एंगल इधर बना लेना है, ठीक है। फिर आपको प्रोटेक्टर को कहाँ रखना है, यहाँ पे प्रोटेक्टर ऐसे रखना और प्रोटेक्टर की आई इस पे रखना और यहाँ से 60 डिग्री का एंगल बना लेना, ठीक है। फिर यहाँ पे डॉट बनाना और यहाँ पे प्रोटेक्टर रखना, अब इसकी आई पे ऐसे सेट करना और 40 डिग्री का ना एक एंगल इधर का बना लेना, ठीक। बस ध्यान देना कि भाई 40 डिग्री का ये एंगल इस साइड निकलना चाहिए, ये आपका 60 डिग्री का इधर और ये 40 का इधर, ठीक। ऐसे बना लो, बड़े आराम से आपका बन जाएगा, ठीक है ना। ऐसे जैसे मैंने आपको समझाया है बिल्कुल ऐसे ही बनाना, बहुत ही ईजिली आपका बन के तैयार हो जाएगा। चलो क्वेश्चन 5 पे कह रहा है draw letter Y such that three angles found 150 degrees, 60 degrees, 150 degrees. अब ये कह रहा है आपको लेटर वाई यानी कि इस वाले को ऐसे बनाना है कि जो तीन एंगल बने वो आपका 150, 60, 150 बन जाए। तो मैं बताता हूँ कैसे बना लो इसको। इसको आप लोग ऐसे बनाना कि ये आपका 60 बढ़ जाए, ये आपका 50, 150 पड़ जाए और ये आपका 150 पड़ जाए। तो ये तो बहुत ही आसान है। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको एक लाइन खींचनी है, यहाँ पे ऐसे आई बनानी है, ठीक है। इसके ऊपर प्रोटेक्टर को सेट करना है और 150 डिग्री यहाँ से काट देना है, ठीक। 150 डिग्री को यहाँ से काट दो। अब आपको क्या करना है, प्रोटेक्टर को घुमाना है, ठीक है। फिर से इसी आई पे सेट करो, बस जो जीरो वाली लाइन है वो इसके ऊपर होनी चाहिए, इसके ऊपर, और यहाँ से 60 डिग्री का एक एंगल काट दो, ये हो जाएगा आपका, ठीक है। अब फिर से आपको क्या करना है, प्रोटेक्टर को थोड़ा सा और घुमा लेना है। पहली बात तो अब आपको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। अब आपको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। जो आपका तीसरा एंगल ऐसे बच रहा है ना, ये भी आपका 150 डिग्री का ही है, बट अब चाहो तो मेजर ले सकते हो, लेकिन वो बचेगा आपका 150 डिग्री का ही। मेजर लेना है वैसे, लेकिन अब ये आपका 150 डिग्री का ही बचने वाला है। नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर 6, क्या कह रहा है, द अशोक चक्र हैज 24 स्पोक्स। तो पहले तो ये जो इमेज देख रहे हो ये किसकी है, ये है अशोक चक्र की। इसको आपने देखा होगा तिरंगे के यानी कि हमारे झंडे के बीच में। तो कह रहा है कि अशोक चक्र के अंदर 24 यानी कि 24 स्पोक्स यानी कि डंडियां होती हैं। कौन सी वाली, ये वाली, ठीक है। ये जो आप डंडियां देख रहे हो कितने होते हैं, 24 यानी कि 24। What is the degree measure of the angle between two, uh, spokes next to each other? जो ये दो डंडियां हैं एक दूसरे के आसपास अगल बगल में, इनके बीच में कितने डिग्री का एंगल होता है, हमको ये निकालना है। What is the largest acute angle formed between two spokes, और दो डंडियों के बीच में सबसे लार्जेस्ट यानी सबसे बड़ा अक्यूट एंगल क्या बनेगा, ठीक है। तो उसमें दो चीज़ें हैं, ठीक। चलो पहले हम लोग ये निकाल लेते हैं कि दो डंडियों के बीच में कितने डिग्री का एंगल बनता है। तो देखो क्या ये मेरा अशोक चक्र गोल है? बताओ क्या ये मेरा गोल है कि नहीं है? तो अगर मैं कोई एंगल बनाता हूं तो क्या इस पूरे का एंगल ऐसे गोल गोल बने कि नहीं बनेगा? बनेगा ना। और अभी हमने थोड़ी देर पहले सीखा कि भाई अगर कोई एंगल मेरा ऐसे गोल बनता है तो वो कितने डिग्री का होता है? वो होता है 360 डिग्री का, यानी कि वो होता है मेरा कंप्लीट एंगल। सीखा कि नहीं सीखा? सीखा भी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले। अच्छा, अब हम लोग निकाल लेते हैं कि भाई दो डंडियों के बीच में कितना डिग्री एंगल होगा। तो बताओ टोटल कितनी डंडियां हैं? 24 डंडियां हैं। तो अगर मैं 360 को 24 यानी 24 से डिवाइड कर देता हूं तो क्या मुझे दो डंडियों के बीच का एंगल पता चल जाएगा? बताओ क्या मुझे दो डंडियों के बीच का एंगल पता चल जाएगा? पता चल जाएगा ना। तो चलो भाई पता कर लेते हैं। तो 24 से इसको डिवाइड कर लो तो 24 वन जा 24, चार इधर छः इधर, बचा 10, ठीक है। और 24 वन जा 24, तो 24 6 और 6 12 और 0 120, और 24 के टेबल में 120 आएगा 5 बार में, तो ये जाएगा आपका कितना 15, ठीक है। तो ये मेरा आंसर निकल आया। दो डंडियों के बीच में कितने डिग्रीज का एंगल बन रहा है, तो ये बन रहा है 15 डिग्री का। कितना बन रहा है? 15 डिग्री का बन रहा है, ठीक। तो चलो ये तो मैंने इसका आंसर निकाल लिया। अब बारी है इस वाले की कि सबसे बड़ा अक्यूट एंगल क्या बनेगा। तो देखो अक्यूट एंगल कौन से होते हैं? जो कि मेरे 90 से कम होते हैं, ठीक है। अक्यूट एंगल कौन से? जो कि मेरे 90 से कम होते हैं। हमको पता है दो डंडियों के बीच में 15 डिग्री का एंगल बन रहा है। तो अब मुझे क्या करना है, इस 15 को तब तक बढ़ाते रहना है जब तक मेरा आंसर 90 के पार या 90 के बराबर ना आ जाए। तो 15 प्लस 15 करता हूँ 30 हो जाएगा, 90 से कम है। 15 15 15 और ऐड कर दो तो हो जाता है 45। कितना हो जाता है? 45 हो जाता है, जो कि मेरा भी 90 से कम है। तो भाई 15 एक और जोड़ लो तो ये हो जाएगा 60, 15 और जोड़ लो हो जाता है 75। अच्छा, अब अगर मैं 15 डिग्री और जोड़ देता हूँ तो क्या हो जाएगा? 90 हो जाएगा, जो कि मेरा राइट एंगल। तो ये मेरे को नहीं चाहिए, ये मुझको क्या चाहिए? नहीं चाहिए। तो क्वेश्चन क्या कह रहा था? क्वेश्चन यही तो कह रहा था कि सबसे बड़ा आप अक्यूट एंगल क्या बना सकते हो। तो मेरा कितना बन गया? 15 15 30, और ये 15 15 30 60 और 15 75, यानी कि सबसे बड़ा अक्यूट एंगल कौन सा? 75 डिग्री का, यानी 75 डिग्रीज का हम लोग बना सकते हैं। इसके बाद में और आगे जाएंगे तो मेरा क्या बन जाएगा? तो ये मेरा राइट एंगल बन जाएगा, ठीक। और आपका जो अक्यूट एंगल है वो बता भी देता हूँ कैसा दिखेगा। तो मुझे 1 2 3 4 5 डंडियों के बीच में लेना है, तो 1 2 3 4 5, तो आपका जो एंगल है वो इधर से, रुक जाओ ये गड़बड़ हो गया, इधर से ये वाली लाइन और इधर से ये वाली लाइन, ठीक है, ये आपका अक्यूट एंगल बनके तैयार होगा, ठीक, 75 डिग्रीज का। चलो, तो ये मेरा क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है भाई, एक पजल है। क्या कह रही है, I am an acute angle, मतलब मैं एक अक्यूट एंगल हूँ। If you double my measure you get an acute angle. अगर आप मेरे मेजर यानी कि आप अगर आप मेरे माप को डबल कर देते हो, दुगना कर देते हो, तब भी आपको अक्यूट एंगल ही मिलेगा। मतलब ये है कि ये जो भी अक्यूट एंगल है इसको अगर मैं दो बार जोड़ता हूँ या फिर टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तब भी ये नब्बे से ही कम रहने वाला है। If you triple my measure you will get an acute angle again. अगर आप मुझे ट्रिपल कर देते हो तब भी आपको अक्यूट मिलेगा। मतलब अगर आप मुझे तीन से गुणा या फिर तीन बार जोड़ देते हो तब भी ये अक्यूट यानी कि नब्बे से कम ही रहेगा। If you quadruple four times my measure you will get an acute angle yet again. क्या कह रहा है कि अब अगर आप मुझे फोर टाइम्स कर देते हो, मतलब आप मुझे चार गुना कर देते हो, तब भी ये अक्यूट ही रहेगा यानी नब्बे से कम ही रहेगा। But if you multiply my measure by five you will get an obtuse angle. लेकिन अगर आप मुझे पाँच गुना कर देते हो, मुझे आप पाँच से गुणा कर देते हो, तो आपको ऑब्ट्यूज मिल जाएगा। What are the possibility of my measure, मेरे माप की पॉसिबिलिटीज क्या है, मतलब ये नंबर क्या हो सकता है। सोचो कोई एक ऐसा नंबर जिसको अगर मैं चार गुना करूं, चार गुना का मतलब ये कि जिसको अगर मैं चार से मल्टीप्लाई करूं तो वो क्या रहे, नब्बे से कम रहे, बट पाँच से करने पे नब्बे से ज़्यादा हो जाए, तो ऐसा कौन सा नंबर हो सकता है? सोचो सोचो सोचो, क्या दस हो सकता है? नहीं। दस को चार करोगे, चार से मल्टीप्लाई करोगे क्या आएगा, चालीस। दस को चार से मल्टीप्लाई करोगे आएगा चालीस, पाँच से करोगे तो आएगा पचास, ये तो तभी नब्बे से कम है। आगे बढ़ते हैं, क्या लिख सकते हैं हम लोग, बीस लेके देखते हैं। तो अगर बीस को चार गुना करते हो, चार से मल्टीप्लाई करते हो, आंसर आता है अस्सी। क्या ये मेरा अक्यूट है? बिल्कुल। अब इसको पाँच से करके देखते हैं, तो फाइव जीरो जा जीरो, फाइव टू जा टेन, कितना आ गया हंड्रेड। क्या ये मेरा ऑब्ट्यूज है? बिल्कुल। तो मुझे मेरा नंबर मिल गया, क्या है, ट्वेंटी डिग्रीज। ट्वेंटी डिग्रीज माप हो सकती है। अच्छा, क्या कोई और नंबर हो सकता है? चलो एक काम करते हैं, इक्कीस लेके देख लेते हैं। तो इक्कीस लेके देख लेते हैं। इक्कीस को अगर चार गुना करोगे तो फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, नब्बे से कम है ये, मतलब ये मेरा क्या हो गया, अक्यूट हो गया। अच्छा, अब इसको पाँच गुना कर लेते हैं। पाँच गुना ये मेरा वैसे भी सौ से ज़्यादा आने वाला है, बट तब भी कर लेते हैं। फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, कितना आ गया, एक सौ पाँच, जो कि ऑब्ट्यूज हो गया। ये भी हो सकता है, मतलब बीस डिग्री भी हो सकता है, इक्कीस डिग्री भी हो सकता है। देख लेते हैं क्या बाईस डिग्री हो पाएगा, क्या बाईस डिग्री हो पाएगा? तो इसको भी चार से कर दो, तो फोर टू जा एट, फोर टू जा एट, एटी एट। क्या है ये? ये है मेरा अक्यूट। पाँच से कर लेते हैं तो फाइव टू ज़ा टेन, जीरो वन कैरी हो गया, फाइव टू ज़ा टेन, एक ये इलेवन। ये अक्यूट, ये ऑब्ट्यूज। बाईस डिग्री भी हो सकता है। देख लेते हैं क्या तेईस डिग्री होगा, क्या तेईस डिग्री होगा? तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, वन कैरी हो गया, फोर टू ज़ा एट, एक नाइन, नहीं, अब ये नाइन्टी टू डिग्रीज हो गया, जो कि आपका ऑब्ट्यूज हो गया। मतलब कि इक्कीस डिग्री भी हो सकता है, बाईस डिग्री भी हो सकता है और बीस डिग्री भी हो सकता है।
ठीक है ना। इससे पीछे आते हैं उन्नीस लेते हैं, नाइनटीन फोर ज़ा, ठीक है, नाइनटीन ठीक है, नाइनटीन डिग्री भी हो सकता है, उन्नीस डिग्री भी हो सकता है, ठीक। तो ये आपके चार आंसर इसमें आ गए, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, ठीक, ये चारों हो सकते हैं आपके ये वाले नंबर, ठीक है दोस्तों। चलो तो ये तो मेरा पूरा चैप्टर हो गया है, इसी के ये इसका लास्ट क्वेश्चन था, इसी के साथ में पूरा चैप्टर मेरा कंप्लीट। उम्मीद करता हूँ आपको ये पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा, साथ ही में इस चैप्टर को पढ़ने में आपको मज़ा भी आया होगा। अगर आपके मन में इस चैप्टर से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है तो आप मेरे कम्युनिटी पोस्ट में जाना, वहाँ पे आपको कोई भी पहली पोस्ट दिखती है उसके नीचे जाके आप कमेंट कर देना, ठीक है दोस्तों। चलिए तो अब हम लोग मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन जाने से पहले मेरी आप लोग से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब हम लोग मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।